हम्म, तो हाँ जी मेरे प्यारे बाल बच्चों, तो अगेन वापस से एक और most demanding chapter that is company audit. पहले मैं बता देता हूं अपन क्या क्या करने वाले हैं। फिलहाल तो सब कुछ ही करने वाले हैं इसके अंदर, सारे के सारे Notes इंक्लूडिंग क्वेश्चंस भी। ये जो Notes है सबसे पहले ये Notes आपको मेरे telegram channel पे मिल जाएंगे। telegram channel पे जाके सर्च कर लेना CA Hemant somani, somani, Telegram पे सर्च कर लेना, और या फिर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यूट्यूब पे भी मैं लिंक दे दूंगा, अदरवाइज यहाँ पे भी मैंने आपको लिंक दिया हुआ है T dot M E C Hemant Somani, right. तो ये सब आपका यहाँ पे ही हो जाएगा, ये आपको Notes पूरे के पूरे उसमें मिल जाएंगे टेलीग्राम पे। बट ये Notes है 30 पेजेस के, अब आप बोलोगे इतने बड़े Notes, ना भाई, जो Notes है वो इंक्लूडिंग क्वेश्चन है, तो जो कॉन्सेप्ट है ना वो है मैक्सिमम 15 पेजेस के, 15 पेजेस, 13 से 15 पेजेस के Notes हैं। रिमेनिंग जो 15-17 पेजेस जो भी बच रहे हैं उसके उतने क्वेश्चन है आपको, राइट। तो आप देख लेना आपको क्या करना है, पर मैं तो अभी आपको तुमको सब कुछ ही कराने वाला हूँ, क्वेश्चंस भी कराऊंगा और साथ के अंदर Notes, मतलब Notes तो कराने कराने, मतलब जो कॉन्सेप्ट है, ओके। फर्दर जितना रट्टाफिकेशन वाली जिम्मेदारी मैंने पहले कहा था, रटने वाली जिम्मेदारी तुम हमेशा मुझ पे छोड़ दिया करो, कैसे रटवाना है, रटवाऊंगा भी मैं ही। जितने भी सेक्शन 141 है, सेक्शन 143 है, उसके इतने सारे क्लोजेज है, सब कुछ मैं रटवाऊंगा क्लोज वाइज। सेक्शन नंबर का क्या करना है सर, सेक्शन नंबर जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो मैं रटवाऊंगा, सारे सेक्शन नंबर रटने की जरूरत नहीं है। फर्दर सेक्शन नंबर का कोई मार्क्स नहीं होता, फिर भी मैं रटवाऊंगा, पर जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो वो बिना फालतू हर का ही सब सेक्शन वगैरह में मत उलझते रहना, ठीक है। चलो शुरू करते हैं, 100% अंडरस्टैंडिंग होने ही वाली है। ये है company audit का fast track full revision, fast track full revision, fast track भी है फुल भी है, उसका मिक्स ही मान लो, सब कुछ समझाएंगे, सब कुछ करेंगे, ठीक है। टाइम वेस्ट ना करे बिना फटाफट चलते हैं आगे, शुरू करते हैं, ओके। चलो सबसे पहले तो ये देख लेना है, इसको क्या ही देखूं मैं, section with respect to company audits के जो सेक्शन है, ये सेक्शन 138 का, 139 का, 140 है, ये ठीक है, ये हटाओ, चलो है ना, ठीक है, इसको हटाओ। अब सबसे पहले सेक्शन अपॉइंटमेंट का सेक्शन क्या है सर, सेक्शन अपॉइंटमेंट का सेक्शन है 139 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013, अपॉइंटमेंट, अपॉइंटमेंट 139। अब इसके अंदर चार सबसेक्शन और आते हैं, चार सेक्शन कौन, चार सबसेक्शन सर कौन से आते हैं, अपॉइंटमेंट कौन सी कंपनी में हो रही है, गवर्नमेंट कंपनी में हो रही है या अदर देन गवर्नमेंट कंपनी में हो रही है। जो auditor को अपॉइंट कर रहे हैं ना अपन, ये company audit पढ़ रही है अपन, तो कंपनीज कितनी तरह की होती है, बहुत सारे तरीके की होती है। तो यहाँ पे अपन ने दो तरीके से बांट दिया, एक तो जो गवर्नमेंट कंपनी है, एक अदर देन गवर्नमेंट कंपनी है, ठीक है। गवर्नमेंट कंपनी को मेनली क्यों बांटा है इनको अलग अलग, क्योंकि गवर्नमेंट कंपनी है ना उसमें मेनली सी एंड एजी का हक होता है, पूरा अधिकार, पूरे राइट एंड पावर होते हैं वो सी एंड एजी के होते हैं, controller and general of India, right है, ठीक है, कंट्रोलर जो भी होता है वो, ठीक है, तो वो सी एंड एजी का ही पूरा उसके ऊपर राइट एंड पावर्स होते हैं। तो इसलिए government company non government company में बांटना जरूरी था, वो अपन ने उनको बांट दिया। तो अब 139 जो आप बोलता है कि आप गवर्नमेंट कंपनी के अंदर auditor अपॉइंट कर रहे हो या नॉन गवर्नमेंट कंपनी के अंदर auditor अपॉइंट कर रहे हो, सबके अलग अलग प्रोसेस है, ठीक है, सब सेक्शन भी इनके अलग अलग दे रखे। अगर और फर्दर इनके अंदर दो है कि आप पहली बार auditor अपॉइंट कर रहे हो या फिर सब्सिक्वेंट auditor अपॉइंट कर रहे हो। एक तो होता है ना कंपनी नई नई इनकॉर्पोरेट हुई है तो पहली बार auditor अपॉइंट करेंगे, फिर उसके बाद अब कंपनी रेगुलर चल रही है, बहुत साल हो गए या फर्स्ट ईयर के बाद सेकंड ईयर भी हो गया, तो अब वो सब्सिक्वेंट auditor हो गया, फर्स्ट auditor के बाद सब्सिक्वेंट auditor हो गया, ठीक है। तो ये चार सबसेक्शन दे रखे हैं। सबसे पहले सबसेक्शन कैसे याद करना है उसकी ट्रिक बता रहा हूँ, वो तुम याद कर लेना, वैसे अभी हो ही जाएंगे। सबसेक्शन कैसे याद करने इसके, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, लाइन वाइज चलना है। सबसे पहले अदर देन गवर्नमेंट कंपनी, जितने भी लोचे लपाटे होते हैं ना वो सबसे पहले किसमें पटकती है गवर्नमेंट गवर्नमेंट वो सबसे पहले देती है प्राइवेट कंपनी को, other than government company, private public दोनों आ जाएगी। अदर देन गवर्नमेंट कंपनी में जितना भी पहले का रिस्क का काम है या लोचे लपाटे है तो सबसे पहले बोलेगी भाई तू कूद। पहले किसको बोलेगी, अदर देन गवर्नमेंट कंपनी को, कि गवर्नमेंट बोलेगी हम तो बाद में कूदेंगे, पहले तू कूद, उनको बाकी लोगों को कूदा देती है अदर देन गवर्नमेंट कंपनी, ठीक है। तो सबसे पहले किसको कूदाया, अदर देन गवर्नमेंट कंपनी। तो सबसे पहले अदर देन गवर्नमेंट कंपनी कूदा, फिर उसके बाद गवर्नमेंट कंपनी कूदा, फिर वापस अदर देन गवर्नमेंट कंपनी कूदा, फिर गवर्नमेंट कंपनी कूदा। सीक्वेंस देख रहे हो, पहले नॉन गवर्नमेंट फिर गवर्नमेंट, फिर नॉन गवर्नमेंट फिर गवर्नमेंट। ये हो गया नॉन गवर्नमेंट फिर गवर्नमेंट, ये हो गया नॉन गवर्नमेंट फिर गवर्नमेंट। तो एक दो तीन चार। तो सबसेक्शन इसके अंदर कौन कौन से लगते हैं, अब लाइन वाइज चलना, बस एक एक अलग है। एक तो ये हो गया सबसे पहले ये, फिर उसके बाद पांच छह सात, सबसेक्शन क्या हो गया पांच छह सात। ये पांच मतलब दो नंबर पे पहले ये थी, फिर तीसरा छह, फिर चौथा सात, ये सात वाला, ठीक है। सबसे पहले कौन कूदेगा, नॉन गवर्नमेंट एक, फिर उसके बाद non government government, non government government, ठीक है, non government government, non government government, ऐसे सेक्शन याद कर लेना। एक फिर पांच छह सात, ऐसे पांच छह सात हो गया ये, ठीक है। अब अपन समझने पे ध्यान देते हैं। फर्स्ट auditor, सबसे पहले तो आपको क्या याद रखना है, फर्स्ट auditor जो फर्स्ट फर्स्ट auditor अपॉइंट करेगा ना नॉन गवर्नमेंट कंपनी का, किसका, नॉन गवर्नमेंट कंपनी का, कौन करेगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेगा। कौन करेगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेगा। ध्यान रखना बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मैं बोल रहा हूं, सिंगल डायरेक्टर नहीं बोल रहा हूं। कौन बोल रहा हूं, board of director first auditor appoint करेगा, डायरेक्टर अपॉइंट नहीं करेगा। अब क्वेश्चन में बोल देगा कि आप सबसे पहले कंपनी इनकॉर्पोरेट, उसके बाद मैनेजिंग डायरेक्टर ने उसको अपॉइंट कर लिया auditor को, भाई गलत है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेगा, board of director, single director उसको अपॉइंट नहीं करेगा। कब अपॉइंट करेगा, within 30 days of registration of company, within 30 days of registration of company। यहाँ पे चाहो तो तुम लिख लो, इसको याद में बाद में कराई लूंगा। ये से 30 और 90 दिन, 30 और 90 दिन की यहाँ पे लिमिट है, बताता हूँ क्या है वो। और यहाँ पे 60 30 60, ये याद करना ही है अपन को। 30 और 90 दिन यहाँ पे, यहाँ पे 60 30 60, 30 और 90 60 30 60, 30 और 90 60 30 60, मेरे साथ बोलो तो याद होगा। तीस और नब्बे साठ तीस साठ, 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 बस हो गया यार, ठीक है। तो फर्स्ट auditor कंपनी का कौन अपॉइंट करेगा भाई, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेगा, पहले ही बोल दिया। कितने दिन के अंदर, 30 दिन के अंदर। पर अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फेल हो गया अपॉइंट करने से, पर अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फेल हो गए 30 दिन के अंदर अपॉइंट करने से, तो फिर 90 दिन मैंने को लिखाया है यहाँ पे आपको 30 और 90, तो फिर अपॉइंट करेंगे member in the EGM, extra ordinary general meeting. EGM मतलब पता है ना, अपन आईपीसी में पढ़िए, ईजीएम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग, उसके अंदर मेंबर्स अपॉइंट करेंगे, शेयर होल्डर्स, मतलब शेयर होल्डर्स अपॉइंट करेंगे 90 डेज के अंदर, तीस और नब्बे, तीस और नब्बे। अब कभी कभार एमसीक्यू में पॉइंट घुमाते हैं, 90 दिन है वो क्या है, इस 30 के बाद जब फर्दर 60 डेज मिलेंगे उसको 90 दिन कहेंगे, पर लो के अंदर लैंग्वेज क्या है, 90 दिन। वैसे तो ये अभी तक लो के अंदर क्लेरिफिकेशन नहीं करा है, पर आईसीआई जो एक आधा एमसीक्यू था आईसीआई का, तो उसके अंदर आईसीआई ऐसा मानती है कि ये 30 के बाद एडिशनल 60 दिन ऐड करेंगे ना तो ये 90 दिन होगा, ठीक है। तो ये 60 दिन क्या है एक तरह से यहाँ पे टाइम लिमिट है, 30 के बाद 7 दिन और 60 डेज और फिर 90 दिन हुआ। पर लो के अंदर क्या लिखा है अभी तक कंपनी एक्ट के अंदर 90 डेज, तो अपन को 90 डेज याद रखना है। पर एमसीक्यू पर्पस कभी ऐसा घुमा दे तो 30 plus 60 is equal to 90। Okay, board of director appoint करेंगे 30 दिन के अंदर, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फेल हो गए तो मेंबर अपॉइंट करेंगे ईजीएम के अंदर 90 डेज के अंदर। इसलिए मैंने क्या याद करा है आपको, 30 और 90 डेज, 30 और 90 days, board of director not a single director, ठीक है। ये हो गया अपना सबसेक्शन 6। अब फर्स्ट auditor, auditor आपको होल्ड कब तक करेगा ऑफिस, वो करेगा till conclusion of first AGM. ध्यान रखना, वर्डिंग सुनना, till conclusion of first AGM. जब कंपनी इंकॉर्पोरेट हो गई उसके बाद जब फर्स्ट एजीएम होगी उसके कंक्लूजन तक, उसके कंक्लूजन तक अगर वो कंक्लूड नहीं हुई, चाहे 5 साल भी क्यों नहीं हो जाए, पर वो फर्स्ट एजीएम कंक्लूड नहीं, मान लो कोई डिस्प्यूट चल रहा है, वो फर्स्ट एजीएम कंक्लूड हो ही नहीं पा रही, 5 साल हो गए, तो भी वो कंटिन्यू करेगा। यहाँ पे लैंग्वेज है till conclusion of first AGM, यानी कि एक साल तक, एक साल तक नहीं, till conclusion of first AGM. अब वो कंक्लूजन चाहे 2 साल में हो, 3 साल में हो, 5 साल के अंदर हो, वो आगे कंटिन्यू करेगा, मतलब करेगा, ठीक है। तो till conclusion of first AGM. Question घुमा सकता है कि फर्स्ट auditor अपॉइंट करा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने अपॉइंट करा, ठीक है, सही करा, बट उसके टर्म एंड कंडीशन में लिखा कि आप एक साल तक अपॉइंट हुए हो, आप एक साल तक अपॉइंट हुए हो, गलत, गलत, लो में लिखा ही नहीं एक साल, वहां पे लिखा है till conclusion of first AGM, ठीक है। ये क्वेश्चन जो मैं बोल रहा हूं ना तुमको, ये एग्जाम में आए हुए या एमसीक्यू वाले या ट्रिकी पॉइंट से पूछ सकते हैं, ध्यान रखना इन चीजों का, ठीक है। तो फर्स्ट auditor फटाफट से फटाफट फर्स्ट auditor कौन अपॉइंट करेगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर 30 दिन के अंदर। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर नहीं कर पाया तो मेंबर 90 दिन के अंदर। कब तक ऑफिस होल्ड करेगा, till conclusion of first AGM, ठीक है। अब आते हैं अपन first auditor of government company. Government company के अंदर 60 30 60, बस मैंने आपको क्या कहा था, government company non government company bifurcate क्यों कर रखी है, क्योंकि non government company, government company पे सी एंड एजी का अधिकार होता है। तो इसमें सबसे पहले राइट किसका होगा auditor अपॉइंट करने का, सी एंड एजी का। सी एंड एजी आप अपॉइंट करेगी कितने दिन के अंदर, 60 दिन के अंदर। अगर सी एंड एजी फेल हो गई तो 30 दिन के अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेंगे। अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी फेल हो गए तो 60 दिन के अंदर मेंबर अपॉइंट करेंगे, ठीक है, सही सीक्वेंस है। उसके अंदर क्या था, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और मेंबर, इसके अंदर पहले सी एंड एजी, फिर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, फिर मेंबर। कितने डेज के अंदर सी एंड एजी करेगा, 60 दिन के अंदर। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करेगा वरना 30 दिन के अंदर, वरना मेंबर करेंगे 60 दिन के अंदर। 60 30 60। सेम फर्स्ट auditor कब तक होल्ड करेगा ऑफिस इसके अंदर, फर्स्ट auditor गवर्नमेंट कंपनी के अंदर, same till conclusion of next AGM, till conclusion of next AGM, ठीक है, काम खत्म, इजी है।
ओके, नेक्स्ट, अब सब्सिक्वेंट auditor कौन अपॉइंट करेगा गवर्नमेंट कंपनी के अंदर? सेम भाई, पहला अधिकार किसका होगा? सी एंड एजी का। गवर्नमेंट कंपनी नाम आते पहले सी एंड एजी दिमाग में आ ही जाना चाहिए कि भाई सी एंड एजी तो सब कुछ करेगा गवर्नमेंट कंपनी का। गवर्नमेंट कंपनी का सब्सिक्वेंट auditor भी सी एंड एजी अपॉइंट करेगा within 180 days from commencement of financial year, within 180 days from commencement of financial year. C and AG appoint करेगा within 180 days from commencement of financial year, from commencement of financial auditor, financial year sorry, ठीक है। अब वो कब होल्ड करेगा office? Till conclusion of next AGM, till conclusion of next AGM, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या था, पहले फर्स्ट auditor कब तक, फर्स्ट auditor कब तक होल्ड करेगा office? Till conclusion of first AGM. वैसे सबसीक्वेंट auditor कब ओपन करेगा? Till conclusion of next AGM. Simple है, लॉजिकल है बहुत, ओके। अब सबसीक्वेंट auditor जो है, अब subsequent auditor other than government company, other than government company के अंदर कौन होल्ड, कौन अपॉइंट करेगा उसको, ठीक है। अब ध्यान रखना, अब मैं तुमको जनरल रूल बताता हूं। सबसे पहले जनरल रूल क्या होता है, दो सेकंड। हम्म, तो सबसे पहले क्या होता है, तुमको जनरल रूल बताता हूं। जो auditor होता है ना, जनरली मेंबर्स को ही राइट होता है कि मेंबर ही अपॉइंट करे। जनरली क्या होता है, जनरली मेंबर शेयर होल्डर ही अपॉइंट करते हैं उसको एजीएम ईजीएम के अंदर। बट जो फर्स्ट auditor होता है, और एक कैजुअल वैकेंसी का भी मैं बात बताऊंगा, फर्स्ट auditor और कैजुअल वैकेंसी इन टाइम पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करता है। बाकी जनरली कौन करेगा? शेयर होल्डर करेंगे एजीएम ईजीएम के अंदर, ठीक है। तो अब सबसीक्वेंट auditor एक बार बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट कर दिया, बस। मैंने क्या कहा, जनरल रूल क्या होता है, अब हमेशा और जो सॉरी मेंबर है शेयर होल्डर वही अपॉइंट करने वाले, ठीक है। तो सबसीक्वेंट auditor कौन करेगा? शेयर होल्डर करेगा एट फर्स्ट एजीएम, ठीक है। फर्स्ट एजीएम पे शेयर होल्डर अपॉइंट करेगा। अब उसको till conclusion of first AGM कौन रहेगा? पुराना auditor ही रहेगा जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने अपॉइंट करा है, ठीक है। और बाकी जो फर्स्ट एजीएम जब होगी, फर्स्ट एजीएम के अंदर शेयर होल्डर बता देगा कि अब आगे से ये auditor रहने वाला है अपनी कंपनी का, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया। अब वो बंदा कब तक होल्ड करेगा जगह अपनी auditor की प्लेस, जो सबसीक्वेंट auditor है? Till conclusion of sixth AGM, till conclusion of sixth AGM वो डिपेंड करेगा, आप अपना ऑफिस होल्ड करेगा auditor. अब मैं आगे बताऊंगा जब इंडिविजुअल auditor होता है तो फर्म auditor होता है, तब क्या क्या डिफरेंस होता है कितने सालों का, ठीक है। बाकी जो वो auditor सब्सिक्वेंटली जो auditor अपॉइंट हुआ वो कब तक हेल्ड करेगा office? Till conclusion of sixth AGM, till conclusion of sixth AGM. याद रखना word, till conclusion of sixth AGM. ऐसा नहीं कि पांच साल बाद छोड़ देगा, छह साल बाद छोड़ देगा, till conclusion of sixth AGM. जब तक सिक्स्थ एजीएम का कंक्लूजन नहीं होगा तब तक वो अपना ऑफिस नहीं छोड़ेगा, तब तक उसको अपन करना ही रहना ही पड़ेगा वहां पे, till conclusion of sixth AGM, ठीक है। पहले क्या होता था कि छह साल तक वो छह साल तक लगातार चलता तो रहेगा, मतलब पांच साल तक, सिक्स्थ एजीएम तभी तो होगी, पांच साल बाद होगी, ठीक है। तो अब पहले क्या होता था, हर साल अपॉइंट तो उसको पांच साल के लिए इकट्ठा कर लिया, पर हर साल अपन को उनसे कंफर्मेशन लेना पड़ता था, हर साल उसको मतलब मेंबर रेटिफाई करते थे कि हाँ इसी साल ये रहेगा, इस साल भी यही रहेगा, इस साल भी यही रहेगा, पांच साल तक लगातार हर साल मेंबर बोलते थे कि हाँ इस साल यही auditor रहेगा, इस साल यही auditor रहेगा, इस साल यही auditor रहेगा। हर बार कंफर्म करना होता था अपन को, उनका रेटिफाई करना होता था अपॉइंटमेंट। पर वो वाला रूल हटा दिया, हर साल रेटिफाई करने की जरूरत नहीं, एक बार पांच साल के लिए अपॉइंट कर दिया, पांच साल नहीं, till conclusion of six AGM appoint कर दिया तो वो कर दिया अपन ने, ठीक है, वो हो गया। अब आ, मैं एक बार चलो ये बता देता हूँ, फिर एक बार शॉर्ट समरी वापस ले लेंगे। जब अपन auditor अपॉइंट कर रहे होते हैं तो अपन को तीन चीजें auditor से लेनी होती है। एक तो रिटन कंसेंट, auditor का कंसेंट कि हाँ भाई मैं auditor बनना चाहता हूँ। सर्टिफिकेट उससे लेना पड़ता है कि हाँ मैं औकात भी है मेरी, मैं एलिजिबल हूँ अंडर सेक्शन 141। ये नॉर्मल पॉइंट है, रट्टे मारने की जरूरत नहीं। रिटन कंसेंट लेना पड़ता है कि हाँ मैं बन रहा हूँ, मेरे को auditor बनना है, मैं बन भी जाऊंगा, मेरे को कोई इसमें ऑब्जेक्शन नहीं है, ठीक है। सर्टिफिकेट लेना होता है कि हाँ मैं केपेबल भी audit, auditor बनने का, सेक्शन 141 के अंदर मैं क्वालिफाई भी होता हूँ, डिस्क्वालीफाई नहीं हूँ। फर्दर एडीटी 1 ध्यान रखना, एडीटी 1 यहाँ पे कंपनी को फाइल करना पड़ेगा, किसको, auditor को भी देना पड़ेगा, आरओसी को भी देना पड़ेगा, विद इन 15 डेज ऑफ अपॉइंटमेंट। जैसे अपॉइंटमेंट करा उसके 15 दिन के अंदर अंदर आरओसी को बताना पड़ेगा, auditor को भी एक बार बताएंगे वापस फॉर्मेलिटी के लिए कि ये हमारा auditor है। मेन तो आरओसी को बताना है यहाँ पे कि ये हमारा auditor है। auditor अपॉइंट करा, 15 दिन के अंदर अंदर अपन को auditor, आरओसी को बताना है, साथ में auditor को भी बताना है, ठीक है। तो अब फटाफट से इसका क्विक रिकैप ले लें, चलो ले ही लेते हैं। फर्स्ट auditor कौन, फर्स्ट auditor कितने, कौन अपॉइंट करेगा, board of director. Board of director कितने के लिए, 30 डेज के अंदर। 30 डेज में अगर वो अपॉइंट नहीं कर पाया, 90 डेज में शेयर होल्डर अपॉइंट करेगा। गवर्नमेंट कंपनी के अंदर, गवर्नमेंट कंपनी के अंदर रूल होता है 60 30 60, 60 30 60, C and AG, board of director और फिर मेंबर, ठीक है। फर्स्ट auditor कब तक अपॉइंट होता है, till conclusion of, till conclusion of first AGM. फिर subsequent auditor in case of government company 180 days के अंदर सी एंड एजी अपॉइंट करेगा, ठीक है। Subsequent auditor in case of non government company, मैंने कहा था उसके बाद मेंबर अपॉइंट करते हैं, मेंबर ही अपॉइंट करेंगे जनरली अब एजीएम तक, और वो कब तक होल्ड करेगा office, till conclusion of sixth AGM. ये अपने यहाँ पे कहानी समाप्त हुई है। अब नीचे चलते हैं। अब ये कैजुअल वैकेंसी का केस है। कैजुअल वैकेंसी क्या होती है, auditor ने रिजाइन कर दिया, या तो auditor ने रिजाइन कर दिया कि वो छोड़ के जा रहा है, या फिर किसी भी कारणवश उसको बीच में जब उसका टर्म चल रहा था उसी बीच में उसको छोड़ के जाना पड़ गया, उसी बीच में उसको छोड़ के जाना पड़ गया, तो वो कैजुअल वैकेंसी हो गई ना भाई, वैकेंसी हो गई यहाँ पे। अब वैकेंसी के टाइम पे आपको दूसरा auditor तो लेना पड़ेगा ना। तो अब देखो इसके अंदर दो केस होते हैं, एक तो अदर, मैंने दो केस के, एक तो गवर्नमेंट कंपनी, एक नॉन गवर्नमेंट कंपनी, उल्टा बोल गया, ठीक है। तो अब एक केस है कि auditor ने जब रिजाइन करा, और एक केस है जब other than resign. Other than resign के अंदर यहाँ पे क्या केस हो सकते हैं आपके, लाइक आप मान सकते हो कि इसकी डेथ हो गई, ये अदर देन रिजाइन हो गया ना, अदर रिजाइन नहीं करना पड़ा उसको, या फिर वो डिस्क्वालीफाई हो गया, या पे एक और केस भी लिख सकते हो आप, डिस्क्वालीफाई हो गया वो बंदा, तो उसको छोड़ के जाना पड़ेगा। मतलब डिस्क्वालिफिकेशन के कुछ टर्म्स, मतलब क्यों होता है डिस्क्वालिफिकेशन वो मैं आगे बता दूंगा, ठीक है। तो अब auditor की कैजुअल वैकेंसी हो गई, साल के बीच बीच में उसकी डेथ हो गई या वो रिजाइन मार के चले गया, तो अब ऐसा क्या भाई, अब कौन अपॉइंट करेगा उसको? अगर अदर, अगर रिजाइन कराए बंदे ने तो भाई लोचा है, रिजाइन कराए तो लोचा है। एक बार तो क्या करेंगे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर 30 दिन के अंदर अंदर अपॉइंट कर लेंगे। जैसे कैजुअल वैकेंसी हुई 30 दिन के अंदर अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेंगे। मैंने बोला था ना बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को कब कब अथॉरिटी होती है अपॉइंटमेंट करने की, एक तो फर्स्ट auditor और एक जब कैजुअल वैकेंसी होती है, बाकी जनरली ए वो मेंबर ही करते हैं, ठीक है। तो अब एक बार तो 30 दिन के अंदर अंदर अपॉइंट कर लेगा, 30 दिन के अंदर अंदर अपॉइंट कर लेगा, बट भाई कोई auditor रिजाइन करके गया है तो मतलब कुछ तो लोचा है ना, मतलब शेयर होल्डर बोल रहे हैं कि भाई auditor रिजाइन करके जा रहा है, हो सकता है शेयर होल्डर बोलेंगे भाई डायरेक्टर तुम लोगों ने कुछ कांड करे, या तुम लोग उसको डाटा नहीं दे रहे थे, या तुम लोग उसको कुछ फोर्स कर रहे थे रिपोर्ट गलत इशू करने के लिए, तो मेंबर को शक हो जाता है कि यार रिजाइन करके क्या कोई भारी काम है। तो भाई रिजाइन के केस के अंदर मेंबर का अप्रूवल चाहिए होगा within 3 month of appointment.
Within three month of appointment member का अप्रूवल भी चाहिए within three month general meeting के अंदर। जनरल मीटिंग मतलब मेंबर की होगी ना, विद इन थ्री मंथ, मेंबर मतलब शेयर होल्डर ऑफकोर्स, ठीक है। तो अगर auditor ने रिजाइन करा तो तीस दिन के अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर तो अपॉइंट कर देंगे, पर मेन अथॉरिटी कौन होगी? तीन महीने के अंदर अंदर शेयर होल्डर को भी अपॉइंट, वो अप्रूव करना पड़ेगा उसका अपॉइंटमेंट। अगर शेयर होल्डर मना कर देगी ये नहीं होगा तो नहीं होगा, बिकॉज मैंने बोला ना भाई, हो सकता है कि वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने जबरदस्ती फोर्स करा उसको रिमूव रिजाइन करने के लिए, क्योंकि उनको अपना एक फेवरेबल auditor लाना था जो उनके हिसाब से कोई मैनिपुलेशन कर दे अकाउंट का, सर्टिफाई कर दे मैनिपुलेट अकाउंट भी। तो शेयर होल्डर को तो ध्यान रखना पड़ेगा इस चीज का। तो ये गंभीर मामला होता है जब auditor रिजाइन करके चले जाता है, सीरियस मैटर होता है, ठीक है। और जब अदर देन रिजाइन, रिजाइन के अदर देन केस के अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट कर लेगा चलेगा, डेथ हो गई, ठीक है, तो इसमें शेयर होल्डर को शक तो नहीं हो गया, मर गया तो मर गया बेचारा, तो विद इन थर्टी डेज के अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेगा, तो विद इन थर्टी डेज के अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करेगा जनरल केसेस के अंदर। पर अगर रिजाइन करा है तो मेन अथॉरिटी किसकी है? मेंबर्स की है, शेयर होल्डर की है, वो एजीएम के अंदर अपॉइंट होना चाहिए। क्वेश्चन बोलेगा कि वो रिजाइन करके गया auditor, उसके बाद बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने अपॉइंट कर लिया, बस क्वेश्चन खत्म। तो अपन को वहां पे आंसर देना है भाई गलत है। रिजाइन के केस के अंदर अथॉरिटी होती है शेयर होल्डर्स को, मेंबर को, एजीएम के अंदर शेयर होल्डर मेंबर अपॉइंट करने चाहिए, ठीक है, तो वो गलत है, अपन को क्वेश्चन के अंदर बोलना पड़ेगा, ठीक है। अब गवर्नमेंट कंपनी, गवर्नमेंट कंपनी के अंदर तो भाई कुछ भी हो जाए, चाहे रिजाइन करो या मरे, या तो मरे या फिर छोड़ के जाए, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने कहा था सी एंड एजी ही पूरा का पूरा कब्जा लेके बैठा है गवर्नमेंट कंपनी पे, तो दोनों केसेस के अंदर सी एंड एजी ही अपॉइंट करेगा विद इन थर्टी डेज। पर अगर सी एंड एजी फेल हो गया तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेगा नेक्स्ट थर्टी डेज के अंदर, ठीक है। तो नॉर्मल केस, नॉर्मल कंपनीज के अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर तीस दिन के अंदर, सी एंड एजी के अंदर मतलब गवर्नमेंट कंपनी के अंदर सी एंड एजी तीस दिन के अंदर, अगर सी एंड एजी फेल हो गया तो तीस दिन के अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेंगे। और एक रेजिग्नेशन वाला केस वापस ध्यान रखना, तीन महीने के अंदर मेंबर के अप्रूवल चाहिए, मतलब यही मान के चलो कि मेंबर ही अपॉइंट करेंगे उसको रेजिग्नेशन के केस के अंदर, ठीक है, ये हो गया। और अब एक और एमसीक्यू रिलेटेड पॉइंट मैं जो बोल रहा हूं ना, इंपॉर्टेंट हाईलाइट करके, बहुत इंपॉर्टेंट, मैं सब इंपॉर्टेंट ही कराऊंगा आपको, टेंशन मत लो। Company audit, professional ethics, LODR, कुछ कुछ चैप्टर इसको डीप में पढ़ना है, कहीं से भी एमसीक्यू आ जाएगा, कहीं से भी केस सीनियर आ जाएगा, फिर माथे मत पढ़ना मेरे, तो मैं सब कुछ डीप में कराने वाला हूं इन चैप्टर्स के अंदर तो, ठीक है। तो अब ये जो auditor अपॉइंट है कैजुअल वैकेंसी का, कब तक होल्ड करेगा office? Till conclusion of next AGM, till conclusion of next AGM, not till conclusion of sixth AGM. जो सबसीक्वेंट auditor होता है वो कब तक रहता है? मैंने बताया था ऊपर, सबसीक्वेंट auditor कब तक रहता है? Till conclusion of sixth AGM. जो मरा था या जो छोड़ के गया था उसका तो टाइम पीरियड था, उसका time period till conclusion of sixth AGM था। बट ये जो आया है ये तो अभी मजबूरी में लाया है ना, इस बंदे को मजबूरी में लाया कि यार एक बार तो कोई ना कोई बंदा चाहिए होगा, auditor की सीट खाली तो नहीं छोड़ सकते, तो उसको बोलेंगे भाई एक बार तो एक साल काम कर, बाद की बाद में पसंद आएगा तो एक और बार रख लेंगे, बाकी अभी तो till conclusion of next AGM तक ही है, तो टेम्परेरी बंदा है, तो till conclusion of next AGM ही होगा। अगर क्वेश्चन ने बोला कि कैजुअल वैकेंसी, कैजुअल वैकेंसी हुई, नया कैजुअल auditor अपॉइंट करा कैजुअल वैकेंसी के लिए, उसकी टर्म एंड कंडीशन में लिख के दिया कि तू तीन साल के लिए, एक साल के लिए या पांच साल के लिए, ऐसा टर्म स्पेसिफाई करा, तो साफ अपन को आंसर लिखना नहीं भाई गलत है, लॉ ने टाइम पीरियड ऑलरेडी प्रिस्क्राइब कर रखा है till conclusion of next AGM, तो आप एक साल, दो साल, पांच साल वहां पे आप नहीं लिख के दे सकते उसके अंदर, ठीक है। चलो आगे चलो।
उसके बाद ये बहुत बहुत नॉन इंपॉर्टेंट चीज है, नॉन इंपॉर्टेंट भाई मैं बोल रहा हूं, एक बार कम आती है एग्जाम के अंदर, पर एमसीक्यू पर्पस के लिए तो पढ़ के जाना है। एक बार आरटीपी एमटीपी के अंदर किसी के अंदर क्वेश्चन आ ही गया था इसका डिटेल वाला भी, तो एक पढ़ूंगा तो मैं तो पढ़ाऊंगा, बाकी तुम्हारी मर्जी है, तुम देख लो यार, ठीक है। तो अब manner and appointment of selection of auditor, auditor को अपॉइंट कैसे करना है, पूरा पूरा प्रोसेस क्या होता है। दो काम, अगर auditor, अगर कंपनी के अंदर अगर audit कमेटी है या फिर audit कमेटी नहीं है, उन दोनों में प्रोसेस डिपेंड करेगा। कंपनी के अंदर अगर audit कमेटी है या कंपनी के अंदर audit कमेटी नहीं है, audit कमेटी की एक लिमिट होती है कि audit कमेटी कब कब होनी चाहिए कंपनी की, वो अपन आगे पढ़ेंगे, टेंशन मत लो। अगर कंपनी में audit कमेटी है तो मेनली आप देख लो, audit कमेटी सबसे पहले रिकमेंड करेगी बोर्ड को। audit कमेटी क्या करेगी, रिकमेंड करेगी बोर्ड को कि audit कमेटी देखेगी यार ये auditor होना चाहिए, मार्केट में ढूंढेगी, अच्छे क्वालिफिकेशन वगैरह चेक करेगी, फिर बोलेगी कि यार उसका एक्सपीरियंस अच्छा ये अच्छा है, तो audit कमेटी ढूंढेगी, एक auditor लाएगी, पीडब्ल्यूसी, केपीएमजी, हरिभक्ति, कुछ भी व्हाटएवर जो भी हो, जो अच्छा लगा audit कमेटी को, तो audit कमेटी वो auditor लाएगी और रिकमेंड करेगी उसका नाम कि भाई इसको अपॉइंट करो। audit कमेटी बोर्ड को बोलेगी। अगर बोर्ड को सही लगता है कि हाँ ये auditor बनने के लिए कैपेबल है, तो फिर बोर्ड, बोर्ड रिकमेंड करेगा मेंबर्स को एजीएम में। तो क्या सीक्वेंस रहा, पहले audit committee, second board, third member. Audit committee board को बोलेगी, बोर्ड मेंबर को बोलेगा, audit कमेटी बोर्ड को बोलेगी, बोर्ड मेंबर को बोलेगा। और अगर audit कमेटी एग्जिस्ट नहीं करती तो डायरेक्ट बोर्ड बोलेगा, तो डायरेक्ट बोर्ड बोलेगा, सिंपल सी बात है। तो बोर्ड ही डायरेक्ट जाके बोर्ड खुद ही ढूंढ लेगा और मार्केट से auditor वो एजीएम के अंदर मेंबर को बोल देगा, फिर मेंबर फाइनली अप्रूव करेंगे। पर अगर केस देखो, अगर audit कमेटी ने बोला कि इसको auditor बनाना है पर बोर्ड एग्री नहीं हो रहा है, पर बोर्ड एग्री नहीं हो रहा है, बोर्ड ने मना कर दिया कि नहीं, बोर्ड को लगता है क्या लोचा है, या फिर बोर्ड का जो भी कुछ इंटरेस्ट हो या फिर जेन्युइन बात हो कि बोर्ड ने मना कर दिया कि ये auditor बनने लायक नहीं है, तो वो मना कर देगा कि नहीं भाई दूसरा नाम लाओ तो हमको ये पसंद नहीं है। अगर कमेटी, audit कमेटी मान लेती है कि हाँ भाई बोर्ड बोल तो सही रहा है, दूसरा auditor लाना चाहिए, तो वो वापस शुरू से audit कमेटी यहाँ से प्रोसेस शुरू कर देगी, शुरू से प्रोसेस शुरू कर देगी, वापस ढूंढेगी, वापस बोर्ड को बोलेगी, वो सब करेगी। पर अगर audit कमेटी भी अड़ जाती है, audit कमेटी भी नकटी निकली तुम्हारी जैसी, मतलब उनको लगा कि नहीं हम नहीं मान रहे, हमने जो रिकमेंड कर दिया, ढीठ निकली, हमने जो रिकमेंड कर दिया वो का वही रिकमेंड कर दिया, उसको कोई चेंज नहीं कर सकता, हम तो यही मानेंगे। और बोर्ड भी अड़ गया कि नहीं मैं तो ये auditor अपॉइंट आगे, आगे मैं रिकमेंड करूंगा ही नहीं, तो फिर बोर्ड की चलेगी। तो फिर किसकी चलेगी, बोर्ड की चलेगी। तो बोर्ड खुद नया auditor ढूंढ के, बोर्ड खुद नया auditor ढूंढ के मेंबर को रिकमेंड कर देगा। बस ये कर रहा है तो बोर्ड को बस रिकॉर्ड करना पड़ेगा रीजन ऑफ डिसएग्रीमेंट, कि वो auditor का, कि वो audit कमेटी की बात क्यों नहीं माना, audit कमेटी का auditor उसने क्यों नहीं रखा, ठीक है। बाकी कौन, फिर बाकी अगर वो नहीं मान रहा तो चलेगी तो बोर्ड की, बोर्ड ही बोलेगा कि भाई हमको ये auditor रखना, हम ये रखेंगे, audit कमेटी तू जा भाड़ के भाड़ में, ठीक है। बस उसको एक रिकॉर्ड करना पड़ेगा रीजन कि आपने क्यों उसकी बात नहीं मानी, ठीक है। ये तुम देख लेना, कॉमन रिस्पॉन्सिबिलिटी, स्पेशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बड़ी बात नहीं है, ठीक है। अब जो मैंने तुमको बोला था कि स्टार्टिंग के अंदर जब सब्सिक्वेंट auditor अपॉइंट करते हैं तो सर्टिफिकेट लेना होता है उससे, ठीक है। मैंने उनको यहाँ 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 कहा गया, कहा गया, ये वाला मैंने बोला था सर्टिफिकेट लेना होता है auditor से, तो वो सर्टिफिकेट किस चीज का लेना पड़ता है? सर्टिफिकेट लेना पड़ता है auditor से कि उसका याद मैं कराता हूँ, याद जो निमोनिक है वो है eligible LTP, eligible LTP, LTP मतलब लॉन्ग टर्म प्लान याद कर लेना इसको, एलटीपी लॉन्ग टर्म प्लान ऐसे याद कर सकते हो, एलिजिबल एलटीपी। सर्टिफिकेट के अंदर वो बोलेगा कंसेंट ऑफ सर्टिफिकेट auditor से अपॉइंट करना पड़ेगा कि auditor से सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा। वो बोलेगा उस सर्टिफिकेट के अंदर auditor कि भाई मैं अपॉइंटमेंट के लिए, तुम मुझे अपॉइंटमेंट तो दे रहे हो, तो उसे एक सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा कि मैं companies act as well as chartered accountant act 1949 दोनों के अंदर क्वालिफाई करता हूं auditor बनने के लिए, मैं कुछ भी डिस्क्वालीफाई नहीं हूं, मैं बिल्कुल भी डिस्क्वालीफाई नहीं हूं। तो उसको बताना पड़ेगा ना, पता चला वो अपने बहुत सारे शेयर्स लेके बैठा हो, पता चला उसका डायरेक्टर, उसका, उसके पिताजी, उसका बेटा ही कंपनी का डायरेक्टर हो, तो उसको सबको देखना पड़ेगा कि वो क्वालिफाई है। तो audit उससे खुद से सर्टिफिकेशन लेंगे auditor से कि हाँ भाई auditor क्वालिफाई है, auditor खुद लिख के देगा कि वो एलिजिबल है CA act as well as companies act के लिए। फर्दर जो टर्म्स है कंपनीज की, जो इस एक्ट के अंदर, मतलब कंपनीज एक्ट के अंदर जो टर्म्स दे रखी है, कंपनीज एक्ट के अंदर जो भी टर्म्स दे रखी है उस टर्म्स के अकॉर्डिंग ही वो अपॉइंट हो रहा है। फर्दर उसकी लिमिट भी एग्जिट नहीं हुई है, ट्वेंटी, ट्वेंटी audit की लिमिट दे रखी है। बाकी मैं डिस्क्राइब आगे करूंगा कि एक auditor 20 कंपनीज की audit ही ले सकता है मैक्सिमम, ठीक है, आगे मैं डिस्क्राइब करूंगा पूरा डिटेल में। तो अब वो बोलेगा कि हाँ भाई मेरे पास 20 कंपनी ज्यादा audit नहीं, मतलब 19 कंपनी है या जो भी, मतलब 20 कंपनी की लिमिट तो मेरी पूरी नहीं हुई है, तो मैं ये audit और ले सकता हूँ। फर्दर वो बोलेगा प्रोसीडिंग कि मेरे पे या तो कोई प्रोसीडिंग नहीं है या फिर जो प्रोसीडिंग मैंने यहाँ पे आपको इस सर्टिफिकेट में शो कर रहा हूँ ओनली वो वो प्रोसीडिंग ही चल रही है, इसके अलावा और कोई प्रोसीडिंग नहीं चल रही है, ठीक है। तो क्या क्या मैं एलिजिबल हूँ इस टर्म के अकॉर्डिंग, इस टर्म्स जो कंपनी के अंदर टर्म्स दे रखी है उसके अकॉर्डिंग ही मैं अपॉइंट हो रहा हूँ, लिमिट के अंदर है मेरी audits, 20 audit अब तक कंप्लीट नहीं है, मेरी प्रोसीडिंग यही है। तो याद कैसे करना है, eligible LTP, eligible LTP, eligible LTP, eligible LTP, eligible LTP, ये तुम याद कर लेना, ठीक है, इतना रट्टे मारने की जरूरत नहीं है, नॉर्मल इसको समझ लेना इस वाली चीज को। अब है भाई rotation of auditor. Rotation of auditor होता क्या है, पहले मैं नॉर्मल एक्सप्लेन करता हूं। देखो अगर तुम audit कर रहे हो, तुम भाई साहब 50 सालों से एक ही कंपनी का auditor बनने जा रहे हो, वो पार्टनर रोज उसी कंपनी के अंदर audit करने जा रहा है, तो हो सकता है ना कि भाई उनके म्यान में प्रेम हो गया, उनमें मतलब प्रेम मेल मिलाप हो गया हो, ऐसा इन द सेंस उनमें फैमिलियरिटी थ्रेट तुमने पढ़ा होगा, फैमिलियरिटी थ्रेट इन द सेंस अपना व्यवहार बन गया भाई, मैनेजमेंट और उस auditor का व्यवहार बन गया, साथ में उठ रहे बैठ रहे 50 सालों से, 25 सालों से, 20 सालों से उठ रहे बैठ रहे, साथ में खाना खा रहे हैं, साथ में सुसु करने जा रहे हैं, मतलब व्हाट एवर, साथ में मतलब सब कुछ काम साथ में कर रहे हैं, मतलब आराम से इतना व्यवहार तो बन ही जाता है ना किसी टाइम से, इतना आप किसी के साथ रहोगे, क्लोज रहोगे, इतना क्लोज रहोगे, इतने सालों से आप audit कर रहे हो तो व्यवहार बन गया। तो भाई हो सकता है कि auditor कोई डिस्क्वालीफाई करे नहीं रिपोर्ट, छोटी मोटी गलतियां मिले उसको इग्नोर मार दे, मतलब इंडिपेंडेंस का थ्रेट हो जाए ना, auditor अब छोटी मोटी गलती इग्नोर मार रहा है, बड़ी गलती भी वो बोल रहा है व्यवहार के कारण छुपा रहा है auditor, तो भाई ये तो गलत हो जाएगा। तो इस कारण कि व्यवहार ना बन पाए इनका, कभी इंडिपेंडेंस थ्रेट नहीं हो पाए, तो रोटेशन लगा दिया बड़ी बड़ी कंपनियों पे कि auditor 5 साल या 10 साल आगे मैं बताऊंगा ही ही audit कर सकता है, उसके बाद आपको थोड़ा cooling period लेना पड़ेगा, मतलब आपको कुछ दिन रुकना पड़ेगा कि इतने टाइम आप हटो यहां से और हम दूसरे auditor का अपॉइंट करेंगे, मतलब कुछ टाइम अपॉइंट करा उस auditor को, फिर कुछ टाइम उनको छोड़ना पड़ेगा कि अब इतने टाइम पीरियड के लिए आप अपॉइंट नहीं हो सकते, 5 साल का cooling period दे रखा है, मैं आगे बताता हूँ। चलो।
तो क्या देखो मैं पहले तो किस पे एप्लीकेबल है चलो वो देख लेते हैं। रोटेशन केवल बड़ी बड़ी कंपनी पे एप्लीकेबल है कि सब पे, छोटी छोटी कंपनियां हैं, छोटी छोटी कंपनी पे रोटेशन वगैरह की इतना झंझट कंप्लायंस डाली नहीं है। तो रोटेशन किस किस पे एप्लीकेबल है, रोटेशन जो मैं बोल रहा हूँ ये कौन से किस किस पे एप्लीकेबल है, लिस्टेड कंपनी। लिस्टेड कंपनी में दुनिया के जितने भी कंप्लायंस होते हैं सब थोप रखे सालों ने। तो लिस्टेड कंपनी तुम जीवन में तुम्हारे सोच ही रखा होगा कि लिस्टेड का भी आंसर आए तो लिस्टेड कंपनी लिख के आना है, मुझे पता है ऐसे ही करते हैं लोग, ठीक है। तो एक तो ये लिख दिया तुमने, दो सेकंड होल्ड करना। हम्म तो अपन थे, मैं दो सेकंड पॉज करा था। हाँ, तो रोटेशन किस किस कंपनी पे एप्लीकेबल होता है, रोटेशन में लिस्टेड कंपनी पे तो होना ही होना है, फिर उसके बाद किस किस कंपनी पे एप्लीकेबल होना है। रोटेशन का देखो सबसेक्शन क्या है, रोटेशन का सबसेक्शन 139 सबसेक्शन 2। रोटेशन क्या होता है, 1 2, एक बार गया वापस इधर ही आ गया, 1 2। रोटेशन क्या होता है, 1 2, रोटेट हुआ 1 2। अगर तुम ऐसे देखो उसको एक डायग्राम देखो तो ये 1, फिर ये वापस घूम के यही पहुंच गया 2, ये 1 2, ये रोटेशन हो गया। तो 1 2 सबसेक्शन 2 ऐसे याद कर सकते हो तुम, ठीक है। रोटेशन का 1 2 घूम फिर के वही आ गया 1 2, ठीक है। अब रोटेशन को लिमिट याद करने के लिए मैं भी तुमको रोटेशन कराता हूं, मैं बताता हूं कैसे। 50 10 50 50 10 50 50 का रोटेशन हो गया ना, 50 10 50 50 10 50 रोटेशन हो गया, 50 10 50 50 10 50, घूम फिर के 50 से शुरू हुआ 50 पे ही पहुंच गया, 50 10 50। तो रोटेशन किस किस पे लगता है, वो प्राइवेट कंपनी जिसका पेड अप शेयर कैपिटल 50 करोड़ से या 50 करोड़ से ज्यादा है, वो पब्लिक कंपनी जिसका पेड अप शेयर कैपिटल 10 करोड़ या 10 करोड़ से ज्यादा है, या फिर कोई भी कंपनी, या फिर कोई भी कंपनी जिसकी पब्लिक बोरोइंग बैंक से, एफआई से, पब्लिक डिपॉजिट से, पब्लिक बोरोइंग बैंक से, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से या फिर पब्लिक डिपॉजिट से, कहां से, बैंक, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या फिर पब्लिक डिपॉजिट 50 करोड़ या 50 करोड़ से ज्यादा है, 50 10 50, private company, public company, any company, private company, public company, any company, यहाँ पे लिखा हुआ है ना private company, public company, any company, public private company, public company, any company, private company, public company, any company, paid up share capital, paid up share capital, borrowing, paid up share capital, paid up share capital, borrowing, 50 10 50। अगर ये लिमिट पूरी हो रही है तो आप पर रोटेशन लग जाएगा, अगर ये लिमिट लग गई तो। हाउएवर मैंने कहा था छोटी छोटी कंपनी पे नहीं लगाना, छोटी कंपनियां कौन होती है, छोटी यही होती है ओपीसी और स्मॉल कंपनी, इन पर रोटेशन कभी एप्लीकेबल नहीं होगा। और ये जो लिमिट चेक करते हैं अपन रोटेशन की, ये लिमिट चेक करते हैं डेट ऑफ अपॉइंटमेंट, auditor का जो डेट ऑफ अपॉइंटमेंट है ना, auditor को डेट ऑफ अपॉइंटमेंट पे ये लिमिट चेक करते हैं अपन, auditor के डेट ऑफ अपॉइंटमेंट पे ये लिमिट चेक करेंगे, ठीक है। तो ये तो हो गई रोटेशन लिमिट, कब कब रोटेशन लगेगा, किन किन कंपनियों में रोटेशन लगेगा। अब मैं बता दूं रोटेशन असली में होता क्या है, जो मैंने तुमको कॉन्सेप्ट समझाया था ना कि एक कुछ टाइम तक ही audit कर सकता है। तो जो इंडिविजुअल auditor होता है ना, वो एक टर्म की audit कर सकता है और audit फर्म होती है वो दो टर्म की audit कर सकती है। एक टर्म मतलब होता है, एक टर्म 5 साल का होता है और दो टर्म पांच साल, दो टर्म पांच साल के मतलब 5 इयर्स ईच होते हैं, two term of 5 year, two term of 5 consecutive year. यहाँ पे क्या है, consecutive year, two term of 5 consecutive year, मतलब एक इंडिविजुअल auditor है तो 5 साल तक अपॉइंट होएगा, एक बार में पूरा 5 साल तक ही audit कर सकता है, और एक बार 5 साल की audit करी तो उसको 5 साल का कॉलिंग पीरियड लेना पड़ेगा।
मतलब पांच साल उसने कंप्लीट कर लिया अपने audit के, तो उसके बाद पांच साल का उसको गैप लेना पड़ेगा, वो नेक्स्ट पांच साल तक audit नहीं कर सकता, दूसरा बंदा audit करेगा। सेम फॉर audit फर्म, दस साल तक की audit कर ली, two term of five year, मतलब five into two, ten years तक की उसने audit कर ली, तो उसको पांच साल तक का गैप लेना पड़ेगा, पांच साल का cooling period लेना पड़ेगा। वो पांच साल तक, अब वो नेक्स्ट उन पांच साल में कोई दूसरा बंदा audit करेगा ऑफकोर्स। अब यहाँ पे जो टू टर्म लिखा है ना फाइव ईयर, यहाँ पे टू टर्म लिखा है, डायरेक्ट टेन ईयर क्यों नहीं लिखा है? रीजन बीइंग, आप जब auditor अपॉइंट करोगे, चाहे वो audit फर्म हो, एक तो हो गया इंडिविजुअल auditor, एक होता है फर्म जिसमें बहुत सारे पार्टनर होते हैं, तो आप चाहे audit फर्म को भी अपॉइंट क्यों नहीं कर रहे हो, पूरे के पूरे दस साल के लिए एक साथ अपॉइंट नहीं कर सकते, करना तो पांच साल के लिए ही करेगा एक बार में। पांच साल मतलब एक टर्म के लिए, उनका जब एंगेजमेंट लेटर बनेगा वहां पे लिखना पड़ेगा एक टर्म या फिर पांच साल के लिए हम आपको अपॉइंट कर रहे हैं। फिर उनमें बस ऐसा है कि आप एक टर्म के बाद एक टर्म जब खत्म हो जाए ना, तो नेक्स्ट टर्म मतलब नेक्स्ट पांच साल के लिए भी उनको ही अपॉइंट कर सकते हो। बस वो पांच साल खत्म हो गए, वापस रिन्यू करो अपॉइंटमेंट लेटर की आप नेक्स्ट पांच साल के लिए भी यही है। पर इंडिविजुअल auditor के केस के अंदर पांच साल के लिए अपॉइंट करा, उसके बाद cooling period लेना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका five and ten year limit. अब cooling period किसको लेना पड़ेगा? cooling period होता है पांच साल का, ठीक है। इंडिविजुअल auditor के लिए वन टर्म, एक टर्म के बाद ही लेना पड़ेगा cooling period, और audit फर्म के अंदर टू टर्म के बाद लेना पड़ेगा, ठीक है। अब ये कॉमन पार्टनर वाला केस में चलो तुमको बताता हूं, अभी बताऊं, चलो बता देता हूँ। कॉमन पार्टनर, अब समझो तुम, कोई एक फर्म थी, आ, का लिखूं का लिखूं यार, का लिखूं, जगह नहीं बची, हाँ दो सेकेंड, चलो कोई एक फर्म थी एबीसी, एक फर्म थी audit फर्म थी एबीसी, और एक थी ए एक्स वाई। तो अब एक इसमें हुआ क्या, ये जो ए है ना, ये ए यहाँ पे ही पार्टनर है, यहाँ पे ही पार्टनर है। अब जो एक कंपनी थी audit, ऑडिटी, और कंपनी को क्या बोलते हैं अपन, ऑडिटी, जिसकी audit हो रही है। तो अब ए इसकी audit लगातार दस साल तक, टेन ईयर तक ये फर्म कर चुकी है, X A Y A X Y वाली company, A X Y audit firm already दस साल तक audit कर चुकी है। तो इस पे तो अब लग गया पांच साल का cooling period, तो मतलब ये फर्म तो पांच साल तक हो गई इनएलिजिबल, अब ये पांच साल तक अब नहीं कर पाएगी audit, cooling period लेना पड़ेगा। तो क्या ये कंपनी, ये वाली फर्म इसकी audit कर सकती है क्या अब नेक्स्ट दस साल या पांच साल के लिए इसको अपॉइंट कर सकती है क्या एबीसी को? ना भाई, इसको भी अपॉइंट नहीं कर सकते, क्योंकि कोई भी कॉमन पार्टनर अगर आपका है, जिसको इस फर्म का, इस फर्म के अंदर कोई भी, इन दोनों के अंदर कोई भी कॉमन पार्टनर है और उन कॉमन पार्टनर में से एक किसी भी फर्म का डिस्क्वालीफाई हो गई या फिर उसका एक बार टर्म खत्म हो गया, तो अब पांच साल का cooling period इस पे भी लगेगा, इस पे भी पांच ईयर का cooling period लगेगा, इस पे भी पांच ईयर का cooling period लगेगा, क्योंकि कॉमन पार्टनर था इनके अंदर, ठीक है। तो कॉमन पार्टनर अगर है तो cooling period सर्व करना पड़ेगा आपको, राइट। दो सेकेंड, हम्म, ठीक है, तो ये हो गया कॉमन पार्टनर वाला केस कि अगर आप जिस एक कोई भी फर्म जिसका जो अपना 10 साल का या 5 साल का टेन्योर एग्जॉस्ट कर चुकी है ऑलरेडी, ऑलरेडी audit कर चुकी है और उसका कोई कॉमन पार्टनर है दूसरी फर्म के अंदर, तो दूसरी फर्म भी उसकी audit नहीं कर पाएगी, उस पर भी cooling period लग जाएगा, ठीक है। आ, ये हो गया, चलो ये हटाओ, ये हटाओ। हाँ, रोटेशन ऑफ auditor पार्टनर, कुछ कंपनियां होती है मेंबर चाहे तो अपॉइंटमेंट में लिख सकते हो, मतलब मेंबर चाहे तो audit के अपॉइंटमेंट में लिख सकते हैं कि जो एक कंपनी है लाइक पीडब्ल्यूसी ले लो, पीडब्ल्यूसी के अंदर 50 पार्टनर है अगर अज्यूम, तो 50 पार्टनर में से वो जो जिसकी audit कर रही है क्लाइंट, तो क्लाइंट बोल सकता है कि हर साल या कुछ कुछ टाइम पीरियड के अंदर आपका पार्टनर रोटेट करो कि हमको हर बार सेम पार्टनर मत दो, वही फेमिलियरिटी थ्रेट हो सकता है, फेमिलियर हो जाएगा सेम, तो कुछ कुछ साल के अंदर रोटेट करते रहो। जैसे एस क्यू सी वन होता है ना, partner as well as team भी, एस क्यू सी वन होता है ना, तो एस क्यू सी वन जो स्टैंडर्ड क्वालिटी कंट्रोल तुमने पढ़ा होगा वरना ठीक है, स्टैंडर्ड क्वालिटी कंट्रोल जो है वो खुद बोलता है कि लिस्टेड कंपनी के केस के अंदर हर सात साल के अंदर पार्टनर चेंज करो, हर सात साल के अंदर पार्टनर चेंज करो। एक बंदा कोई एक्स वाई जेड लिमिटेड की audit कर रहा था एक पार्टनर, तो अब अगली बार सात साल बाद दूसरा पार्टनर लाओ उस, उसके अंदर, फर्म सेम ही है पर बस उसका पार्टनर चेंज करो, ठीक है, वरना वही फैमिलियरिटी थ्रेट हो जाएगा। अब ये ट्रांजिशनल प्रोविजन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं दो सेकंड में उड़ा देता हूँ इसको। ट्रांजिशनल प्रोविजन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ट्रांजिशन मतलब जब कंपनी एक के अंदर ये रोटेशन वाला सेक्शन आया था, रोटेशन वाला सेक्शन आया था, तब उस वक्त कंपनीज को कंप्लाई करना पड़ेगा ना। लाइक कोई कंपनी हो सकता है कि 10 साल तक auditor चला आ रहा है, 10 साल हो गए, 10 साल से मतलब 15 साल हो गए, 15 साल से वही audit कर रहा है, पर रोटेशन के अंदर लिखा हुआ है मैक्सिमम तो 10 साल तक कर सकती है फर्म भी, तो अब कैसे कंप्लाई करना है? तो तीन साल के अंदर अंदर, जैसे ये सेक्शन आया था ना, उसके तीन साल के अंदर अंदर इस आपको कंप्लाई करना पड़ेगा, नया auditor अपॉइंट करना पड़ेगा अगर उसकी लिमिट, उसका जो टेन्योर है वो कंप्लीट हो चुका है पांच या दस साल का, तो तीन साल का एडिशनल टेन्योर उन्होंने और दिया था। तो अब मैं तुमको एग्जांपल के थ्रू समझा देता हूँ तीन साल कैसे करना है। कोई इंडिविजुअल auditor है, उस पर पांच साल की लिमिट होती है, पांच साल तक कर सकता है वो काम, तो वो पांच साल वो पहले ही सर्व कर चुका है, ये प्रोविजन आने के पहले ही वो पांच साल की audit कर चुका है कंपनी की, तो पांच साल प्लस तीन साल वो audit और कर सकता है, आठ साल। तीन साल वो audit ऑलरेडी कर चुका है, तो तीन साल audit और कर चुका कर सकता है वो, छह साल। एक साल ही वो audit करी अभी तक उसने प्रोविजन आने के पहले पहले, तो वो चार साल audit और कर सकता है। यहाँ पे तीन साल नहीं ऐड होगा, यहाँ पे चार साल होगा, क्योंकि भाई ये एक्ट, ये जो सेक्शन आया है अभी नया नया, मतलब नया तो पुराना हो गया, वो भी तो बोलता है कि मैक्सिमम पांच साल की audit तो आप कर ही सकते हो, तो पांच साल की audit तो कर ही सकते हैं। यहाँ पे मैं प्लस थ्री करता तो चार साल ही होते, तो एक बार एक साल और कर सकता है, तो डायरेक्ट चार साल ही रखो ना यहाँ पे, ठीक है। तो ये हिसाब है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको इग्नोर कर दो इसे, ठीक, बहुत पुराना हो गया ना, ट्रांजिशन प्रोविजन है भाई, ट्रांजिशन तो खत्म हो गया। अब ये मैनर ऑफ रोटेशन, जैसे मैंने बोला कॉमन पार्टनर वापस अपॉइंट नहीं हो सकता, सेम वैसे ही जो अगर कोई सेम नेटवर्क फर्म है, नेटवर्क फर्म में प्रोफेशनल एथिक्स के अंदर बता दूंगा, कोई एक्स वाई जेड लिमिटेड है, उसकी ए, कोई सिस्टर कंसर्न फर्म है, मैं सेम में, मेरे भाई बंधु की फर्म में हम एक ही रूफ के अंदर काम कर रहे हैं, मतलब नेटवर्क फर्म की डेफिनेशन यार बाद में बता दूंगा। तो नेटवर्क फर्म अगर मेरे पे cooling period लग रहा है पांच साल का, कि मतलब cooling period मैं अपना टर्म एग्जॉस्ट कर चुका हूं ऑलरेडी, तो मेरी नेटवर्क फर्म पे भी वो cooling period अब लगेगा, वो भी मेरे मेरे cooling period में वो audit नहीं करके जा सकती, वरना तो यही हो जाए कि भाई मेरा cooling period खत्म, मैं मेरी नेटवर्क फर्म को भेज दूंगा, मतलब मेरा cooling period चल रहा है, मैं मेरी नेटवर्क फर्म को भेज दिया, फिर मेरी नेटवर्क फर्म का cooling period चल रहा है तो मैं आ गया, तो, तो हम दोनों के बीच में audit घूमती रहेगी फिर तो, ठीक है। तो मेरा अगर cooling period चल रहा है तो मेरी नेटवर्क फर्म का भी audit cooling period चलेगा। डन। देन उसके बाद दो सेकंड चार्जर कनेक्ट कर लेता हूँ। हम्म देन उसके बाद अब break of continuous five year shall require fulfil, ये बोलना चाह रहा है, जैसे मैंने बोला ना कि पांच साल तक का अगर आप अब कर रहे हो, एक साल, दो साल, तीन चार साल, सर पांच साल तक ही लगातार audit अगर आपने कर ली, इंडिविजुअल auditor का केस आप मान के चलो, इंडिविजुअल auditor ने पांच साल तक की अगर लगातार audit कर ली तो उसको नेक्स्ट पांच साल उसको cooling period में लेना पड़ेगा, नेक्स्ट पांच साल वो audit नहीं कर सकता, फिर नेक्स्ट में वापस शुरू करेगा। पर अगर समझो उसने केवल चार साल ही audit करी, तीन साल ही audit करी, दो साल ही audit करी, तो जैसे अगर वो बोले कि मैं चार साल audit अभी कर लेता हूं, एक दो तीन चार, फिर एक साल का गैप मैं यहाँ पे छोड़ रहा हूं, एक साल में audit नहीं कर रहा, यहाँ पे कर रहा था, यहाँ पे मैं audit नहीं कर रहा, यहाँ पे किसी और बंदे ने आके audit कर ली, और फिर वो वापस चार साल audit करना चाहता है, चार साल या फिर पांच साल, क्या ये चलेगा क्या? यहाँ पे कौन कर रहा था? auditor ए कर रहा था, यहाँ पे एक साल auditor बी ने कर लिया, वापस बोल रहा है पांच साल auditor ए वापस करेगा, ये चलेगा क्या? हाँ भाई चलेगा, हाँ भाई चलेगा, क्योंकि उसने पांच साल कंटिन्यूअस audit नहीं करी ना, तो उस पर रोटेशन नहीं लगेगा, उस पर cooling period नहीं लगेगा। पांच साल कॉन्सिक्यूटिव पांच साल मैंने बोला था, कॉन्सिक्यूटिव पांच साल उसने अभी तक audit थोड़ी ना करी, कॉन्सिक्यूटिव पांच साल अगर उसने audit कर ली तभी उस पर रोटेशन लगेगा। मतलब यहाँ पे एक दो तीन चार, एक दो तीन चार तक अगर ए ए auditor नाम का, ए नाम का auditor था उसने audit करी, फिर यहाँ पे एक पांचवें साल तक, पांचवें साल में बी नाम के auditor ने audit कर ली, और अब वो वापस ए नाम का auditor आ गया कि वापस मैं audit करूंगा, वापस ए नाम का, हाँ भाई चलेगा, क्योंकि उसने चार साल तक ही audit करी थी, अब वो चाहे तो वापस एक दो तीन चार पांच साल तक ही audit कर सकता है, जितने साल चाहे, up to five year, up to five year वो जितने भी साल चाहे वो कर सकता है audit, ठीक है। तो ये सब चलेगा क्योंकि उसके कॉन्सिक्यूटिव पांच साल पूरे नहीं हुए, कॉन्सिक्यूटिव पांच साल पूरे हो जाते हैं तो उस पर रोटेशन लगता, cooling period लगता, ठीक है। अब वही any signing partner of firm retire join another firm ineligible, same case जो मैंने तुमको पहले बताया था उसी का, जैसे मैंने नहीं बोला था कॉमन पार्टनर है, कॉमन पार्टनर वाला केस है। अब देखो ए बी सी, यहाँ पे एक्स वाई एक्स, यहाँ पे क्या करूँ, चलो ए वाई एक्स वाई वही ले लेते हैं, ए एक्स वाई ले लेते हैं। तो वो यहाँ पे क्या था, इस बंदे ने 10 साल तक audit ऑलरेडी कंप्लीट कर चुका है, ये वाली फर्म थी 10 साल तक audit ऑलरेडी कंप्लीट कर चुकी थी, ठीक है। तो अब इन पे तो लग गया cooling period, तो इसने क्या करा, cooling period लग गया, तो अब ये पार्टनर जो था ना ए लिमिटेड, ए वाला पार्टनर था, वो तो फर्म को ही छोड़ के चले गया, फर्म को छोड़ के इधर शिफ्ट हो गया। पहले नहीं था मान लो, अब आया ये, अब आ गया ए आ गया, अब ये एबीसी आ गया। तो अब यहाँ पे इस फर्म में कौन रह गए, एक्स और वाई, और ये क्या बन गई, बीसी से एबीसी बन गई। तो अब क्या बताओ, ये एक्स वाई वाली को 10 ईयर ऑलरेडी पूरे कर चुकी है, तो अब क्या बताओ ये वाला वापस audit कर सकता है क्या, इस पे cooling period लगेगा नहीं लगेगा, अभी ये audit कर सकता है क्या, नहीं, ये भी audit नहीं कर सकता, क्योंकि जो रिटायर्ड पार्टनर या फिर जो उधर से छोड़ के आया हुआ पार्टनर, जिस फर्म का टेन्योर ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, उसका पार्टनर छोड़ के दूसरी फर्म में जाता है तो वो फर्म भी इनएलिजिबल हो जाती है, वो फर्म भी इनएलिजिबल हो जाती है, इस पे भी cooling period लगेगा 5 साल का, ठीक है। तो ये हो गया। एमसीक्यूज पॉइंट है, बहुत अच्छे घुमाने वाले पॉइंट है, घुमा सकते हैं इसे। Further all the provision to be check as on date of appointment, जब auditor को अपॉइंट कर रहे हैं तब ये सारी चीजें चेक करनी है, as on date of appointment. Point to note, फालतू चीज है। ज्वाइंट auditor अगर आपने रख रखा है तो ऐसा रोटेशन घुमाओ, उनकी ऐसी अपॉइंटमेंट करो, इस तरह से उनकी अपॉइंटमेंट डेट फिक्स करो कि दोनों के दोनों ज्वाइंट auditor एक साथ रिटायर नहीं हो, दोनों के दोनों ज्वाइंट auditor एक साथ रोटेशन पे नहीं जाए, मतलब एक ज्वाइंट auditor तो कम से कम रहे audit के टाइम पे, ठीक है। फालतू पॉइंट है, इसका काम करनी है। Retiring auditor may be reappointed if, retiring auditor reappoint कब हो सकता है, रिटायर हो रहा है ना auditor, वो रीअपॉइंट कब हो सकता है, पांच मतलब कैसे समझाऊं, उसका पांच साल दस साल का टेन्योर था, पर मैंने बोला था अपॉइंट कैसे कर सकते हैं, पांच पांच साल के अंदर अपॉइंट कर सकते हैं ना, 5 ईयर फिर 5 ईयर, audit फर्म 10 साल तक कर सकती है, 2 टर्म, तो एक टर्म कंप्लीट हो गया, अब दूसरा टर्म आ गया वापस, ठीक है, तो एक टर्म ये दूसरा टर्म, तो अब जो बीच का जो गैप आया ना दूसरे टर्म में वापस उसको रीअपॉइंट तो करना पड़ेगा। मैंने बोला था एक साथ नहीं कर सकते आप अपॉइंट 10 साल के लिए। तो अब रिटायरिंग auditor रीअपॉइंट कर सकते हैं अगर, रिटायरिंग auditor रीअपॉइंट कर सकते हैं अगर वो डिस्क्वालीफाई नहीं है, अनविलिंग नहीं है, स्पेशल Revision पास नहीं हुआ। मैं समझाता हूं कैसे याद करना है इसको। मेरी औकात है खरीदने की, मेरी औकात है खरीदने की, इच्छा भी है खरीदने की, और सामने वाला बेचना भी चाहता है, सामने वाला बेचना भी चाहता है। मेरी औकात भी है खरीदने की, मैं खरीदना भी चाहता हूं, औकात भी है, खरीदना भी चाहता हूं, सामने वाला बेचना भी चाहता है। मैं डिस्क्वालीफाई नहीं हूं, मतलब मेरी औकात है audit करने की, मैं करना भी चाहता हूं, मतलब मेरी इच्छा है। फर्दर सामने वाला बेचना भी चाहता है, मतलब सामने वाला भी audit मुझे ऑफर कर रहा है, सामने वाला भी audit मुझे ऑफर कर रहा है, बस इसका मतलब यही है, ठीक है। ये यहाँ पे सेक्शन खत्म हो गया। अगर ये सारी कंडीशन पूरी हो रही है तो रिटायरिंग auditor वापस रीअपॉइंट हो सकता है उसी सेम कंपनी के अंदर। फालतू पॉइंट है, छोड़ो हटाओ।
Audit कमेटी की एप्लीकेबिलिटी कब होती है फर्दर ये देख लो। Audit कमेटी कब एप्लीकेबल होती है? दस पचास सौ, दस पचास सौ, दस पचास सौ, paid up share capital of public company. Listed company में तो हमेशा होती ही होती है, मैंने पहले ही बोला था। फर्दर जो पब्लिक कंपनी है, पब्लिक कंपनी की पेड अप शेयर कैपिटल दस करोड़ या दस करोड़ से ज्यादा, बोरोइंग ग्रेटर देन पचास करोड़, बोरोइंग पे क्या है ग्रेटर देन, बाकी पे ग्रेटर देन इक्वल टू है, बोरोइंग पे क्या है greater than. Further public company having a turnover सौ करोड़, दस पचास सौ, इंक्रीजिंग लिमिट में ले लो, दस पचास सौ, paid up share capital, paid up share capital, borrowing और एक turnover, paid up share capital, borrowing और turnover, paid up share capital, borrowing और turnover, paid up share capital, borrowing और टर्नओवर, दस पचास सौ, दस पचास सौ की लिमिट हो गई, दस पचास सौ paid up share capital, borrowing और टर्नओवर, ठीक है, दस पचास सौ की लिमिट हो गई यहाँ पे। फर्दर अगर कोई भी नया auditor, no auditor is appointed in AGM, तो एग्जिस्टिंग auditor कंटिन्यू करेगा। समझो क्वेश्चन है, एमसीक्यू है, जो भी समझो, एक auditor था, auditor ने पहले तो हाँ कर दी कि मैं अपॉइंट होने वाला हूं, पर एजीएम के अंदर जब उसको फाइनल कर रहे थे तब एजीएम के अंदर जाके उस बंदे ने मना कर दिया कि नहीं भाई मैं अपॉइंट नहीं होना चाहता। तो अब एजीएम भी आ गई पर वो नया auditor अपॉइंट अभी तक नहीं हो पाया, तो अब क्या होगा, नया auditor अपॉइंट नहीं हो पाया, एजीएम भी खत्म होने में आ गई, देन एग्जिस्टिंग auditor ही कंटिन्यू करेगा, जो पुराना वाला auditor था वो ही कंटिन्यू करेगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि अब दूसरा बंदा उठा के लिया है कोई उसकी जगह, एग्जिस्टिंग auditor ही कंटिन्यू करेगा जब तक वो वापस शुरू से लेकर एंड तक का प्रोसेस नहीं होगी। बोर्ड रिकमेंड करेगी, फिर मेंबर उसको अप्रूव करेंगे, वो audit कमेटी अप्रूव करेगी, फिर बोर्ड अप्रूव करेगी, फिर मेंबर अप्रूव करेंगे, पूरा का पूरा प्रोसेस आपको वापस करना पड़ेगा जब तक एग्जिस्टिंग auditor ही कंटिन्यू करेगा, जब तक एग्जिस्टिंग auditor ही कंटिन्यू करेगा, ठीक है। याद रखना, गांठ बांध के रख लेना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Further eligibility of auditor, eligible कब होता है इंडिया के अंदर auditor अपॉइंट करने का? एलिजिबिलिटी सेक्शन 141 में आती है, ठीक है, मैं बता दूं। ओनली सीए ही एलिजिबल होता है, only chartered accountant, company audit के अंदर ओनली चार्टर्ड अकाउंटेंट ही audit कर सकता है company audit. इंडिया के अंदर कंपनी की audit चार्टर्ड अकाउंटेंट ही कर सकता है। फर्दर अगर आप किसी फर्म को audit कर रहे हो तो ध्यान रखना वो फर्म तभी एलिजिबल है जब उसके मेजोरिटी ऑफ पार्टनर सीए हो, क्योंकि सीए के साथ आपको पता हो प्रोफेशनल एथिक्स में लिखा हुआ है कि सीए, सीएस, सीएमए कुछ स्पेसिफिक और क्वालिफिकेशन भी पार्टनरशिप कर सकती है, तो पार्टनरशिप फर्म में तो बहुत सारे लोग होंगे, पर अगर उसके majority of partner chartered accountant है तो ही वो एलिजिबल है अपॉइंट होने के लिए। फर्दर उस फर्म के अंदर सीए ही साइन कर सकता है। पार्टनरशिप फर्म तो बन गई, पार्टनरशिप फर्म में तो सीएस भी है, सीए में भी है, तो साइन कौन कर सकता है? ओनली सीए ही साइन कर सकता है audit रिपोर्ट पे, ठीक है। Auditor का रिम्यूनरेशन कौन फिक्स करेगा? जनरल मीटिंग में फिक्स होगी। जनरल मीटिंग मतलब मेंबर्स फिक्स करेंगे उस auditor का रिम्यूनरेशन। पर फर्स्ट auditor कौन अपॉइंट करता है? फर्स्ट auditor बोर्ड अपॉइंट करता है, तो फर्स्ट auditor का रिम्यूनरेशन भी बोर्ड फिक्स कर सकता है। ये फर्स्ट auditor के केस के अंदर, फर्स्ट auditor के केस के अंदर बोर्ड अपॉइंट, बोर्ड ही, बोर्ड भी उसका रिम्यूनरेशन फिक्स कर सकता है, क्योंकि फर्स्ट auditor अपॉइंट कौन करता है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करता है, ठीक है, नॉर्मल लॉजिक है। बाकी जनरल मेंबर। फर्दर रिम्यूनरेशन क्या क्या इंक्लूड करेगा? रिम्यूनरेशन ओपीई एक्सपेंस भी इंक्लूड करेंगे, आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंस। जो auditor audit करने आते हैं तो वो खाना वाना भी खा के जाते हैं, उनका होटल स्टे भी देना पड़ता है, आने जाने का भाड़ा भी देना पड़ता है, ऐसे जो भी काम है जो उसको audit के हिसाब से देने पड़े, audit कंप्लीट करने के हिसाब से, वो सारे एक्सपेंस और वो सारी फैसिलिटी भी रिम्यूनरेशन में इंक्लूड होगी। पर रिम्यूनरेशन में क्या इंक्लूड नहीं होगा?
अदर सर्विसेज की फीस, कोई अदर सर्विसेज ली अपन ने, अदर सर्विसेज जैसे उनसे टैक्स audit कराई अपन ने, या फिर उनसे कोई सर्टिफिकेशंस लिया अपन ने, वो उस इस रिम्यूनरेशन में इंक्लूड नहीं होगा, उसका हिसाब किताब अलग से होगा, ठीक है। ये आप चेक से देख लेना। उसके बाद अदर सर्विसेज सेक्शन 144 याद रख लेना, गांठ बांध लेना, सेक्शन 144 ऐसी सर्विसेज बताता है जो auditor दे सकता है और जो auditor नहीं दे सकता, ठीक है। अगर कोई ऐसी सर्विसेज जो auditor दे सकता है तो वो audit कमेटी अप्रूव करेगी पहले, approve by the board of director और audit कमेटी। जहां पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, जहां पे audit कमेटी होती है वहां पे audit कमेटी अप्रूव करेगी, और जहां पे audit कमेटी नहीं हो सकती वहां पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अप्रूव करेंगे। कोई भी अगर अनदर सर्विस ले रहे हैं जो परमिसिबल भी है, वैसे तो मैंने बोला था कि मतलब इंडिपेंडेंस इश्यू आया था कि auditor से दूसरा काम नहीं करवा सकते, auditor से दूसरी सर्विस नहीं ले सकते, उसे बुक्स थोड़ी ना लिखा सकते, तो वो नीचे बताया कि क्या क्या काम नहीं करा सकते, 144 ने ही बताया है। पर जो काम करवा सकते हैं, जैसे मैंने बोला था टैक्स audit करवा सकते हैं, सर्टिफिकेशंस करा सकते हैं, तो वो audit कमेटी अप्रूव करेगी। अब मेन चीज ये गांठ बांध लेना, ये चीज अपन को रट्टा मारनी है, अभी रट्टा मार लेते हैं कौन कौन सी सर्विसेज वो नहीं दे सकता है, डायरेक्टली भी इनडायरेक्टली भी, कंपनी को, कंपनी की होल्डिंग को, कंपनी की सब्सिडरी को। कंपनी को भी नहीं दे सकता, उसकी होल्डिंग को भी नहीं दे सकता auditor, उसकी सब्सिडरी को भी नहीं दे सकता auditor. कौन कौन सी नहीं दे सकता? I I M R D A, ये क्या हो गया? आई, आई बड़ा वाला आई, ये क्या हो गया? I, I I M R D I, I I M R D I, I I M R D A. मेरे हिसाब से बोलो, उस टोन में बोलो, I I I M R D A, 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 ठीक है। तो अब ये हो गया, ये ये सर्विसेज auditor नहीं दे सकता। इंडिपेंडेंस इशू भाई, वही audit भी वही कर रहा है, बुक्स भी वही लिख रहा है, audit भी वही कर रहा है, फाइनेंशियल कंट्रोल भी वही बना रहा है, audit भी वही कर रहा है, एक्चुअली की सर्विस भी वही दे रहा है, तो इंडिपेंडेंस इशू है भाई। खुद का करा हुआ काम तो खुद कोई मना तो ना करेगा कि मैंने गलत करा था, सीधी बात है ना। तो ये सर्विस देने के लिए मना कर दिया कि आप auditor हो तो ये सर्विसेज आप नहीं दोगे। कौन कौन सी नहीं देगा? A A I, I I M, R D A. Accounting की सर्विसेज वो नहीं देगा, उस क्लाइंट की अकाउंटिंग नहीं करेगा। एक्चुरियल सर्विसेज उसको नहीं देगा, उस क्लाइंट की इंटरनल audit भी नहीं करेगा, अकाउंटिंग नहीं करेगा, एक्चुरियल सर्विस नहीं करेगा, इंटरनल audit नहीं करेगा, इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी भी नहीं करेगा, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग भी नहीं करेगा, मैनेजमेंट सर्विसेज भी नहीं देगा, आउटसोर्स भी, rendering outsource of financial services भी नहीं देगा, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन सिस्टम भी नहीं बनाएगा, और ए मतलब एनी अदर प्रिस्क्राइब, जो कोई और दूसरी सर्विस प्रिस्क्राइब करी अगर बाद में कंपनीज एक्ट ने, ठीक है। तो I I I M R D A normal logic है, ये ये सर्विसेज नहीं देगा वरना इंडिपेंडेंस इशू आ जाएगा। अब auditor to attend general meeting, भाई ध्यान रखना, सबसे पहले जनरल मीटिंग अटेंड करना उसकी राइट है auditor, चाहे कोई भी जनरल मीटिंग हो, कोई भी कंपनी में कोई भी जनरल मीटिंग हो रही हो, तो हर जनरल मीटिंग का नोटिस जो मेंबर को जा रहा है, हर जनरल मीटिंग का, चाहे auditor के रिलेटेड हो या नहीं हो, वो सारे के सारे जनरल मीटिंग के नोटिस आपको auditor को भेजने पड़ेंगे, आपको auditor को भेजने पड़ेंगे। फर्दर ये उसका राइट है नोटिस लेने का, फर्दर उसकी ड्यूटी भी बनती है या तो वो खुद या फिर ऑथोराइज पर्सन, उसका ऑथोराइज पर्सन अटेंड करे वहां पे जनरल मीटिंग को जाके, उसकी राइट तो है अटेंड करने का, फर्दर ड्यूटी भी है, स्किप नहीं कर सकता वो, उसको अटेंड करना पड़ेगा, ये ड्यूटी भी है उसकी, ठीक है। अर्ली से एंड एग्जेम्प्ट कराओ कंपनी ने, कंपनी ने मना कर दिया, ठीक है आपकी इच्छा हो तो।
All notices forwarded to auditor, all मतलब ऑल, ऑल मतलब ऑल, सारे के सारे नोटिस जो जनरल मीटिंग के होंगे, अनलेस एग्जेम्प्टेड बाय कंपनी, या तो खुद अब हो जाएगा या फिर ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव जाएगा। फर्दर उसको राइट टू हर्ड है business which is concern with him auditor, वहां पे जाके राइट टू हर्ड मिलता है उसको सुनने का, ठीक है, बोलने का नहीं बोल रहा उसको, राइट टू हर्ड, वो सुन सकता है कोई भी काम हो रहा हो। ये नहीं कि auditor को दो मिनट रूम से बाहर भेज दे कि auditor तुम बाहर जाओ, पांच मिनट हमको बात करनी है, कुछ जनरल इंपॉर्टेंट बिजनेस हमारे बात चल रही है, वो नहीं भाई, auditor है, सारी बात सुनेगा वो तुमको, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिखा है, यहाँ पे duty as well as right है auditor का, ठीक है। चलो, removal and resignation of auditor, removal and resignation of auditor, या तो auditor रिजाइन कर रहा है या फिर रिमूव हो रहा है, तो उसकी क्या प्रोसेस है, क्या क्या चीजें करनी है। अगर auditor रिजाइन हो रहा है, और auditor रिजाइन हो रहा है मतलब रिजाइन रेजिग्नेशन दे रहा है, एडीटी वन याद है, एडीटी वन अपॉइंटमेंट के बाद फाइल करा था अपन ने, पंद्रह दिन के अंदर अंदर कंपनी ने फाइल करा था। अगर auditor रिजाइन दे रहा है तो एडीटी वन तो अपॉइंटमेंट के टाइम था, एडीटी थ्री रेजिग्नेशन के टाइम है, एडीटी थ्री रेजिग्नेशन के टाइम है, एडीटी वन पंद्रह दिन के अंदर कंपनी को फाइल करना होता था आरओसी और auditor को, एडीटी थ्री तीस दिन के अंदर, थ्री और तीस, यहाँ पे याद कर लो ना, तीन और तीस, तीन और तीस, तीन और तीस। अगर कोई auditor छोड़ के जा रहा है तो भाई उसको कंपनी को और आरओसी को बताना तो पड़ेगा ना कि मैं छोड़ के जा रहा हूं। ऐसा तो है ना मुंह उठा के कभी एक बिस्तर बांध के आ गया कि कल से आ ही नहीं रहा, ढूंढ रहा है बंदा कि audit auditor audit करने क्यों नहीं आया, क्यों नहीं आया। इंटीमेट तो करना पड़ेगा, आरओसी को भी बताना पड़ेगा, कंपनी को भी बताना पड़ेगा। तो within thirty days of resignation company को भी बताओ, आरओसी को भी बताओ। और अगर गवर्नमेंट कंपनी है तो मैंने कहा था सीएनडीजी तो हर जगह माथे पड़ जाती है अपने, गवर्नमेंट कंपनी है तो सीएनडीजी को भी बताना पड़ेगा। Indicate the reason and other fact relating to resignation, ठीक है। तो रिजाइन कर रहा है, तीस दिन के अंदर अंदर एडीटी थ्री फाइल करना पड़ेगा, company as well as ROC, government company है तो सीएनडीजी को भी बताना पड़ेगा। ये पेनल्टी बड़ी इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू वगैरह के पर्पज से भी, कैसीनो के पर्पज से भी। अगर उसने ऐसा नहीं करा, तीस दिन के अंदर auditor ने नहीं बताया, तो उस पर फाइन लगा देंगे हम। कितना पैसा लेंगे, पचास हजार रुपए ले लेंगे, पचास हजार रुपए उससे ले लेंगे अपन, पचास हजार का फाइन लगा देंगे, पर मैक्सिमम audit फीस जितना ही फाइन लगाएंगे, पर मैक्सिमम audit फीस जितना ही फाइन लगाएंगे, मैक्सिमम audit फीस जितना ही फाइन लगाएंगे। पता चला बंदे की audit फीस वहां से पांच हजार आ रही है, आप पचास हजार का फाइन लगा रहे हो उस पर, तो ये अनरीजनेबल फाइन हो जाएगा, ठीक है। पचास हजार फाइन लगा देंगे अपन उस पर, पर मैक्सिमम audit फीस जितना ही फाइन लगाएंगे, तो विच एवर इज लोअर, पचास हजार audit fees whichever is lower. But अगर कंटिन्यू फेलर है, कंटिन्यू फेल हो रहा है, वो अगले दिन भी नहीं आया, उसके अगले दिन भी नहीं आया, बता ही नहीं रहा, उसके अगले दिन भी नहीं आया, उसके अगले दिन भी नहीं आया, फाइल ही नहीं करा तीस दिन तक, लगातार कंटिन्यू फेलियर होता जा रहा है, होता जा रहा है, तो फिर अपन पांच सौ रुपए पर डे पे उसका फाइन लगाएंगे। कितना, पांच सौ रुपए पर डे पे अपन उसका फाइन लगाएंगे, मैक्सिमम दो लाख, मैक्सिमम दो लाख। यहाँ पे कितना था, पचास हजार और audit फीस कंटिन्यूस फेलियर के अंदर पांच सौ रुपए पर डे, पांच सौ रुपए पर डे लेंगे, पर मैक्सिमम दो लाख तक रिस्ट्रिक्ट कर देंगे, वरना तो ऐसा करते करते करोड़ों में पहुंच जाएगा, audit डूब जाएगा, सीए भी डूब जाएगा, आईसीए खत्म हो जाएगी, ठीक है। चलो ये हो गया, ये हो गया रेजिग्नेशन का केस। अब रिमूवल तीन केसेस के अंदर, removal before expiry of term और नॉन रीअपॉइंटमेंट बिफोर फाइव और टेन ईयर, और एक removal by fraud, removal by tribunal, sorry tribunal, तीन केस के रिमूवल है। अगर अपन एक्सपायरी ऑफ टर्म के पहले ही उसको रिमूव कर रहे हैं, ठीक है, एक्सपायरी ऑफ टर्म के पहले ही अगर अपन उसको रिमूव कर रहे हैं तो अपन को स्पेशल नोटिस देना पड़ेगा, स्पेशल रिजोल्यूशन भी पास करना पड़ेगा, स्पेशल रिजोल्यूशन देना पड़ेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल भी लेनी पड़ेगी, special resolution plus central government, ये दो चीजें आप ध्यान रखो, special resolution plus central government, special resolution plus central government, दो तरह की अप्रूवल लेनी है। स्पेशल रिजोल्यूशन, स्पेशल रिजोल्यूशन मतलब मेंबर्स की अप्रूवल लेनी है प्लस सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल लेनी है। आप भाई auditor को निकाल रहे हो, कोई छोटी चीज नहीं कर रहे हो, आप auditor को निकाल रहे हो, auditor को निकाल रहे हो तो भाई आपको स्पेशल रिजोल्यूशन तो देना ही पड़ेगा और सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल भी लेनी पड़ेगी। भाई उसका टर्म ही अभी तक खत्म नहीं हुआ, आप उसको पहले निकाल रहे हो तो जोल झपाटा है ना, तो बहुत बड़ा बात हो गई, ये बहुत बड़ी बात होती है, इसलिए आपको स्पेशल रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। फर्दर सेंट्रल गवर्नमेंट से भी अपॉर्चुनिटी, सेंट्रल गवर्नमेंट से भी अप्रूवल लेनी पड़ेगी। फर्दर auditor को निकाल रहे हो तो आप उसको जाके पहले पूछना पड़ेगा, उसको reasonable opportunity to being heard देनी पड़ेगी। हो सकता है आप उस पर झूठे इंजाम निकाल के दे आ रहे हो या उसके ऊपर कोई आप उसको निकाल रहे हो तो उसको एक बार अपॉर्चुनिटी तो दो कुछ पूछने की, बोलने की, तो उसको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देनी पड़ेगी अपन को कि अब वो जाए, उसको बुलाओ, उसको दो कि आप कुछ बताना चाहते हो बताओ, आप अपनी सफाई में कुछ कहना चाहते हो तो करो, अपॉर्चुनिटी बीइंग हर्ड देनी पड़ेगी। ये तीन कीवर्ड याद रख लेना, special resolution central government, special resolution central government, opportunity of being heard, ठीक है। तो अब ये प्रोसेस कैसा होगा, प्रोसेस एमसीक्यू के अंदर इंपॉर्टेंट है, बाकी इतना रट्टा तो चलो मार ही लेना, एमसीक्यू में पूछ सकते हैं यार ये वाला डेज। अब आपको कैसे रिमूव करना है, सबसे पहले तो बोर्ड ने डिसाइड करा कि इसको रिमूव करना है, तो मैंने कहा था कि सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल तो लेनी पड़ेगी ना, तो अगर बोर्ड ने डिसाइड करा, बोर्ड ने सबसे पहले बोर्ड रिजोल्यूशन पास कर दिया कि इसको निकालना है, तो 30 दिन के अंदर अंदर रिजोल्यूशन पास होने के 30 दिन के अंदर अंदर आप सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल ले लो, आप सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल ले लो कि भाई हमने रिजोल्यूशन पास कर दिया है, बोर्ड रिजोल्यूशन इसको निकालने का, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दिया उसको, सेंट्रल गवर्नमेंट ने जैसे ही अप्रूव कर दिया तो 60 दिन के अंदर अंदर, 60 दिन के अंदर अंदर सीजी ने अप्रूव करा, उसके 60 दिन के अंदर अंदर आप उसको स्पेशल रिजोल्यूशन पास करके असली में बाहर निकाल दो। सबसे पहले बोर्ड का रिजोल्यूशन, फिर सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल, फिर स्पेशल रिजोल्यूशन, मतलब फाइनल मेंबर का अप्रूवल, मेंबर ही तो निकालेंगे उसको फाइनली एंड में बाहर। बोर्ड ने डिसाइड करा निकालना है, फिर सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन भी ले ली, फिर उसको जाके मेंबर को बता दिया भाई हमने सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन भी ले ली, अब तुम निकाल दो उसको फाइनली। कितनी टाइम लिमिट चल रही है इसकी, तीस और साठ दिन की, तीस और साठ दिन के अंदर बोर्ड रिजोल्यूशन के तीस दिन के अंदर अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल लेनी है और फिर सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल आने के साठ दिन के अंदर अंदर उसको स्पेशल रिजोल्यूशन देके बाहर भी निकालना है, ठीक है। चलो ये हो गया। फिर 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 हम्म non reappointment before five ten years of term, उसको रीअपॉइंट नहीं कर रहे अपन, है ना, रीअपॉइंट नहीं कर रहे, वो रीअपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल है बंदा, वो रीअपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल है बंदा, अपन उसको रीअपॉइंट नहीं कर रहे। क्यों भाई ऐसा क्यों, क्यों ऐसा क्यों? तो अब अगर आप ऐसा कुछ कांड कर रहे हो तो आपको स्पेशल नोटिस देना पड़ेगा, स्पेशल रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। वही सेम केस यार, स्पेशल रिजोल्यूशन इधर भी देना पड़ेगा, इधर भी देना पड़ेगा। भाई इधर सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल नहीं चाहिए, इधर तो अपन निकाल रहे हैं उसको, रिमूव कर रहे हैं, इधर नॉन रीअपॉइंट कर रहे हैं, मतलब रीअपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल था पर उसको अपन अपॉइंट नहीं कर रहे, यहाँ पे अपन उसको टर्म के बीच में निकाल रहे हैं। दोनों में फर्क समझ में आ गया? यहाँ पे अपन टर्म के बीच में निकाल रहे हैं, यहाँ पे टर्म तो पूरा हो गया पर वो रीअपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल था पर अपन उसको रीअपॉइंट नहीं कर रहे, तो स्पेशल रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। स्पेशल रिजोल्यूशन में क्या बोलेंगे अपन, कि हम इसको या तो रीअपॉइंट नहीं कर रहे हैं या फिर किसी दूसरे बंदे को अपॉइंट कर रहे हैं, या तो इसको अपॉइंट नहीं कर रहे हैं, दोनों में से कुछ भी बोल दो ना, और या तो इसको अपॉइंट नहीं कर रहे, एक्स वाई जेड को हम अपॉइंट नहीं कर रहे, या फिर एबीसी को हम अपॉइंट कर रहे हैं, दोनों का मतलब सेम ही निकलेगा, ठीक है। Notice also required to be sent to auditor, notice auditor को भी भेजना पड़ेगा अपन को। ये जो स्पेशल रिजोल्यूशन जब पास करते थे स्पेशल नोटिस भेजना पड़ता है, कंपनीज एक्ट के अंदर अपन आईपीसीसी में पढ़ा है, वो मैं वापस नहीं पढ़ाऊंगा। तो जो स्पेशल नोटिस होता है वो स्पेशल नोटिस अपन को सारे मेंबर को भेजना पड़ता है स्पेशल रिजोल्यूशन की वोटिंग के साथ साथ कि ये हमारा मुद्दा है, स्पेशल नोटिस हम इस चीज का है। तो वो जो स्पेशल नोटिस है वो auditor को भी भेजना पड़ेगा, वो auditor, auditor को भी भेजना पड़ेगा वो स्पेशल नोटिस कि हम आपको रिमूव कर रहे हैं, वो auditor को भी भेजना पड़ेगा। फिर auditor की इच्छा हो तो वो एक रीजनेबल लेंथ का रिप्रेजेंटेशन भी भेज सकता है हर मेंबर को, मतलब वो तो कंपनी को दे देगा, वो अपनी सफाई में भी तो कुछ कहेगा कि मेरे को यार अपॉइंट कर लो, क्यों नहीं कर रहे, या कुछ जो भी सफाई उसको देनी होगी, तो वो भी अपनी रिप्रेजेंटेशन देगा, वो रिप्रेजेंटेशन कंपनी को दे देगा और वो कंपनी सबको जिन जिन को स्पेशल नोटिस भेजा उन सबको वो रिप्रेजेंटेशन सर्क्यूलेट करेगी, उन सबको रिप्रेजेंटेशन सर्क्यूलेट करेगी। फर्दर वो जो रिप्रेजेंटेशन है वो एजीएम में पढ़ी भी जाएगी। वो जो रिप्रेजेंटेशन auditor बोलेगा ना कि मेरे को क्यों अपॉइंट नहीं कर रहे या ये ये सफाई में कुछ देगा, तो रिप्रेजेंटेशन सारे मेंबर को भेजेंगे भी जिन जिनको स्पेशल नोटिस भेजा। फर्दर वो रिप्रेजेंटेशन एजीएम जब होगी तो उसको रीड भी करी जाएगी, ठीक है, कि auditor ने ये ये बोला है उसकी पक्ष में, उसके फेवर के अंदर, ठीक है। अग, पर अगर auditor चाहे, मतलब पर ट्रिब्यूनल से परमिशन मिल जाए कि उनको लगता है कि ट्रिब्यूनल को किसने कंप्लेन करके auditor तो यहाँ पे एजीएम में आके कुछ चूचा करेगा, झूठ झूठ बातें बोलेगा, या फिर ये पब्लिक इंटरेस्ट में नहीं है, तो ट्रिब्यूनल चाहे तो ऑर्डर दे देगा कि अगर ऐसी कोई बात है तो वो मना कर देगा कि उसको ना तो ये रिप्रेजेंटेशन सेंड करने की जरूरत है, ना ये रिप्रेजेंटेशन पढ़ने की जरूरत है, ठीक है, ट्रिब्यूनल जाके मना कर देगा। ये भी हो गया। अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना इसको, एक तो ये वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट था और एक ये वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे याद कर लेना, ये याद ही करना है। 140 सबसेक्शन 5 याद ही कर लो इसको। 140 सबसेक्शन 5 ट्रिब्यूनल रिमूव कर रहा है auditor को कोई फ्रॉड का लोचा है इसलिए, ट्रिब्यूनल रिमूव कर रहा है auditor को कोई फ्रॉड का लोचा है इसलिए, ट्रिब्यूनल रिमूव कर रहा है auditor को कोई फ्रॉड का लोचा है इसलिए, ट्रिब्यूनल रिमूव कर रहा है कोई फ्रॉड का लोचा है इसलिए। भाई साहब ट्रिब्यूनल चाहे, ट्रिब्यूनल चाहे तो सुमोटो खुद से, या फिर किसी बंदे ने एप्लीकेशन दी हो, सेंट्रल गवर्नमेंट ने एप्लीकेशन दी हो या किसी अदर पर्सन ने एप्लीकेशन दी है कि भाई वो बोल रहा है कि auditor किसी फ्रॉडुलेंट एक्ट के अंदर इन्वॉल्व है, auditor किसी फ्रॉडुलेंट एक्ट के अंदर इन्वॉल्व है, उसको बाहर निकालो, तो ट्रिब्यूनल ऑर्डर दे सकता है, उसको रिमूव कर सकता है कि भाई निकालो, अगर auditor फ्रॉड में इन्वॉल्व है तो उसको बाहर निकालो, यहां से उठा के फेंक दो। कब कब? सुमोटो, ट्रिब्यूनल खुद भी सुमोटो या फिर एप्लीकेशन बाय, और application by any concern person और सीजी, या तो सीजी ने दी या फिर किसी दूसरे कंसर्न पर्सन ने दी, और वो सेटिस्फाई हो जाए ट्रिब्यूनल कि auditor ऑफ ए कंपनी ने कोई फ्रॉडुलेंट मैनर ने एक्ट करा है, तो डायरेक्ट कर सकता है कंपनी को कि चेंज करो आपका auditor, डायरेक्ट कर सकता है चेंज करो आपका auditor, वो मना कर देगा, ट्रिब्यूनल बोल देगा कंपनी को चेंज करो आपका auditor. और अगर वो एप्लीकेशन सीजी से आई है, मैंने बोला ना एप्लीकेशन या तो सीजी दे सकता है और कोई पर्सन, अगर सीजी से आई है तो जल्दी जल्दी काम करना पड़ेगा, भाई सेंट्रल गवर्नमेंट बोल रहा है तो ट्रिब्यूनल को भी इज्जत रखनी पड़ेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला कि बड़ा मुद्दा होगा, इज्जत रखनी पड़ेगी, तो पंद्रह दिन के अंदर अंदर ही उसको ऑर्डर पास करना पड़ेगा उसको रिमूव करने का, ट्रिब्यूनल को पंद्रह दिन के अंदर अंदर रिमूव करने का ऑर्डर पास करना पड़ेगा auditor को। अगर अगर वो सेटिस्फाई हो जाए तो, ऐसा नहीं कि जबरदस्ती रिमूव कर दे, इफ इट सेटिस्फाई, यहाँ पे ये वर्ड हाईलाइट करना है, ट्रिब्यूनल सेटिस्फाई, पंद्रह दिन के अंदर अंदर ही मतलब एक्शन लेना पड़ेगा, पंद्रह दिन के अंदर सेटिस्फाई भी हो गया, अगर सेटिस्फाई हो गया तो उसको रिमूव कर दो। Make an auditor auditor audit not to function as auditor, कोई auditor पंद्रह दिन के अंदर अंदर रिमूव कर देना अगर वो सेटिस्फाई हो जाए, सीजी ने अगर एप्लीकेशन दी है तो, ठीक है। फिर अगर जो बंदा यहाँ से निकाला है, जिस auditor को यहाँ से निकाला है, वो not eligible for a five year of any company, पांच साल तक किसी भी कंपनी का auditor नहीं बन सकता, किसी भी कंपनी का auditor नहीं बन सकता। उस पर cooling period लग गया, cooling period उसी कंपनी के लिए नहीं, cooling period सारी कंपनियों के लिए एक साथ लग गया cooling period, क्या वो पांच साल तक किसी भी दूसरी कंपनी में audit नहीं कर सकता, सेम कंपनी एज वेल दूसरी कंपनी में audit नहीं कर सकता, वो auditor नहीं बन सकता। एज वेल एज उस पर सेक्शन 147, 447, सेक्शन 447 की भी उस पर प्रोसीडिंग होगी, सेक्शन 447 की भी प्रोसीडिंग होगी, याद रखना दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सर क्या क्या होगा उसके ऊपर, पांच साल तक का cooling period लग गया, जिंदगी भर पांच साल का सब कंपनी के कहीं भी audit नहीं कर पाएगा। फर्दर 447 की प्रोसीडिंग भी होगी, 447 की प्रोसीडिंग भी होगी, 447 की प्रोसीडिंग भी होगी, ठीक है। ये not in case of firm liability जो होगी फर्म के केस के अंदर फर्म की भी होगी और सारे पार्टनर की भी होगी, ठीक है। चलो, डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ auditor सेक्शन 141 सबसेक्शन 3, याद कर लो सेक्शन 141 सबसेक्शन 3। सेक्शन 139 था अपॉइंटमेंट का, 140 था रिमूवल का, 141 है डिस्क्वालिफिकेशन, 139 अपॉइंटमेंट, 140 removal, 141 disqualification, eligibility and disqualification दोनों आता है इसके अंदर। तो 141 सबसेक्शन 3 डिस्क्वालिफिकेशन ये बोलता है कि बिलो जो मेंशन करे यहाँ पे वो auditor बनने के केपेबल नहीं है, वो auditor नहीं बन पाएंगे भाई, वो डिस्क्वालीफाई auditor बनने के लिए। कौन कौन है डिस्क्वालीफाई auditor बनने के लिए, अब मैं याद कराता हूं। अ बॉडी कॉर्पोरेट, यहाँ पे क्या है अ, ये ए को याद करना, अ इसको क्या पढ़ना है, अ, अ बॉडी कॉर्पोरेट, लिखो यहाँ पे, एक काम करो तुम लिख लो, जो मैं अभी बोल रहा हूँ ना वो कहीं पे लिखो उसको, मैं याद एक ही बार कराऊंगा, बार बार नहीं कराऊंगा अभी इसमें। अ बॉडी कॉर्पोरेट, बी से क्या होगा, बी से बदमाश एम्प्लॉय, बी से क्या होगा, बदमाश एम्प्लॉय। फर्दर एक चीज पहले क्लियर कर दूं मैं, बिना फालतू ऐसे अच्छा नहीं लगता और सही भी है। ये जो ट्रिक है जो मैं इसको याद करने की दे रहा हूँ वो नीरज अरोड़ा सर की है, ठीक है ना, ये नीरज अरोड़ा सर की है ये ट्रिक, मैंने एक फ्रेंड ने बताई थी मुझे, एक फ्रेंड ने, और मुझे ट्रिक अच्छी लगी थी नीरज अरोड़ा सर को, so thank you very much Neeraj Arora sir, उनकी ट्रिक है ये, मेरी बनाई हुई ये वाली ट्रिक मेरी खुद की बनाई हुई नहीं है, जनरली मेरे बनाई हुई होती है ठीक है, पर जो दूसरों की है वो ऑफकोर्स दूसरों की क्रेडिट क्यों लेना, ठीक है। तो अ यहाँ पे क्या है, a body corporate, a body corporate, B से क्या है, बदमाश एम्प्लॉय, बी से बदमाश एम्प्लॉय, याद ऐसे ही होगा, ये ऐसे ही करना, मुझे भी अच्छी लगी ये ट्रिक। अ बॉडी कॉर्पोरेट, बी से बदमाश एम्प्लॉय, बी से बदमाश एम्प्लॉय, सी से connection with employee, connection with employee, C से क्या है, कनेक्शन विथ एम्प्लॉय। मैं बताता हूं अंदर क्या लिखा है वो सब, तो एक बार ये लिख लो। सी से कनेक्शन विथ एम्प्लॉय, डी से डिवाइडेड इनटू, डी से डिवाइडेड इनटू, ये डिवाइडेड इनटू इतने सारे डिवाइड हो रहे हैं ना, ये डिवाइडेड इनटू। ई से एवरी बिजनेस रिलेशनशिप, ई से क्या होगा, एवरी बिजनेस रिलेशनशिप, ई से एवरी बिजनेस रिलेशनशिप, एफ से for relative, F से फैमिली रिलेटिव, सॉरी एफ से फैमिली, एफ से फैमिली, एफ से फैमिली। जी से get twenty audit, get twenty audit, get twenty audit. H से हरामी auditor, एच से हरामी auditor, ये लिख लेना भाई, हरामी auditor. आई से आईनी अदर सर्विस, आई को कैसे याद करना है, आईनी अदर सर्विस, आई से आईनी other services, आईनी other services, आईनी other services, आईनी अदर सर्विसेज, ठीक है। तो अब कौन कौन डिस्क्वालीफाई है? अब बॉडी कॉर्पोरेट, कोई भी बॉडी कॉर्पोरेट है like X Y Z private limited, X Y Z limited, auditor ने, सीए ने, चार्टेड अकाउंटेंट लोगों ने अपनी बॉडी कॉर्पोरेट खोल ली, कोई कोई भी बॉडी कॉर्पोरेट खोल ली, प्राइवेट लिमिटेड, लिमिटेड, ऐसी कुछ भी बॉडी कॉर्पोरेट खोल ली, तो बॉडी कॉर्पोरेट कभी auditor अपॉइंट नहीं हो सकती। या तो सीए खुद इंडिविजुअल होगा या फिर सीए की फर्म अपॉइंट होगी auditor, ठीक है। तो बॉडी कॉर्पोरेट कभी भी auditor अपॉइंट नहीं हो सकती। एक्सेप्शन एलएलपी, एलएलपी बॉडी कॉर्पोरेट की डेफिनेशन में आती है, पर एलएलपी है अगर किसी सीए फर्म की कोई एलएलपी खोल रखी है सीए ने मिला के, तो एलएलपी अपॉइंट हो सकती है auditor, ठीक है, एलएलपी अपॉइंट हो सकती है। बी से बदमाश एम्प्लॉय, बी से क्या बोला मैंने, बदमाश एम्प्लॉय। अगर auditor खुद, auditor खुद ऑफिसर है, डायरेक्टर है, मैनेजर है, केएमपी है या एम्प्लॉय है कंपनी का, मैं खुद एम्प्लॉय हूं कंपनी का और मैं खुद उसकी audit करने जा रहा हूं, मैं कंपनी का डायरेक्टर हूं, मैं खुद उसकी कंपनी की audit करने जा रहा हूं, नहीं ना भाई, मैं एम्प्लॉय या डायरेक्टर हूं कंपनी का तो मैं audit थोड़ी नहीं कर पाऊंगा उसकी, नहीं कर पाऊंगा, सीधी बात है, तो मैं audit नहीं कर पाऊंगा, मैं डिस्क्वालीफाई हूं। एक ये नोट ध्यान से पढ़ना, ये मैंने अलग से नोट डाला है, मेरा लिखा हुआ है कि जो डायरेक्टर ऑफ होल्डिंग कंपनी है वो डिस्क्वालीफाई नहीं है सब्सिडरी के लिए। यहाँ पे क्या लिखा है, डायरेक्टर ऑफ खुद की कंपनी ना, डायरेक्टर ऑफ खुद की कंपनी, मैं मेरी कंपनी में डायरेक्टर हूं, एक्स होल्डिंग कंपनी और ये सब्सिडरी कंपनी, मैं यहाँ का डायरेक्टर हूं, मैं यहाँ का डायरेक्टर हूं, तो मैं यहाँ का डायरेक्टर हूं तो मैं होल्डिंग की audit नहीं कर सकता, पर सब्सिडरी की तो कर सकता हूं ना, सब्सिडरी की तो कर सकता हूं ना, कंपनी के अकॉर्डिंग मैं डिस्क्वालीफाई नहीं हूं। बट जो प्रोफेशनल एथिक्स है अपना, उसके अंदर मना कर दिया उन्होंने कि नहीं भाई, तुम डायरेक्टर अगर होल्डिंग के हो तो सब्सिडरी की audit भी नहीं कर सकते। कंपनी एक तो रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहा, पर प्रोफेशनल एथिक्स ने अपन को रिस्ट्रिक्ट कर दिया कि तुम इसकी audit भी नहीं कर सकते, तो ये चीज तुम ध्यान रख लेना, ठीक है। ये हो गया अ बॉडी कॉर्पोरेट, बी बदमाश एम्प्लॉय, अ बॉडी कॉर्पोरेट, बी बदमाश employee, C connection with employee, connection with employee. मैं auditor, auditor मतलब जो नहीं बनूंगा अभी auditor, जो पर्सन पार्टनर या फिर एम्प्लॉय है, पार्टनर या फिर एम्प्लॉय है, officer of employ of partner या फिर एम्प्लॉय है ऑफ ऑफिसर और employ of a company, company का कोई ऑफिसर और एम्प्लॉय है, मैं उसका पार्टनर या एम्प्लॉय हूं। कंपनी का कोई ऑफिसर और एम्प्लॉय है, कंपनी का ऑफिसर और एम्प्लॉय का मैं पार्टनर या एम्प्लॉय हूं। A person who is partner और एम्प्लॉय ऑफ ऑफिसर और एम्प्लॉय ऑफ कंपनी, ठीक है। कोई कंपनी का एम्प्लॉय या फिर एम्प्लॉय या फिर ऑफिसर है, मैं उसका पार्टनर या एम्प्लॉय हूं, तो भी मैं नहीं बन सकता। अब ये यहाँ पे ये चीज काम की है, ये बहुत ज्यादा है। डी से यहाँ पे मैंने लिखा डिवाइडेड इनटू अ बॉडी कॉर्पोरेट, बी बदमाश एम्प्लॉय, सी कनेक्शन विद फर्म, यहाँ पे डी से divided into, divided into security, indebtedness and guarantee, divided into security, indebtedness, guarantee. अगर मैं एज एन auditor मैं कुछ भी, या तो मैं खुद मैं खुद या मेरा रिलेटिव या मेरा पार्टनर, मैं खुद मेरा रिलेटिव या पार्टनर, मैं खुद मेरा रिलेटिव या पार्टनर, मैं खुद मेरा रिलेटिव या पार्टनर कोई भी सिक्योरिटी होल्ड करता है कंपनी की तो मैं डिस्क्वालीफाई हूं। कोई भी जीरो रुपए की, मैं कितने की जीरो रुपए की होल्डिंग कर सकता हूं ओनली सिक्योरिटी, तो मैं डिस्क्वालीफाई हूं। अगर मैंने कंपनी से लोन ले रखा है पांच लाख से ज्यादा, कंपनी से लोन ले रखा है मैंने पांच लाख से ज्यादा, कंपनी का यहाँ पे मतलब है कंपनी उसकी सब्सिडरी होल्डिंग सब्सिडरी या फिर उसकी सब्सिडी, ठीक है। तो ये कंपनी का मतलब यहाँ पे ये है, मैंने या तो उसकी सिक्योरिटी हेल्ड कर रखी है या फिर मैंने कंपनी से पांच लाख से ज्यादा लोन लेकर, भाई मैंने अगर उससे लोन लेकर आया तो मैं दबावा हूं, तो मेरे को उससे अच्छी रिपोर्ट ही इशू करनी पड़ेगी, मैं उसकी गलतियां नहीं निकाल सकता, भाई उसने मुझे लोन दे रखा है, ठीक है। तो मैं इनडेप्टेड हूं, या तो मैंने सिक्योरिटी उसकी ले रखी है या मैं इनडेप्टेड हूं, मैंने उससे पांच लाख से ज्यादा का लोन ले रखा है, या मैंने कोई गारंटी दे रखी है कंपनी के बिहाफ में एक लाख से ज्यादा, सिक्योरिटी जीरो रुपए की, सिक्योरिटी जीरो रुपए की, लोन पांच लाख से ज्यादा, लोन पांच लाख से ज्यादा, सिक्योरिटी एक लाख से ज्यादा, सिक्योरिटी जीरो रुपए की, इंडेप्टनेस बोरोइंग पांच लाख से ज्यादा, गारंटी एक लाख से ज्यादा, अगर ये दे रखा है तो मैं डिस्क्वालीफाई हूं। बट इसके अंदर एक्सेप्शन दे रखा है, सिक्योरिटी ऐसी तो जीरो रुपए की होल्ड कर सकते हैं, जीरो रुपए की ही होल्ड कर सकते हैं, बट यहाँ पे क्या है, रिलेटिव पार्टनर एम्प्लॉय है ना, तो रिलेटिव को छूट दे दी, रिलेटिव को छूट दे दी कि रिलेटिव, भाई रिलेटिव तुम एक लाख फेस वैल्यू तक तुम सिक्योरिटी होल्ड कर सकते हो, एक लाख फेस वैल्यू तक तुम कंपनी की सिक्योरिटी होल्ड कर सकते हो, एक लाख फेस वैल्यू तक रिलेटिव होल्ड कर सकते हैं, auditor या auditor का पार्टनर होल्ड नहीं कर सकता। कौन होल्ड कर सकते हैं? रिलेटिव ओनली। वापस ध्यान रखना भाई, रिलेटिव ही होल्ड कर सकते हैं एक लाख फेस वैल्यू तक, एक लाख फेस वैल्यू तक, मार्केट वैल्यू नहीं। क्वेश्चन यहाँ पे खूब उलझ जाएगा, एक लाख फेस वैल्यू है या मार्केट वैल्यू, भाई एक लाख फेस वैल्यू तक, मार्केट वैल्यू में नहीं। फर्दर ओनली रिलेटिव ही कर सकते हैं, उसका पार्टनर या वो खुद नहीं। रिलेटिव क्यों कर सकते हैं भाई? रिलेटिव होते हैं जलने वाले, उंगलियां करने वाले। तुमने हुए, तुम किसी कंपनी के auditor बन गए, बड़ी कंपनी के रिलेटिव को आया गुस्सा, उनकी जल गई, उन्होंने लिया एक शेयर ले लिया दस रुपए का, दस रुपए फेस वैल्यू का एक शेयर ले लिया, फिर बोलेगा ले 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 तू तो डिस्क्वालीफाई हो गया, अब तू इसकी audit नहीं कर पाएगा, जल के राख हो चुका था क्योंकि वो, तो ये तो गलत हो गया। तो इसलिए एक लाख फेस वैल्यू रखी, एक लाख फेस वैल्यू रखी, एक लाख फेस वैल्यू मतलब जनरल कंपनी की मार्केट वैल्यू हो जाएगी बीस पच्चीस करोड़, बीस लाख तीस लाख हो जाती है, तो यहाँ पे फेस वैल्यू इसलिए रखा, ठीक है। And then if company hold security of a company, हाँ फर्दर अगर एक लाख से ज्यादा, रिलेटिव की बात ही हो रही है यहाँ पे, ओनली रिलेटिव, बाकी लोग नहीं, एक लाख से ज्यादा अगर उसने होल्ड कर रखी है रिलेटिव ने, तो साठ दिन के अंदर अंदर अगर वो सिक्योरिटीज बेच देता है उस कंपनी की, मतलब अप टू एक लाख तक लिया आता है तो भी चलेगा, तो भी डिस्क्वालीफाई नहीं है, वो रेटिफाई हो जाएगा। एक लाख तक होल्ड कर सकता है फेस वैल्यू तक रिलेटिव, पर अगर एक लाख से ज्यादा की होल्ड करके तो audit अपॉइंटमेंट के साठ दिन के अंदर अंदर उन एक लाख के तक की सिक्योरिटी, उसके ऊपर की सिक्योरिटी बेच दे। अगर बेच दी तो साठ दिन के अंदर अंदर तो भी अपॉइंटमेंट वैलिड होगा, तो भी वो क्वालिफाई रहेगा, डिस्क्वालीफाई नहीं होगा। अब ये चीज यहाँ पे ओनली रिलेटिव रहेगा, यहाँ पे फेस वैल्यू देखेंगे, यहाँ पे कंपनी देखेंगे, कंपनी कंपनी मतलब खुद की कंपनी, यहाँ पे कंपनी मतलब खुद की कंपनी, मतलब आप जो रिलेटिव भी होल्ड कर सकता है 1 लाख की सिक्योरिटी, वो केवल खुद की कंपनी में ही होल्ड कर सकता है। मतलब जिस कंपनी की audit की बात चल रही है उस कंपनी की होल्डिंग, सब्सिडरी, एसोसिएट इनकी नहीं रख सकता, तो, तो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। किसकी 1 लाख तक कर सकता है होल्ड? ओनली उसी कंपनी की जिसकी audit की बात चल रही है। Grace period of 60 days only in case of relative, not other. Grace period जो 60 डेज का है वो रिलेटिव के केस में ही, अदर के केस में नहीं, डायरेक्ट डिस्क्वालीफाई। 1 लाख एप्लीकेबल, 1 लाख की जो है वो केवल कंपनी की केस में, ओनली जो इस कंपनी की audit की बात चल रही है, not subsidiary holding and other group companies, ठीक है। तो अगर 1 लाख अगर अपन ने रिलेटिव ने होल्ड कर रखा है, मतलब 50,000 भी अगर होल्ड कर रखा है, होल्डिंग जिस कंपनी की audit की बात चल रही है उसकी होल्डिंग का, तो डिस्क्वालीफाई है भाई, 1 लाख की लिमिट भी नहीं लगेगी तो, ठीक है, 60 दिन की लिमिट भी नहीं लगेगी, सबको डिस्क्वालीफाई फिर तो। फर्दर ई से every business relationship, every business relationship, E से every business relationship, a person जो डायरेक्टली इनडायरेक्टली बिजनेस रिलेशनशिप में है, चाहे कंपनी से, उसकी सब्सिडरी से, होल्डिंग से, एसोसिएट से, फेलो सब्सिडरी से, फॉर ए कमर्शियल पर्पस, वो डिस्क्राइब। मैं भाई कंपनी की audit भी करने जा रहा हूं, मैं उसके साथ धंधे की डीलिंग भी चलती है। लाइक अगर तुम देखो कि किसी कंपनी का पेपर इंडस्ट्री का बिजनेस है, वो पेपर, अ, मेरे से ही खरीदती है, मेरा भी पेपर इंडस्ट्री का बिजनेस है, वो मेरे से रॉ मटेरियल लेती है, तो हमारा तो बिजनेस ट्रांजेक्शन है, इंडिपेंडेंस इशू है। मैं क्यों चाहूंगा कि वो कंपनी बर्बाद हो, मेरा तो बिजनेस ट्रांजेक्शन बाद में बंद हो जाएगा, तो मेरा इंडिपेंडेंस इशू है, कॉमर्शियल ट्रांजेक्शन चल रहा है बिजनेस का, तो मेरा इंडिपेंडेंस इशू है, ठीक है। तो मैं नहीं चाहूंगा कंपनी का भी बंद हो, उस पर मैं डिस्क्वालीफाई रिमार्क ऐसा कुछ डालूं, तो मैं डिस्क्वालीफाई हूं भाई, मैं इंडिपेंडेंस इशू आ जाएगा मेरा। बट एक्सेप्शन, मेरा बिजनेस ट्रांजैक्शन है उसके साथ, पर ऑर्डिनरी कोर्स का बिजनेस ट्रांजैक्शन है आर्म्स लेंथ प्राइस पे। एक तो या तो प्रोफेशनल सर्विस दे रहा हूं मैं उसको, जो टैक्स audit वगैरह है तो चलेगा, तो, तो बिजनेस ट्रांजैक्शन नहीं कहलाएगा, तो मैं क्वालिफाई हूं। ऑर्डिनरी कोर्स के अंदर आर्म्स लेंथ प्राइस में, ऑर्डिनरी कोर्स मतलब भाई रिलायंस की audit कर रहा हूं मैं या आईटीसी की audit कर रहा हूं मैं, तो क्या उसकी 10 रुपए की सिगरेट लेके नहीं पी सकता क्या मैं? वैसे मैं नहीं पीता, नहीं पी सकता मैं, घर वाले मार देंगे तो नहीं पी सकता मैं, ठीक है। बट मतलब 10 रुपए की कोई चॉकलेट लेके या ऐसा कुछ भी मतलब चीज की audit कर रहा हूँ एफएमसीजी कंपनी की, तो मैं उसका कोई 10 रुपए का मार्केट से, दुकान से जाके मार्केट को कंज्यूम तो कर सकता हूँ, कोई चीज खरीद तो सकता हूँ मैं, तो वो तो ऑर्डिनरी कोर्स का बिजनेस हुआ ना, ऑर्डिनरी कोर्स का बिजनेस है वो। तो 10 रुपए की जाके मैंने पार्ले जी की चिप्स ले ली, पार्ले जी की audit कर रहा हूँ, तो 10 रुपए की चिप्स मैंने 10 रुपए में ली, आर्म्स लेंथ प्राइस लिए मैंने, कोई बल्क में नहीं लिया, ऐसा नहीं कि 1 लाख का मेरा बिजनेस का ट्रांजेक्शन कर लिया डिस्काउंट में बेचने के पर्पज से, कॉमर्शियल ट्रांजेक्शन नहीं करा, आर्म्स लेंथ प्राइस पे जो मार्केट प्राइस चल रही थी, आर्म्स लेंथ प्राइस में जो मार्केट प्राइस चल रही थी, उस प्राइस पे 10 रुपए की चिप्स में ऑर्डिनरी प्राइस में खरीद के आ गया ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में, ठीक है, ये चलेगा, आप डिस्क्वालीफाई नहीं हो गया। फर्दर एफ से फैमिली मेंबर, एफ से क्या हो गया, फैमिली मेंबर। कोई भी मेरा फैमिली मेंबर, फैमिली मेंबर मतलब रिलेटिव, कोई भी रिलेटिव वो डायरेक्टर या केएमपी है कंपनी का, तो मैं auditor नहीं बन सकता। ऊपर वाला एक पॉइंट ध्यान करो, ऊपर वाले पॉइंट के अंदर यहाँ पे मैं डायरेक्टर के एमपी था, बी पॉइंट के अंदर डायरेक्टर के एमपी में खुद था कंपनी का, बी पॉइंट के अंदर बदमाश एम्प्लॉय के अंदर मैं खुद एम्प्लॉय या डायरेक्टर था, एफ के अंदर रिलेटिव मेरा डायरेक्टर या केएमपी है, ठीक है, तो ये हो गया।
जी से गेट 20 audit. अगर मैं किसी के एम्प्लॉयमेंट के अंदर हूं, मैं, मैं एम्प्लॉयमेंट में एल्सवेयर हूं, तो मैं audit नहीं कर सकता भाई, मैं employed person, employed person, employed CA का भी audit नहीं कर सकता, वो auditor नहीं बन सकता, एम्प्लॉयड पर्सन सीओपी नहीं ले सकता क्योंकि जनरली, ठीक है। तो सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस होगा नहीं तो audit कैसे करूंगा। या फिर मैंने बोला था मैक्सिमम 20 कंपनी की audit ही कर सकता है एक auditor, 20 से ज्यादा तो लाखों कंपनी की ले लेगा, तो audit कर तो नहीं पाएगा ढंग से, दिमाग ही नहीं लगा पाएगा, audit को जल्दी जल्दी साइन कर देगा, तो गलतियां भी नहीं ढूंढेगा, ठीक है। तो मैक्सिमम 20 लोगों की बोल गई। As on date of appointment, date of appointment पे लिमिट चेक करना 20 कंपनीज की, मैक्सिमम 20 कंपनी की audit कर सकता है। पर इस 20 कंपनी की लिमिट में एक्सक्लूड करेंगे, मतलब 20 कंपनी की लिमिट में एक्सक्लूड करेंगे, बिलो कंपनीज है ना उसकी तो अनलिमिटेड audit करो, उसको 20 कंपनी की लिमिट में गिनो मत। OPC, small company, dormant company, छोटी छोटी कंपनी यार इनकी तो कितनी audit करो, इनको 20 कंपनी की लिमिट में मत गिनो। OPC, small company, dormant company 20 company की लिमिट में काउंट नहीं होगी, इसकी अनलिमिटेड audit करो। और फर्दर जो प्राइवेट कंपनी छोटी वाली है जिनका टर्नओवर सौ सॉरी जिनका कैपिटल 100 करोड़ के कम है, जिनका कैपिटल 100 करोड़ के कम है, OPC small dormant, OPC small dormant private company इसका 100 करोड़ से पेड अप शेयर कैपिटल कम है, OPC small dormant, OPC small dormant और प्राइवेट कंपनी 100 करोड़ से कम वाली, प्राइवेट कंपनी 100 करोड़ से कम वाली, 100 करोड़ क्या कैपिटल। ये छोटी छोटी कंपनियां हैं, इनकी तो अनलिमिटेड audit कर सकता हूँ, अनलिमिटेड कंपनीज की audit कर सकता हूँ मैं, तो इनको लिमिट के अंदर काउंट नहीं करेंगे 20 लिमिट के, इनके अनलिमिटेड audit कर सकता हूँ। पर ये वो वही वाली company OPC small dormant private company जिन्होंने डिफॉल्ट नहीं करा हो एफएस और एनुअल रिटर्न में, जिन्होंने डिफॉल्ट नहीं करा हो एफएस और एनुअल रिटर्न में, अगर उन्होंने डिफॉल्ट कर रखा हो तो वो 20 लिमिट की audit में, 20 लिमिट में काउंट हो जाएगी। लाइक मैं एक एग्जांपल देता हूँ, तुम्हारे बहुत सारे क्वेश्चन ऑलरेडी सॉल्व हो जाएंगे। मैं 18 कंपनीज की audit कर रहा हूं, 18 कंपनीज इनके अलावा फर्दर मेरे पास ऑफर आया कि मैं 2 प्राइवेट कंपनी की audit एक्सेप्ट कर लूं जिनका टर्नओवर ग्रेटर देन है 100 करोड़, और चार प्राइवेट कंपनी की audit कर लूं जिनका टर्नओवर है लेस देन 100 करोड़, तो मैं कित सारी अपॉइंटमेंट ले सकता हूँ कि हाँ भाई मैं सारी अपॉइंटमेंट ले सकता हूँ। 18 प्लस 2, ये वाला ये दो ही तो अपॉइंट होगा, टर्नओवर नहीं यहाँ पे पेड अप शेयर कैपिटल के लिए ना, जो यहाँ पे क्या है 18 प्लस 2 कितनी 20 की लिमिट ही तो ये मेरी 20 की लिमिट तो मेरी एक्सेप्टेबल है, और जो 4 है वो तो 4 की लिमिट में आएगी भी नहीं वैसे, मतलब 4 20 की लिमिट में काउंट ही नहीं होगी, तो इनकी audit भी मैं एक्सेप्ट कर सकता हूँ अलग से, तो ये भी अपॉइंट कर सकता, एक्सेप्ट कर सकता हूँ मैं अपॉइंटमेंट, और ये भी एक्सेप्ट कर सकता हूँ मैं अपॉइंटमेंट, ठीक है। तो ये दोनों अपॉइंटमेंट मैं एक्सेप्ट कर सकता हूँ, मैं डिस्क्वालीफाई नहीं हूँ, ठीक है। एंड then कोई भी पर्सन कॉन्विक्ट हो गया कोर्ट से, एच से क्या है हरामी auditor, हरामी मतलब कोर्ट में जेल गई हो गई थी उसको, convicted by court for a fraud, fraud के केस में जेल गया था, उसको 10 साल अभी तक पूरे नहीं हुए जेल से छूटे हुए, जेल से छूटे हुए 10 साल अभी तक पूरे नहीं हुए। और एक 144 के अंदर कोई भी सर्विसेज जो दे मना करे कि ये ये नहीं देनी, मैंने पढ़ा था ना I I I M I I I M R D A, I I I M R D A, वो सर्विसेज नहीं देनी है, वो यहाँ पे डिस्क्वालीफाई कर देगा वरना आपको, ठीक है। आई से एनी अदर सर्विसेज, आई से any other services. All disqualification, जो भी डिस्क्वालिफिकेशन है वो चेक करेंगे during the year, during the year except section 143 subsection G, G वाली गेट 20 audit, जो 20 audit है वो देखेंगे date of appointment, date of appointment के टाइम पे अगर अपने पास 20 audit है, 20 audit से ज्यादा है तो अपन डिस्क्वालीफाई है, बाकी जितनी भी रिमेनिंग डिस्क्वालिफिकेशन है वो करेंगे during the year. During the year loan कभी एग्जिट तो नहीं हो गया, ड्यूरिंग द ईयर में कभी एम्प्लॉय तो नहीं बन गया कंपनी का, वो ड्यूरिंग द ईयर देखेंगे। पर 20 की लिमिट कब देखेंगे अपन, as on date of appointment.
अगर डिस्क्वालिफिकेशन अट्रैक्ट हो गया पोस्ट अपॉइंटमेंट, अपॉइंटमेंट होने के बाद डिस्क्वालीफाई हो गया, उसके बाद मैंने 5 लाख का लोन ले लिया, 5 लाख से ज्यादा का लोन ले लिया, उसके बाद मेरे किसी रिलेटिव ने 1 लाख फेस वैल्यू से ज्यादा की सिक्योरिटी ले ली, तो मुझे वेकेट करना पड़ेगा ऑफिस, तो मुझे वेकेट करना पड़ेगा ऑफिस, ठीक है। चलो होने वाला है अभी, मेनली मैक्सिमम चैप्टर तो हो गया अपना। अब section 143 power and right and duty of auditor, इसको करो एमसीक्यू पर्पस के लिए और केस सिनेरियो पर्पस के लिए। सारे पॉइंट याद नहीं करने, याद तो अपने आप हो जाएंगे, पर इनको समझना है क्योंकि एग्जाम में केस सिनेरियो के लिए क्वेश्चन आ जाएगा। मैं अगर auditor हूं तो मेरा पावर है, मेरे पास पावर है, मेरा राइट है कि मैं जितनी भी कंपनी की बुक्स है, डॉक्यूमेंट है, मैं वाउच कर सकता हूं। जितनी भी कंपनी की बुक्स, डॉक्यूमेंट, मिनट्स, सब कुछ मैं वाउच कर सकता हूं। यहाँ पे इंक्लूडिंग मिनट्स, मिनट्स भी लिख देना तुम। कंपनी की जितनी भी बुक्स है, मिनट्स है, वाउचर है, इंक्लूडिंग ब्रांच की बुक्स भी, इंक्लूडिंग ब्रांच की बुक्स भी, कोई भी मैं फर्दर इंफॉर्मेशन मंगानी तो मैं मंगा सकता हूं, बुक्स ऑफ सब्सिडरी भी मैं वाउच कर सकता हूं। तो मैं auditor हूं, मेरे पास राइट है कि कंपनी की मिनट्स, बुक्स, ब्रांच की बुक्स, सब्सिडरी की बुक्स सब कुछ देख सकता हूं, सब कुछ वाउच कर सकता हूं क्योंकि मैं कंपनी का auditor हूं। मैं कोई चाहूं तो फर्दर एक्सप्लेनेशन भी मांग सकता हूं ऑफिसर से, और उन एम्प्लॉयज को फर्दर इंफॉर्मेशन भी मुझे देनी पड़ेगी। मेरे पास राइट है, मेरे पास पावर है। Further right to receive notice of all general meeting, मैं बोला था ऑल जनरल मीटिंग के मुझे चाहिए ऑफिस, मैं ऊपर पढ़ा चुका हूं इस चीज को। रिपोर्ट कर सकता हूं मैं मेंबर को, राइट टू लीन है, लीन कर सकता हूं मैं कंपनी की बुक्स को, पर ये वैसे फालतू पॉइंट है, कंपनी की बुक को लीन नहीं कर सकता। प्रोफेशनल एथिक्स ने मना कर दिया है भाई चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को कि भाई तुम किसी भी चीज को लीन नहीं कर सकते, इवन सामने वाले ने तुमको बुक्स पेमेंट ऑफ फीस नहीं करा है तो भी तुम अपनी प्रोफेशनल डिग्निटी मेंटेन करके उसको बुक्स को लौटा दे, तुम लीन मत करो उन बुक्स पे। लीन मतलब रखना, उस बंदे ने मेरा पेमेंट नहीं करा, मेरे पास उसकी बुक्स पड़ी थी तो मैं बुक्स उसको दे ही नहीं रहा, मैंने लीन कर लिया उसको। प्रोफेशनल एथिक्स ने मना कर दिया, company audit तो बोल रहा है कि करो, पर प्रोफेशनल एथिक्स ने मना कर दिया कि भाई तुम सीए हो, तुमको अपनी डिग्निटी इज्जत मेंटेन करनी है, तुम ऐसे काम मत करो, रुपए खा गया तो खा गया, ठीक है चलो छोड़ो। Duties of auditor, section 143 subsection 1, duties of auditor to inquire on proprietary matter. ये मेरी ड्यूटी है कि मैं इंक्वायर करूंगा इन इन मैटर्स के ऊपर, इन इन मैटर्स पे इंक्वायर करूंगा और मैं रिपोर्ट करूंगा, इन इन मैटर पे मैं इंक्वायर करूंगा, रिपोर्ट करूंगा। मुझे क्या इंक्वायर करना है, क्या रिपोर्ट करना है, ये ये रहे। पर एक चीज पहले ध्यान रख लो इसके पहले कि मुझे इन मैटर पे, ये मैं मैटर बोल रहा हूं, इन मैटर पे मुझे तभी रिपोर्ट करना है जब कोई एडवर्स रिमार्क हो जाए। लाइक यहाँ पे बोला है कि loan and advance properly secure तो है ना, अगर वो प्रॉपर्ली सिक्योर है तो मुझे रिपोर्ट नहीं करना, पर अगर प्रॉपर्ली सिक्योर नहीं है मतलब एडवर्स रिमार्क है तो ही मुझे इन मैटर्स पे रिपोर्ट करना है। प्रोप्राइटरी मैटर्स है 143 सबसेक्शन 1 के, उस पर मुझे तब भी जब तक रिपोर्ट नहीं करना जब तक कोई स्पेशल कमेंट या एडवर्स रिमार्क नहीं हो। अगर एडवर्स या स्पेशल रिमार्क है तो ही मुझे रिपोर्ट करना है, ठीक है। तो अब इसको कैसे याद करना है, ए से एडवांस, बी से बुक्स, सी से कॉस्ट, डी से डिपॉजिट, ई से एक्सपेंस, एफ से फॉर कैश, ठीक है, याद हो गए। ए से एडवांस, बी से बुक्स, सी से कॉस्ट, डी से डिपॉजिट, ई से एक्सपेंस, एफ से फॉर कैश। ए ए से एडवांस, लोन एंड एडवांस, जो कंपनी ने लोन एंड एडवांस दे रखे हैं क्या वो प्रॉपर्ली सिक्योर है क्या, auditor को चेक करना है क्या वो loan and advance properly secure है क्या, और जो उसकी टर्म एंड कंडीशन है वो प्रीजुडिशियल टू कंपनी इंटरेस्ट है, कंपनी के इंटरेस्ट में ये प्रीजुडिशियल टू कंपनी इंटरेस्ट है, वो auditor को चेक करना है, अगर नहीं है तो रिपोर्ट करो। बी से बुक्स एंट्री, जो बुक्स की एंट्री है वो prejudicial to interest of company तो नहीं है, बुक के अंदर जो एंट्रीज दे रखी है जितनी जनरल एंट्री है वो वो सारी जनरल एंट्री असली में एग्जिस्ट करती है, बोगस एंट्री नहीं है, और वो जो, जो भी एंट्रीज है कोई भी दो नंबर की एंट्री तो नहीं है, मतलब वो prejudicial to interest of company नहीं है। ए से advance, loan and advance are secured and prejudicial interest of company. B से books entry, books entries are prejudicial to the interest of company. C से cost of sales is less than, cost is greater than sales. कोई भी other than investment company, investment company के अलावा किसी ने भी इन्वेस्टमेंट सेल करा कॉस्ट से कम पे, जो मतलब कॉस्ट थी मेरी 10 करोड़ की मैंने परचेस करा था और जो मैंने सोल्व करा था उसको 2 करोड़ पे कर दिया, 8 करोड़ का लॉस हो गया, ऐसा कोई केस हुआ है तो भाई चेक करना पड़ेगा auditor को, ऐसा क्या मजबूरी थी जो आपने इन्वेस्टमेंट लॉस में बेचा है। तो cost not being investment company, investment company के अलावा शेयर, डिबेंचर, अदर सिक्योरिटी जो पड़ी थी sold at price less than purchase, purchase price से भी मैंने लेस पे बैठे। A advance, B books entry, C cost, D deposit. जो मैंने लोन एंड एडवांस दिया है क्या मैंने उसको डिपॉजिट बताया है क्या? जो मैंने लोन एंड एडवांस दिया है दूसरों को, मैंने बुक्स के अंदर ऐसा तो नहीं बता रखा कि मैंने डिपॉजिट दी है, लोन एंड एडवांस नहीं, बुक्स के अंदर ऐसा बताया लोन एंड एडवांस दिया है तो मैंने बुक्स के अंदर ऐसा तो नहीं बता रखा कि मैंने डिपॉजिट दी है, लोन एंड एडवांस दिया है तो लोन एंड एडवांस ही बताना पड़ेगा, उसकी कोई अलग रिक्वायरमेंट है, शेड्यूल 3 वगैरह बहुत सारी रिजोल्यूशन वगैरह की रिक्वायरमेंट पड़ती है। डिपॉजिट के अंदर इतनी रिजोल्यूशन वगैरह की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती है। डिपॉजिट तो आप किसी को भी दे सकते हो, लोन एंड एडवांस में 185, 186 कंपनी देख के वो फुलफिल करने पड़ते हैं। तो क्या करते हैं, लोन एंड एडवांस दे दिया, उसको बोलते थे कि हमने डिपॉजिट दिया है, दोनों की सेम एसेट में ही खड़ा होना है दोनों के दोनों, तो उनको बोलते थे डिपॉजिट लिया, तो ऐसा केस तो नहीं है ना। E expense, E expense personal nature के एक्सपेंस आपने पी एंड एल के अंदर चार्ज तो नहीं करे ना, ई एक्सपेंस पर्सनल नेचर के एक्सपेंस चार्ज तो नहीं करे ना। F for cash, F for cash मतलब जो आपने shares during the year allot करे वो फॉर कैश में, कैश मिला है ना उनका, कैश में अलॉट करे ना, अगर कैश नहीं मिला है तो उसकी प्रॉपर पोजीशन बैलेंस शीट में बता रखी है ना, प्रॉपर पोजीशन बैलेंस शीट में बता रखी है ना। A advance, B book, C cost, D deposit, E expense personal nature के expense, F for cash. Share जो है वो अलॉट करे कैश में, कैश एक्चुअली रिसीव हुआ है, अगर कैश नहीं मिला है तो बैलेंस शीट में करेक्ट पोजीशन बता रखी है। हटाओ 140 सबसेक्शन 2 हटाओ, 143 सबसेक्शन 3 अगेन वापस आ जाओ। ये वाली भी जो ट्रिक है वापस बताता हूं भाई, ये ट्रिक भी नीरज अरोड़ा सर की है, ये वाली ट्रिक भी नीरज अरोड़ा सर की है। Thank you very much Neeraj Arora sir, thank you very much. Okay चलो शुरू हो जाओ। 143 सबसेक्शन 1 के अंदर मैंने बोला था प्रोप्राइटरी मैटर में आपको कब रिपोर्ट करना है, जब कोई एडवर्स रिमार्क हो तभी रिपोर्ट करना है, अदरवाइज आपको रिपोर्ट नहीं करना है। पर इसके अंदर 143 सबसेक्शन 3 के अंदर, 143 सबसेक्शन 3 के अंदर आपको हर बार रिपोर्ट करना है, चाहे एडवर्स रिमार्क हो या नहीं हो, दोनों केसेस के अंदर आपको रिपोर्ट करना पड़ेगा। ठीक है, दोनों केसेस के अंदर आपको रिपोर्ट करना है, मतलब करना है। 143 सबसेक्शन 3 Reporting is required even if there is no adverse remark. अब ये आपको याद करना है, मैं बता दूं कैसे याद करना है। सबसे पहले आपने एक डिस्क्वालिफिकेशन वाला था वो याद हो गया, ए अ बॉडी कॉर्पोरेट, बी बदमाश एम्प्लॉय, वो क्लोजेस। अब वापस मेरे साथ चलो रिवाइज करो फटाफट। अ बॉडी कॉर्पोरेट, बी बदमाश employee, C connection with the employee, D divided into share, debenture, share, loan and security, E every business relationship, F family member, G get 20 audit, H हरामी auditor, H I any other services जो सेक्शन 141 में दी है। ये हो गया सेक्शन 141 के पॉइंट रिवाइज। अब है सेक्शन 143 सबसेक्शन 1 जो भी अपन ऊपर पढ़ा, A advance, loan and advance are secure and prejudicial to company of company interest. B मेरे तो यार साथ साथ रिवाइज करो यार। B books entries, books entries are prejudicial to the interest of company. C cost is less than, cost is greater than sales amount, वो इन्वेस्टमेंट जो करा था उसको सस्ते में बेचा। ई पर्सनल एक्सपेंस, ई जो पर्सनल एक्सपेंस था वो चार्ज करा पी एंड एल में। A B C D E F, F के बाद फॉर कैश, जो शेयर अलॉट करे वो फॉर कैश के अंदर अलॉट करे अपन ने, ठीक है, वो कैश के अंदर अलॉट हुए। चलो नीचे आ जाओ। अब ये वापस ये वाली याद करने की 143 सबसेक्शन 3 रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट, ये कैसे याद करना है, आ, क्या करें पहले समझा देते हैं, चलो फिर बाद में याद करेंगे इसको, पहले समझा देते हैं ना। समझाने में ऐसा है, चलो अब उसको रिपोर्ट करना है हर केस के अंदर, auditor को रिपोर्ट करना है कि क्या उसको सारी इंफॉर्मेशन मिल गई, और इंफॉर्मेशन जो भी उसको रिपोर्ट इशू करने के लिए, ओपिनियन इशू करने के लिए उसको जो चाहिए थी वो सारी इंफॉर्मेशन कंपनी से मिल गई है ना। ये obtain all the information believe necessary for the purpose of audit, सारी इंफॉर्मेशन मिल गई है ना, रिपोर्ट करो भाई, बताओ नहीं मिले तो क्यों नहीं मिली वो सब बताओ। बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन कर रखी है ना, जो जो कंपनी को बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करनी चाहिए थी रिक्वायर बाय लॉ है वो मेंटेन कर रखी है। फर्दर ब्रांच, जो जो ब्रांच तुमने विजिट नहीं करी है उसकी बुक्स भी मंगाओ और उसको भी चेक करो। ब्रांच की रिपोर्ट, ब्रांच की जो audit रिपोर्ट है उसको auditor तुमने डील करा है ना, ब्रांच की जो audit रिपोर्ट हो सकता है ब्रांच auditor और कोई हो ब्रांच auditor, तो ब्रांच auditor audit करके उसकी रिपोर्ट भेजेगा, ब्रांच audit की रिपोर्ट, तो ब्रांच audit की रिपोर्ट भी मुझे देखनी पड़ेगी, मैं बड़ी कंपनी का auditor हूँ, मेरी ब्रांच की मेरे को audit रिपोर्ट देखनी पड़ेगी ना कि उसके अंदर कोई एडवर्स क्वालिफिकेशन तो नहीं है, ऐसा कुछ इशू तो नहीं है, तो मुझे ब्रांच रिपोर्ट भी एक बार देखनी पड़ेगी, ठीक है। तो आप देखो कि तुमने कैसे डील कर लिया ना ब्रांच रिपोर्ट से। Balance sheet P and L agree with books of accounts, जो balance sheet P and L है, बैलेंस शीट पी एंड एल जो बने वो ट्रायल बैलेंस और बुक्स ऑफ अकाउंट से मैच हो रहे हैं ना, पता चला बुक्स ऑफ अकाउंट्स तो कुछ और बता रहा है, बुक्स ऑफ अकाउंट ट्रायल बैलेंस, और बैलेंस शीट तो कुछ और चीज से बनाई हुई है। तो जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स, जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स है वो बैलेंस शीट पी एंड एल उसी से बने, balance sheet P and L match with the books of accounts and, and trial balance. Further accounting standard बताओ कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से कंप्लाई करता है ना, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, इंडेक्स जो भी गैप वेप लगते हैं उसके ऊपर, ठीक है। Comment on the financial transaction, जो भी कंपनी ने फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन करे ड्यूरिंग द ईयर, ये इंपॉर्टेंट चीजें सारी है ना, मैं वापस बताऊंगा एक और बार, ये सब एग्जाम में आते तो ये ये चीजें अपन को देखनी है। लाइक क्वेश्चन में पूछ लेगा बुक्स ऑफ अकाउंट कंपनी ने मेंटेन नहीं करेंगे, रिपोर्ट करो, किधर रिपोर्ट करोगे, एक तो बी वाला होता है और एक यहाँ पे एक और होता है, कहा गया वो एक और होता है ना, हम्म, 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 खा गया यार, चलो छोड़ो वो तो मैं, हाँ ये रहा क्वालिफिकेशन एच वाला, बुक्स अकाउंट मेंटेन नहीं करा वो यहाँ पे भी देना पड़ेगा एच क्वालिफिकेशन वाला, ठीक है। तो अब वो चीज़ें आपको बतानी पड़ेगी, वहाँ पे लिखेगा कि कंपनी ने आ, उसने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो नहीं करे, कहाँ पे रिपोर्ट करोगे आप, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो नहीं करे तो हम यहाँ पे रिपोर्ट करेंगे ई वाले पॉइंट के अंदर, one forty three subsection three E point के अंदर रिपोर्ट करेंगे हम ई में, ठीक है। तो अब ये ये चीज़ है, तो सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई, बुक्स ऑफ अकाउंट्स जो मेंटेन कर रखी है, ब्रांच रिपोर्ट हमने डील कर ली, बैलेंस शीट एग्री करती है पी एंड एल वगैरह से, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी कंपनी फॉलो करती है, ये भी चेक करना पड़ेगा। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Comment on the financial transaction, जो भी कंपनी ड्यूरिंग द ये फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व हुई है, कोई भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व हुई है, तो क्या उसका कोई एडवर्स इफेक्ट है क्या? हो सकता है कोई एडवर्स इफेक्ट वाला फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन हो, जैसे एक ऊपर था ना कि आपने जो इन्वेस्टमेंट की कॉस्ट से भी सस्ते में आपने सेल कर दिया, तो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है वो यहाँ पे अपना एडवर्स है। कोई भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन जो एडवर्स इफेक्ट कर रहा है कंपनी की पोजीशन को, कोई भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन जो कंपनी ने करा है वो एडवर्स इफेक्ट कर रहा है कंपनी की पोजीशन को, वो यहाँ पे रिपोर्ट करना है आपको। कोई भी डायरेक्टर डिस्क्वालीफाई हुआ है क्या during the year, whether any director disqualify during the year, वो यहाँ पे रिपोर्ट करो। डायरेक्टर डिस्क्वालिफिकेशन भी यहाँ पे रिपोर्ट करना है। क्वालिफिकेशन ये इंपॉर्टेंट है। कोई भी qualification relating to maintenance of accounts, कोई भी qualification relating to maintenance of accounts, books of account, books of account का एक इधर भी रिलेट करना है, उधर भी रिलेट करना है, उधर भी लिखना है ऊपर, तो ठीक है। कोई भी क्वालिफिकेशन है बुक्स ऑफ अकाउंट्स में तो आपको यहाँ पे बताना है। Internal financial control, whether the company है adequate internal financial control, adequate internal financial control है ना कंपनी का, तो वो भी यहाँ पे आपको रिपोर्ट करना है। एडिक्वेट इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल है कंपनी का, वो भी आपको रिपोर्ट करना है। तो आपको क्या क्या रिपोर्ट करना है वो आपने देख लिया। एक बार देखना है कि आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मुझे मिल गई है, बुक्स ऑफ अकाउंट कंपनी ने मेंटेन कर रखी है, ब्रांच की audit रिपोर्ट भी देख ली है मैंने, balance sheet P and L book से मैच करते हैं, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कंपनी ने फॉलो करा है, comment financial transaction during the year कोई एडवर्स हुआ तो मैं बता दूंगा, डायरेक्टर ड्यूरिंग द ईयर को डिस्क्वालीफाई हुआ क्या वो भी बता दूंगा, इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल भी मैं बता दूंगा, कोई क्वालिफिकेशन रिमार्क है बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेनेंस में तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। अब इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल वाला पॉइंट है वो किस किस पे नहीं लगता है। इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल होता है भाई, कंट्रोल लगा रहे हो ना किसी कंपनी में, कंट्रोल लगाने की बहुत कॉस्टिंग होती है, बहुत संभालना पड़ता है कंट्रोल, पहले ये बंदा अप्रूव करेगा, फिर ये बंदा अप्रूव करेगा, फिर ये बंदा अप्रूव करेगा, इतनी हायरार्की होती है, बहुत चीजें होती है। तो छोटी छोटी कंपनी ये सब कंप्लायंस नहीं कर पाती। तो ये वाली जो पॉइंट है ना, ये नॉट एप्लीकेबल टू छोटी छोटी कंपनियां, ओपीसी, स्मॉल कंपनी, या फिर टर्नओवर जिस कंपनी का पचास करोड़ से कम हो एंड एंड बोरोइंग भी उसकी 25 करोड़ से कम हो। 50 और 25 याद कर लो, 25 50, ओपीसी स्मॉल डोरमेंट, डोरमेंट नहीं सॉरी, ओपीसी स्मॉल और साथ में टर्नओवर और बोरोइंग 25 50, टर्नओवर बोरिंग 50 25 कर लो, बोरिंग छोटी भी होती है तो भी रिपोर्ट करना पड़ेगा, 25 50 बोरिंग टर्नओवर, बोरिंग टर्नओवर 25 50। तो ये छोटी छोटी कंपनियों को भी इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। और ये वाला देखो, कोई भी अदर मैटर जो प्रिस्क्राइब करे, अदर मैटर अभी तक जो प्रिस्क्राइब हुए, auditor को भी क्या क्या रिपोर्ट करना है अदर मैटर के अंदर, कोई भी पेंडिंग लिटिगेशन चल रही है वो रिपोर्ट करनी है, कोई भी प्रोविजन बनाना चाहिए था अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से, मटेरियल फोर्सीएबल लॉस, फ्यूचर में फोर्सीएबल लॉस है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इंडिया वगैरह बोलते हैं कि उसका अगर आप बनाना है तो कंपनी ने बनाया है क्या, नहीं बनाया है क्या, वो बताओ एक बार। पेंडिंग लिटिगेशन चल रही है वो भी बताओ, मटेरियल फोर्सीएबल लॉस भी बताओ। आईईपीएफ के अंदर अगर कोई रुपए ट्रांसफर करने थे इन्वेस्टर एजुकेशन प्रोविडेंट फंड के अंदर, पर उसमें डिले हो गया, अभी तक ट्रांसफर नहीं करा, तो वो भी auditor को यहाँ पे रिपोर्ट करना पड़ेगा। अब ये दो तीन पॉइंट नए जुड़े हैं यहाँ पे, तो वो नए पॉइंट भी अपन फटाफट देख लेते हैं एक बार, फिर मैं आपको याद करा दूंगा ये वाली चीजें। आई मैनेजमेंट से रिप्रेजेंटेशन लो कि जो हमने नोट्स के अंदर लिखा है, मतलब जो मैनेजमेंट ने नोट्स के अंदर दिया है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कि no fund other than fund, जो भी फंड हमने यहाँ पे नोट्स के अंदर दिखाया है, जितना हमने लोन एंड एडवांस करा है या इन्वेस्ट करा है, लोन एंड एडवांस करा है या इन्वेस्ट करा है, हमने क्या करा है फाइनेंशियल स्टेटमेंट थे उसके नीचे, मतलब मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट के नीचे नोट में दे रखा है कि इतना इतना अमाउंट हमने लोन एंड एडवांस में दे रखा है और इन्वेस्ट कर रखा है। जो हमने डिस्क्लोज कर रखा है उसके अलावा कोई भी फंड हमने बाकी दूसरी जगह एडवांस लोन इन्वेस्ट नहीं कर रखा है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली किसी भी तरीके से, डायरेक्टली इनडायरेक्टली किसी भी तरीके से, इनडायरेक्टली भी नहीं, पता चला ए ने बी को दिया, बी ने सी को करा, इस हिसाब से हमने जितना डिस्क्लोज कर रखा है ओनली वो वो ही हमने लोन एडवांस इन्वेस्टमेंट कर रखा है, उसके अलावा कोई भी नहीं है। तो other than the disclose in notes, other than disclose in notes के अलावा अदर देन हमने कोई भी फंड एडवांस लोन इन्वेस्ट कहीं भी नहीं करा, not even through intermediary, directly indirectly कहीं भी नहीं करा। सेम ये तो था लोन देने की बात, ये है लोन लेने की बात। डिस्क्लोज जो हमने नोट्स के अंदर डिस्क्लोज करके है उसके अलावा कोई भी फंड रिसीव नहीं करा है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली किसी भी तरीके से हमने नहीं लिया है, किसी दूसरी पार्टी के बिहाफ पे भी हमने नहीं लिया है। लाइक कुछ कुछ होती है ना फंडिंग पार्टीज, फॉरेन एंटिटीज, जो मनी लॉन्ड्रिंग के लिए, करप्शन के लिए, आतंकवादी के लिए रुपए भेजती है अपने यहाँ पे इंडिया के अंदर, तो अपन हो सकता है कि अपन लेके आतंकवादियों को रुपए दे रहे, या फिर अपन ने आतंकवादियों से ले लिया, आतंकवादियों ने लिया अपने बिहाफ पे रिसीव करा है, तो वो इनडायरेक्टली भी अपन रिसीव नहीं कर रहे, इनडायरेक्टली भी अपन रिसीव नहीं कर रहे हैं। कोई पैसा ऊपर वाले पॉइंट में था, कोई पैसा इनडायरेक्टली किसी को दिया भी नहीं other than disclose, directly indirectly, और नीचे वाले पॉइंट में लिया भी नहीं है, दिया भी नहीं, लिया भी नहीं। ये तो थी मैनेजमेंट की रिप्रेजेंटेशन, मैनेजमेंट की रिप्रेजेंटेशन लेनी है इनके अंदर। और अब थर्ड पॉइंट के अंदर बताना है कि भाई auditor तुमने मैनेजमेंट की रिप्रेजेंटेशन तो ले ली ऊपर के दो मैटर के अंदर, पर क्या तुमको तुम्हारी फाइंडिंग के हिसाब से ऐसा कोई एडवर्स रिमार्क लगता है क्या कि नहीं मैनेजमेंट ने कुछ छुपाया है, तो वो यहाँ पे auditor रिपोर्ट कर देगा। Nothing has been come to their notice to believe representation under one and two material misstated. ठीक है, अब दो पॉइंट और जो नए जुड़े हैं, डिविडेंड डिक्लेयर और पे कराया वो सेक्शन 123 के हिसाब से ही कराया, डिविडेंड पे और डिक्लेयर सेक्शन 123 के हिसाब से ही कराया कि सात पाँच सात दिन तीस दिन जो जो भी लिमिट थी उसके अकॉर्डिंग ही हमने डिविडेंड पे और डिक्लेयर करा है। उसके अलावा हम मतलब हमने उसको कंप्लाई करा, उसको कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करा। ठीक है, अब एक और ये है फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस से लगेगा। जो भी कंपनीज है, कंपनीज के अंदर आप जो भी सॉफ्टवेयर मेंटेन कर रही है, चाहे वो टेली हो, चाहे वो ईआरपी हो, whatever software they are maintaining for maintenance of books of accounts, उन, उनके अंदर लॉग सिस्टम होना चाहिए, लॉग्स सिस्टम। लॉग मतलब जानते हो, लॉग ट्रेसिंग लॉग जो कहते हैं अपन, कि कभी भी जो भी उस सॉफ्टवेयर के अंदर एंट्री फीड करिए, डिलीट करिए, ट्रांजैक्शन शुरू से लेकर एंड तक किस बंदे ने डाला है, क्या करा है, सब चीज का एक लॉग होना चाहिए जिससे रिस्पॉन्सिबिलिटी हो। कोई एंट्री डिलीट भी गई है तो पता होना चाहिए ये एंट्री इतनी बजे से इतनी बजे से इतनी बजे तक थी, एग्जिस्ट करती थी, इतनी बजे सिस्टम में डाली थी, इतनी बजे डिलीट करिए, इस बंदे ने एंट्री डाली थी, इस बंदे ने डिलीट करी, मतलब हर एक चीज का ट्रेसिंग लॉग होना चाहिए। एंट्री शुरू कहाँ से हुई थी, खत्म कहाँ पे हुई है, कहाँ कहाँ एंट्री फ्लो कर रही है, तो वो आपको सिस्टम रखना पड़ेगा, ठीक है। Accounting software for maintaining books of account feature, ये आपका, तो वो जो था सॉफ्टवेयर वो ड्यूरिंग द ईयर ऑपरेट कर रहा था उसका logging system, audit trail system, ठीक है। एक लास्ट एक और पॉइंट जो बताना था, इस पॉइंट को काट लेना, ये मैंने गलती से डालता ये समझ लो, इसको काट देना ये वाला तो। हाँ, एक और बताना पड़ेगा, ड्यूरिंग द ईयर जो सेक्शन 197 ने अंदर जो रिम्यूनरेशन प्रिस्क्राइब करी है ना डायरेक्टर को कि इतनी डायरेक्टर को रिम्यूनरेशन इतनी दे सकते हैं, क्या उससे एक्सेस में कोई रिम्यूनरेशन दी है क्या, क्या उससे एक्सेस में कोई रिम्यूनरेशन दी है क्या, तो यहाँ पर रिपोर्ट करो। Remuneration paid by the director in according to provision of this section, excess limit अगर दी है तो उसकी डिटेल वगैरह बता दो आप यहाँ पे, ठीक है। उसकी अगर दी एक्सेस तो उसकी डिटेल बता दो। तो ये हो गया आपका पॉइंट। अब मैं उसको याद करने की ट्रिक बता देता हूँ आपको, बहुत अजीब ट्रिक है पर अच्छी ट्रिक है, अगेन बाय नीलेश अरोड़ा सर, ठीक है। चलो बताता हूँ मैं तुमको इसकी ट्रिक। हाँ, ये इसको पहले तो नंबरिंग डाल लो, one two three four five six, one two three four five six seven eight nine, नहीं सेवन एट नाइन टेन, ठीक है, ये नंबरिंग हो गई। अब इधर देखो, वन राइम देखना इनका rhyming word, one gun, one gun, gun दिखा के सारी इंफॉर्मेशन मांगी हमने, गन दिखा के सारी इंफॉर्मेशन मांगी, वन गन, बहुत सुनने में बहुत अजीब ऑकवर्ड ट्रिक लग रही है पर अच्छी ट्रिक है, याद इससे होगा मैं बोल रहा हूँ। वन गन, गन दिखा के सारी इंफॉर्मेशन मांगी, वन गन, गन दिखा के सारी इंफॉर्मेशन मांगी। Two shoe, two shoe, two मतलब शू, टू शू, शू मतलब जूता। बुक्स ऑफ अकाउंट्स पे शू नहीं लगाते, बुक्स ऑफ अकाउंट पे शू नहीं लगाते, जूता ही लगाते ना बुक्स ऑफ अकाउंट में भाई सरस्वती माता है, अपन धोख देते हैं, अपन इंडियन, इंडिया वाले लोग हैं भाई, इज्जत करते हैं, ठीक है। वन गन, गन दिखा के सारी इंफॉर्मेशन मांगी। Two shoe, shoe, books of account पे शू नहीं लगाते, बुक्स ऑफ अकाउंट पे शू नहीं लगाते, जूते नहीं लगाते। Three tree, three tree, tree की क्या होती है, बहुत सारी ब्रांचेस होती है। ट्री को देख के तुमको ये याद नहीं आता, ट्री की बहुत सारी ब्रांचेस होती है, ट्री की बहुत सारी ब्रांचेस होती है, ये ब्रांच, ट्री की बहुत सारी ब्रांच होती है। थ्री ट्री, ट्री की बहुत सारी ब्रांच होती है, ट्री की बहुत सारी ब्रांच होती है। वन गन, गन दिखा के सारी इंफॉर्मेशन मांगी। Two shoe, books of accounts पे कभी शू नहीं दिखाते। थ्री ट्री, ट्री की बहुत सारी ब्रांच होती है, ब्रांच रिपोर्ट। 4 डोर, 4 डोर, अपन ने जैसे डोर खोला, अपन ऐसी डोर खोला, जैसे डोर खोला अपन क्या, अ, हाथ में बैलेंस शीट पेंडल थी, हाथ में बैलेंस शीट पेंडल थी, अपन ने डोर खोलते खोलते जा, जैसे अंदर से डोर खोला अपन ने, इमेजिन करो डोर खोला जैसे अपन ने हाथ में बैलेंस शीट अपन चेक कर रहे थे, डोर खोला ऊपर से बहुत सारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स गिरी, डोर खोलते ऊपर से बहुत सारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स अपने पैरों में गिर गई, मतलब बहुत सारी नीचे गिर गई। अपन ने जैसी बुक्स ऑफ अकाउंट्स उठाई और चेक करा तो एक हाथ में बैलेंस शीट थी, एक हाथ में बुक्स थी, तो अपन को लिख गया, डोर खोलते लग गया कि हाँ भाई बुक्स और बैलेंस शीट मैच हो रही है, बुक्स और बैलेंस शीट मैच हो रही है, बुक्स और बैलेंस शीट मैच हो रही है, तो सब कुछ सही है। Balance sheet P and L agree with the books of accounts. 4 door, 1 gun दिखा के सारी इंफॉर्मेशन मांगी, 2 शू, बुक्स ऑफ अकाउंट्स में शू नहीं लगाते, 3 ट्री, ट्री की ब्रांचेस, 4 डोर, डोर खोलते पहले बैलेंस शीट पी एंड एल गिरी, वहां से बुक्स ऑफ अकाउंट्स गिरी, हमने चेक कर लिया। 5 नाइफ, 5 नाइफ, नाइफ दिखा के उसके गले पे नाइफ रख के बोला अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो कर। 5 नाइफ, नाइफ मतलब चक्कू, नाइफ दिखा के अपन ने उसको बोला भाई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो कर, भाई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो कर। 5 नाइफ, नाइफ दिखा के बोला भाई अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो कर। 1, 1 गन, गन दिखा के सारी इंफॉर्मेशन मांगी। 2 शू, शू बुक्स ऑफ अकाउंट पे शू नहीं लगाते। 3 ट्री, ट्री की बहुत सारी ब्रांचेस होती है, ब्रांच रिपोर्ट। 4 डोर, डोर खोलते पहले books of account balance sheet B and L match करी अपन ने। 5 नाइफ, नाइफ, 5 नाइफ दिखा के अपन ने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करा है। 6 Vicks, 6 Vicks, 6 Vicks, 6 Vicks, Vicks खा के अपन ने कमेंट दिए, विक्स खा के अपन ने कमेंट दिए, <clears throat> खिचखिच वाला विक्स क्या था, <clears throat> खिचखिच, कमेंट मारने में मुश्किल होता तो six Vicks, 6 Vicks, 6 Vicks खा के अपन ने कमेंट दिए। किस पे कमेंट दिए? Financial transaction of company. 6 Vicks, 6 Vicks comment financial transaction of company. 7 heaven, heaven, heaven मतलब डिस्क्वालीफाई हो गया, हेवन मतलब डिस्क्वालीफाई हो गया, हेवन में चले गया, डिस्क्वालीफाई हो गया, हेवन में चले गया, डिस्क्वालीफाई हो गया, हेवन में चले गया। डायरेक्टर डिस्क्वालीफाई हुए क्या? 7 हेवन। 6 विक्स, विक्स <clears throat> खराश, खराश थी, अपन ने विक्स खा के कमेंट करा फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन पे। 7 हेवन, डायरेक्टर डिस्क्वालीफाई हो गया, हेवन, हेवन में चले गया, डिस्क्वालीफाई हो गया। 8 date, 8 date, 8 date, 8 date. कम कोई भी लड़की लड़का तुम्हारे साथ डेट पे चला तुम्हारी क्वालिफिकेशन पूछेगा, तुम सीए हो, तुम सीए हो, तुमने क्या क्या डिग्री है, क्वालिफिकेशन पूछेगा, तुम्हारे से पैसा वगैरह पूछेगा। तो 8 डेट, 8 डेट, डेट में क्वालिफिकेशन पूछेगा, डेट में क्या पूछेगा बंदा तुमसे, क्वालिफिकेशन पूछेगा, तुम सीए हो, इंजीनियर हो, आईएएस वगैरह हो। 8 डेट, डेट पे क्वालिफिकेशन पूछेगा। 9 वाइन, वाइन पी के मैंने अपने आपके इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल खो दिए। वाइन, 9 वाइन, वाइन पी के मैंने अपने आपके इंटरनल कंट्रोल खो दिए, मेरा खुद का इंटरनल कंट्रोल नहीं है, मैं इधर उधर हिल रहा हूँ, डगमगा रहा हूँ, गिर रहा हूँ, पड़ रहा हूँ, मेरे अंदर का इंटरनल कंट्रोल हिल चुका था। 9 वाइन, वाइन पी के मैंने अपने आपका इंटरनल कंट्रोल खो दिया, internal financial control. 9 wine, internal financial control, 9 wine, internal financial control, 9 wine financial control, wine P के इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल खो दिया। 10, 10 से तो चलो ये हट करो, 10 से हैन, हैन क्या देती है? अंडा, ओ, अंडा ओ शेप का होता है, ओ से अदर मैटर, ओ से अदर मैटर, यहाँ पे अदर मैटर, ओ से अदर मैटर, ओ से अदर मैटर। 1 गन, गन दिखा के सारी इंफॉर्मेशन मांगी। 2 शू, बुक्स ऑफ अकाउंट पे शू नहीं लगाते। 3 ट्री, ट्री की ब्रांचेस। 4 डोर, डोर खोलते पहले बुक्स ऑफ अकाउंट्स गिरी, हाथ में बैलेंस शीट पे हैंडल थी, मैच कर लिया। 5 नाइफ दिखा के अपन ने स्टैंडर्ड audit फॉलो करे। 6 विक्स, विक्स खा के अपन ने कमेंट करा, खिच खिच दूर करके कमेंट करा फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन पे। 7 हेवन, डायरेक्टर डिस्क्वालीफाई होकर हेवन पहुंच गया।
Eight date, eight date, date पे जाने के पहले लड़के ने क्वालिफिकेशन वगैरह पूछी। नाइन वाइन, वाइन पी के मैंने अपने आपका इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल खो दिया। टेन हैन, हैन का ओ, हैन का अंडा, अंडा ओ शेप का होता है, अदर मैटर। हाँ डन, याद हो गए, ठीक है। इसको दो तीन बार देखना वीडियो को, इसको रिपीट कर कर देखना है, खुद लिख के रिपीट करना हो जाएगा यार। One forty subsection five six seven duty of auditor government company separately discuss later, discuss later, फालतू चीजें। सेक्शन वन फोर्टी सबसेक्शन कारो फालतू चीजें ऑलरेडी कारो के अंदर मैंने बता दिया। One forty three subsection twelve for fraud reporting discuss later. चलो हटो, अब डिस्कस लेटर शुरू करते हैं अपन। डिस्कस लेटर मैंने बोला गवर्नमेंट कंपनी के केस के अंदर पावर राइट क्या होती है सी एंड एजी की, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पीएसयू चैप्टर के अंदर भी बहुत बार क्वेश्चन इसका आएगा। सी एंड एजी मैंने बोला था गवर्नमेंट कंपनी के पिताजी होते हैं, पापा होते हैं, दादा होते हैं, परदादा होते हैं, जो भी होते हैं, हर चीज में सी एंड एजी उंगली करता है गवर्नमेंट कंपनी के, ठीक है। तो सी एंड एजी की क्या पावर राइट ड्यूटी होती है गवर्नमेंट कंपनी के केस के अंदर, audit के केस के अंदर। सी एंड एजी के अंदर ये सबसेक्शन याद कर लो, सबसेक्शन फाइव सिक्स सेवन, one forty three subsection five six seven, one forty three subsection five six seven. क्या क्या राइट एंड ड्यूटी होती है गवर्नमेंट कंपनी की? एक तो होती है, अपन ने स्टार्टिंग के सेक्शन पढ़े थे वन थर्टी नाइन वाले, वन थर्टी नाइन सेक्शन के अंदर अपन ने बोला था फर्स्ट auditor भी वही अपॉइंट करेगा गवर्नमेंट कंपनी का सी एंड एजी, और सबसीक्वेंट auditor भी वही अपॉइंट करेगा। दो राइट एंड ड्यूटी तो वो हो गए सी एंड एजी के, ठीक है, दो तो वो याद रखो अपॉइंटमेंट वाले। फिर एक और ये अब ये हो गया फाइव सिक्स सेवन, ये भी अपन को देने पड़ेंगे फाइव सिक्स सेवन। गवर्नमेंट कंपनी के audit के केस के अंदर सी एंड एजी बताएगी कि कंपनी की audit कैसे करनी है, सी एंड एजी डायरेक्ट करेगी auditor को कंपनी की audit कैसे करनी है, और वो फिर auditor उसकी डायरेक्शन मान के audit रिपोर्ट उसको सबमिट कर देगा, उसकी डायरेक्शन मान के audit रिपोर्ट उसको सबमिट कर देगा। Direct the auditor manner in which accounts to be audited, direct the auditor manner in which account to be audited and auditor shall submit the audit report to the C and AG. Direct करेगा सबसे पहले तो सी एंड एजी बताएगा कि ऐसे ऐसे audit करो, इसकी ऐसे ऐसे audit करो, तो डायरेक्ट सी एंड एजी के पास पावर है उसकी auditor को समझाने की ऐसे ऐसे audit करो, डायरेक्ट the auditor, फिर जो auditor जो रिपोर्ट इशू करेगा वो सी एंड एजी को दे देगा। वन फोर्टी थ्री सबसेक्शन फाइव, ये सबसेक्शन फाइव के अंदर था डायरेक्ट the auditor. Subsection six के अंदर है सप्लीमेंट्री audit, सबसेक्शन सेवन के अंदर है टेस्ट audit. इस सी एंड एजी के पास पावर है कि वो चाहे तो सप्लीमेंट्री audit भी करा सकता है within sixty days of receipt of audit report. Audit report milli, नॉर्मल audit रिपोर्ट जो company auditor ने दी उसको वो ली, उसको सी एंड एजी को लगता है कि इसकी एक सप्लीमेंट्री audit और होनी चाहिए, एक सप्लीमेंट्री audit कि इस चीज की रिवेन्यू की या किसी भी चीज की एक सप्लीमेंट्री audit मैं और चाहता हूं कि एक सप्लीमेंट्री audit करो, मुझे इसके ऊपर रिलाई नहीं हो रहा, मुझे लग रहा है इस auditor की रिपोर्ट गलत है, कुछ छूट चुका है, तो वो चाहता है सप्लीमेंट्री रिपोर्ट करा सकता है जिस भी बंदे से वो चाहे, जिस भी बंदे से वो चाहे। कब तक? Within sixty days from date of receipt of audit report. ये वाली audit रिपोर्ट जैसे ही मिली उसको, उसके विद इन सिक्सटी डेज के अंदर वो सप्लीमेंट्री audit भी करवा सकता है। तो कंडक्ट सप्लीमेंट्री audit, फिर जो सप्लीमेंट्री audit होने के बाद जो भी कमेंट होंगे सी एंड एजी के, वो कमेंट सबको देने पड़ेंगे जिन जिनको फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिया है, जिन जिनको फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिया है वो जिन जिनको कॉपीज भेजी है फाइनेंशियल स्टेटमेंट की, उन उनको सप्लीमेंट्री audit की रिपोर्ट और सी एंड एजी के कमेंट भी भेजो सप्लीमेंट्री audit के, ठीक है। तो ये हो गया सी एंड एजी डायरेक्ट, ये हो गया सप्लीमेंट्री audit करा सकती है, सी एंड एजी डायरेक्ट कर सकती है auditor को, सी एंड एजी सप्लीमेंट्री audit करा सकती है सिक्सटी डेज के अंदर, याद कर लेना सिक्सटी डेज के अंदर। और C and AG test audit भी करा सकती है, किसी भी टेस्ट audit, किसी भी मैटर के छोटा छोटा टेस्ट audit, टेस्टिंग सैंपल कर लिए, टेस्ट audit भी करा सकती है without any time limit, may may order test audit.
ठीक है, टेस्ट audit भी करा सकती है। क्या क्या कर सकती है, उसकी क्या पावर हो गया, direct the auditor, direct the auditor कैसे audit करनी है, और सप्लीमेंट्री audit करा सकती है, टैक्स audit करा सकती है, टेस्ट audit करा सकती है। Subsection 5 6 7, 143 subsection 5 6 7, done. चलो नीचे आ जाओ। Duty of fraud reporting 143 subsection 12 companies act. Fraud reporting के केस के अंदर 143 सबसेक्शन 12 के अंदर auditor की क्या ड्यूटी होती है। कोई भी फ्रॉड हो जाता है कंपनी का, कंपनी में कोई फ्रॉड हो रहा है, जो फ्रॉड कंपनी पे हो रहा है, कंपनी पे हो रहा है एम्प्लॉयज और ऑफिसर के द्वारा। केवल ये सेक्शन किसके लिए डील करता है, एम्प्लॉयज और ऑफिसर। एम्प्लॉयज और ऑफिसर, नॉट आउटसाइडर। अगर आउटसाइडर कंपनी पे फ्रॉड कर रहा है तो यहां पे रिपोर्टिंग नहीं देनी, वो कारों पे देनी है। पर अगर एम्प्लॉयज और ऑफिसर फ्रॉड कर रहे हैं कंपनी पे, कंपनी के असेट कैश उठा उठा के घर पे ले जा रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, फ्रॉड कर रहे हैं कंपनी पे, गलत गलत एंट्रियां पास कर रहे हैं, बड़ी बड़ी गलत गलत करोड़ों की, तो 143 सबसेक्शन 12 पे रिपोर्ट होगा। ऑफिसर और एम्प्लॉय जो कंपनी पे फ्रॉड कर रहे हैं, कंपनी पे फ्रॉड कर रहे हैं, 143 सबसेक्शन 12 के अंदर उसकी रिपोर्टिंग करनी है अपन को। अब फ्रॉड का अमाउंट 1 करोड़ से कम है या 1 करोड़ से ज्यादा है, वो देखो, 1 करोड़ 1 करोड़ से ज्यादा कम है या फिर 1 करोड़ है, 1 करोड़ है या 1 करोड़ से ज्यादा है, ऐसा वाला देख लो। अगर 1 करोड़ से कम है तो 2 दिन के अंदर ओनली audit कमेटी और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को बता दो। Auditor को क्या करना है, 2 दिन के अंदर अंदर ओनली audit कमेटी और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को बताना है, 2 दिन के अंदर, जैसे उसको फ्रॉड पता पड़ा उसके 2 दिन के अंदर अंदर रिपोर्ट टू audit कमेटी या फिर board of director. Audit committee को बताना होता है, पर audit कमेटी कंस्टिट्यूट नहीं हो रही है तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को बता दो। Audit कमेटी को बताना, अगर audit कमेटी कंस्टिट्यूट नहीं है तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को बता दो। Within 2 days of knowledge of fraud, within 2 days of knowledge of fraud, knowledge of fraud जब से हुआ उसके 2 दिन के अंदर अंदर किसको, <laughs> बीओडी और audit कमेटी को बताना है अपन को। क्या क्या बताना है कि भाई किस टाइप का फ्रॉड था, नेचर क्या था, अमाउंट क्या था, पार्टीज कौन कौन इन्वॉल्व थी, नेचर क्या था, अमाउंट क्या था, पार्टीज कौन कौन इन्वॉल्व थी, nature parties amount, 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 इसको यहाँ पे काट देना, ये वाली चीज काट दो, nature parties amount, nature parties amount, nature parties amount. 2 दिन के अंदर अंदर फ्रॉड पता होने के, अगर 1 करोड़ से कम का फ्रॉड है तो 2 दिन के अंदर अंदर auditor को, board of director audit committee को बताना है कि भाई ये फ्रॉड कमिट हो चुका है ऑफिसर कंपनी के अंदर, ऑफिसर और एम्प्लॉय के द्वारा करा गया ये फ्रॉड है 1 करोड़ से कम का, board of director audit committee को बता दो नेचर पार्टीज अमाउंट, ठीक है। और साथ में जो बोर्ड रिपोर्ट होगी, अब कंपनी को कंपनी डिस्क्लोज करेगी, बोर्ड रिपोर्ट जब इशू करेगी ना बाद में कंपनी, तो बोर्ड रिपोर्ट के अंदर वो डिस्क्लोज करेगी नेचर अमाउंट पार्टीज क्या थी और उन्होंने कंपनी ने क्या रेमेडियल एक्शन लिया इस फ्रॉड के अगेंस्ट, उस एम्प्लॉय को बाहर निकाल दिया, अब हमने ये फाइनेंशियल कंट्रोल, अब हमने ये इंटरनल कंट्रोल लगा दिया कि ये फ्रॉड वापस नहीं हो पाएगा, उस तरह की चीजें। तो क्या बोर्ड रिपोर्ट के अंदर भी बतानी पड़ेगी ये चीज कंपनी को अंदर की ये नेचर पार्टी और अमाउंट था और ये हमने अब एक्शन ले लिया, रेमेडियल एक्शन नहीं ये लिया। अब अगर 1 करोड़ से ज्यादा या 1 करोड़ का फ्रॉड है तो भाई मैटर बड़ा है, सीजी को रिपोर्टिंग जाएगी इसकी, किस पे रिपोर्टिंग जाएगी, सीजी को, सेंट्रल गवर्नमेंट को रिपोर्टिंग देनी पड़ेगी भाई 1 करोड़ या 1 करोड़ से ज्यादा का रिपोर्ट है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, 2 दिन के अंदर अंदर बोर्ड और audit कमेटी को पहले तो रिपोर्ट कर देंगे, उनको बोलेंगे भाई तुम लोग 45 दिन के अंदर अंदर तुम्हारा रिप्लाई दोगी, तुम क्या कहना चाहते हो इसके बारे में, जो भी तुम कहोगे मैं तुम तुमने जो स्टेटमेंट दिया उस स्टेटमेंट को साथ और ये जो मैंने फ्रॉड पकड़ा है वो दोनों चीजें मैं सीजी को भेज दूंगा, उस सीजी को भेज दूंगा मैं, ठीक है। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, मेरे को सेंट्रल गवर्नमेंट को रिपोर्टिंग करनी है ना, तो मैं पहले तो दो दिन का, दो दिन के अंदर अंदर मैं बोर्ड और audit कमेटी को भेजूंगा कि भाई तुम तुम्हारे कमेंट, तुम्हारे ऑब्जर्वेशन, तुम्हारी जांच पड़ताल कर लो कि ये फ्रॉड क्यों कमिट हुआ, कैसे हुआ, किस लिए हुआ, तुम्हारे नॉलेज में था नहीं था, जितनी भी चीजें हैं मैं उनसे रिप्लाई सीख करूंगा। उनका रिप्लाई आ जाना चाहिए 45 डेज के अंदर अंदर। अगर 45 डेज के अंदर अंदर उनका रिप्लाई आ गया तो उनके रिप्लाई के साथ प्लस जो मेरी रिपोर्ट थी, मेरी रिपोर्ट प्लस उनका रिप्लाई मैं भेज दूंगा सीजी को 15 दिन के अंदर अंदर। ये 45 प्लस 15 हो गया यहाँ पे, 15 दिन के अंदर अंदर। अगर उनका रिप्लाई नहीं आया, 45 दिन के अंदर उनका रिप्लाई नहीं आया, तो मैं रिपोर्ट भेज दूंगा और साथ में नोट लिख दूंगा कि भाई मैंने तो उनको बोला 2 दिन के अंदर अंदर, पर उनका 45 दिन के अंदर रिप्लाई अभी तक नहीं आया है, ठीक है, वो मैं सीजी को भेज दूंगा। मेरे को सीजी पर दोनों केस में रिपोर्ट करना ही करना है, ठीक है। तो अब 1 करोड़ से छोटा रिपोर्ट है तो केवल auditor को किसको रिपोर्ट करना है, board of director audit committee, ठीक है। Audit कमेटी को करना है मेनली, पर audit कमेटी कंस्टिट्यूट नहीं हुई तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर 1 करोड़ से ज्यादा है तो उनको तो 2 दिन में रिपोर्ट करना ही करना है, 45 दिन के अंदर का टाइम देना है, 45 दिन के बाद उनको टाइम नहीं हुआ तो सीजी को रिपोर्ट करना पड़ेगा 45 दिन के बाद उनको, ठीक है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट को भी रिपोर्ट करना पड़ेगा 1 करोड़ या 1 करोड़ से ज्यादा का फ्रॉड हुआ तो। Nature parties amount, nature parties amount, ठीक है। कैसे रिपोर्ट करना है, फालतू चीज है वैसे तो, पर एक बार चलो देख लो। सेंड uh, करना है अपन को सेक्रेटरी ऑफ एमसीए को, सील्ड कवर के अंदर auditor भेजेगा एमसीए को, इसको भेजेगा सेक्रेटरी ऑफ एमसीए को सील्ड कवर के अंदर, कवर करके सील करके। कैसे भेजेगा, आरपीएडी को, registered post with acknowledgement due नाम के मतलब डाक होती है ना, registered post with acknowledgement due से भेजेगा या फिर स्पीड पोस्ट से भेजेगा। साथ में ईमेल भेज के कंफर्म भी करेगा बाद में कि आपको मिल गया ना जो मैंने स्पीड पोस्ट से भेजा था, ये ईमेल कंफर्मेशन मिलेगा, लेटर हेड ऑफ auditor होगा, एडीटी 4 में भेजेगा, ठीक है। नॉर्मल पॉइंट है, एमसीक्यू के लिए देख लेना। ये जो फ्रॉड रिपोर्टिंग है, फ्रॉड रिपोर्टिंग कॉस्ट auditor पे भी लगती है, सेक्रेटरी auditor पे भी लगती है, company audit पे तो लग रही है, साथ में फ्रॉड रिपोर्टिंग कॉस्ट auditor पे भी लगती है, सेक्रेटरी auditor पे भी लगती है। अगर उनको भी कोई फ्रॉड मिला, उन लोगों को भी कोई फ्रॉड मिला तो उनको भी ये रिपोर्ट करनी है, ये रिपोर्ट करनी ही करनी है। अगर नहीं करा तो इतना फाइन है, 5 लाख ऑन लिस्टेड कंपनी, 1 लाख ऑन अदर कंपनी, ठीक है। मतलब ये auditor, कॉस्ट auditor और कंपनी सेक्रेटरी, अगर इन्होंने मतलब ये ये कंप्लाई नहीं करी फ्रॉड मिलने पे तो उनके ऊपर 5 लाख और 1 लाख की फाइन लगेगी, 5 लाख लिस्टेड कंपनी पे, 1 लाख अदर कंपनी पे, ठीक है। हम्म, खत्म होने वाला है, फटाफट फटाफट। Audit of branch office, branch office की audit कौन करेगा, कैसे करेगा? ब्रांच ऑफिस के केस के अंदर power of company auditor audit होगा। ब्रांच, ब्रांच audit होती है ना, ब्रांच audit इंडियन ब्रांच है, अगर इंडियन ब्रांच है तो कौन audit करेगा ब्रांच की? या तो जो कंपनी, जो मेन कंपनी है, मेन कंपनी का auditor है जो हेड ऑफिस का, वो ही चाहे तो वो audit कर ले, या फिर other person qualify under section 141, कोई दूसरा सीए चार्टर्ड अकाउंटेंट जो क्वालिफाई 141 के अंदर, वो भी ब्रांच audit कर सकता है, ठीक है। फॉरेन ब्रांच के अंदर या तो company auditor करेगा या फिर अदर पर्सन करेगा, ये दोनों पॉइंट। या फिर फॉरेन ब्रांच है तो हो सकता है वहां पे चार्टर्ड अकाउंटेंट की जगह वहां पे सीपीए चलते हो या दूसरे बंदे जो उनके लॉ के हिसाब से क्वालिफाई हो audit करने के लिए, वो बंदा audit करेगा। वहां पे चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं, मतलब वहाँ पे सीपीए क्वालिफाई होते हैं ना audit करने के लिए, तो सीपीए ने उधर की audit करी फॉरेन ब्रांच की तो भी चलेगा, ठीक है। Duty of branch auditor, branch auditor की रिपोर्ट ड्यूटी है कि वो रिपोर्ट बनाए, ब्रांच audit की रिपोर्ट बनाए और उस ब्रांच audit की रिपोर्ट को company auditor को भेजे, जो मेन auditor है उस company auditor की रिपोर्ट को भेजे, और company auditor की ड्यूटी है कि वो उस रिपोर्ट को पढ़े ध्यान से उसको ऑब्जर्वेशन करे। फर्दर जो फ्रॉड रिपोर्टिंग है वो ब्रांच auditor को भी देखनी पड़ेगी, अगर कोई फ्रॉड मिला तो ब्रांच auditor को भी वो फ्रॉड उनको कंप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो और फर्दर एस ए 600 की रिक्वायरमेंट कंप्लाई कर लेना using the work of another auditor, ठीक है। Fine penalties on auditor, fine penalty on auditor ये काम का है, वैसे ये ये वाला ज्यादा इंपॉर्टेंट है कंपेरेटिव टू ये, पर पढ़ दोनों लोग। कंपनी और ऑफिसर पे कब फाइन लगेंगे, अगर सेक्शन 141 के अकॉर्डिंग अगर उन्होंने कॉन्ट्रावेन करा, ये ये सेक्शन, ये ये सेक्शन कॉन्ट्रावेन करा, section 139 appointment of auditor, appointment of auditor board of director करना को करना चाहिए था फर्स्ट बार में, पर मेंबर ने कर दिया फर्स्ट auditor, सेकंड बार के अंदर मेंबर को करना चाहिए था पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने अपॉइंट कर दिया, रिमूव कर दिया, रिमूवल की जितनी भी प्रोसेस थी वो फॉलो नहीं करी, क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन, डिस्क्वालीफाई था बंदा तो भी उसको अपॉइंट कर लिया, रिम्यूनरेशन लिमिट से ज्यादा दे दी, power and duty of auditor, service not render, और जो सर्विस नहीं ले सकते थे auditor की वो भी सर्विस ले ली, साइन के auditor, auditor to attend GM, auditor को जीएम अटेंड करने के लिए नोटिस ही नहीं भेजा। अगर ऐसा कोई कॉन्ट्रावेंशन कंपनी कर रही है तो कंपनी पे क्या फाइन है भाई, पच्चीस हजार से पांच लाख तक का फाइन है, पच्चीस हजार से पांच लाख तक का कंपनी पे फाइन है, कंपनी पे पच्चीस हजार से पांच लाख तक का फाइन है। और जो ऑफिसर है जिसने डिफॉल्ट कराया, जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी ये काम करने की, उसने डिफॉल्ट कराया, उसके ऊपर दस हजार से एक लाख तक का। कंपनी पे ज्यादा फाइन होगा, कंपनी बड़ी होती है, ऑफिसर छोटा होता है तो ऑफिसर पे छोटा फाइन होगा, दस हजार से एक लाख तक का, पच्चीस हजार से पांच लाख, दस हजार से एक लाख, इंप्रिजनमेंट अप टू एक ईयर और बोथ, पच्चीस हजार से पांच लाख कंपनी पे फाइन, इसके ऑफिसर के ऊपर दस हजार से एक लाख और इम्प्रिजनमेंट और बोथ, और इम्प्रिजनमेंट और बोथ, या तो इम्प्रिजनमेंट या फाइन या फिर दोनों, ठीक है, या तो इम्प्रिजनमेंट या फाइन या फिर दोनों। अब जो auditor पे है, अगर उन्होंने auditor ने वॉयलेट करा सेक्शन 139 अपॉइंटमेंट की कोई भी कंडीशन वॉयलेट करी अपॉइंटमेंट का सेक्शन, या फिर power and duty of auditor appointment करी, या फिर 144 जो सर्विस रेंडर नहीं करनी थी वो रेंडर कर दी, या 145 साइनिंग ऑफ audit रिपोर्ट के अंदर उन्होंने कोई लोचा करा है, तो उसके ऊपर कितना पेनल्टी लगेगी, इंपॉर्टेंट सेक्शन है ये वाला, ध्यान रखना। इन केस अनविलफुल डिफॉल्ट, गलती से हो गया, और एक है कि विलफुल डिफॉल्ट, जानबूझ के करा, पता था तो भी करा कि मेरे को फ्रॉड करना था या इच्छा नहीं हो रही थी, तो अनविलफुल है तो पच्चीस हजार से पांच लाख तक की फाइन या फिर four times of remuneration whichever is less, whichever is less, पच्चीस हजार से पांच लाख तक का फाइन, कुछ भी लगा दे, पच्चीस हजार से पांच लाख तक का कुछ भी लगा दिया, या फिर four times of remuneration whichever is less, पच्चीस हजार से पांच लाख तक और four times of remuneration whichever is less. पर विलफुल डिफॉल्ट था तो भाई बड़ा कांड होगा, तो, तो जेल भी भेजेंगे और फाइन भी लगाएंगे, तो, तो जेल भी भेजेंगे और फाइन भी लगाएंगे, एक साल तक की जेल भी भेजेंगे और फाइन कितना लगाएंगे, पच्चीस हजार, पच्चीस हजार तो ये लिमिट तो सेम ही है, पच्चीस पच्चीस हजार, पर मैक्सिमम के अंदर 25 लाख और 8 टाइम्स ऑफ रिम्यूनरेशन, 25 लाख और 8 टाइम्स ऑफ रिम्यूनरेशन, यहाँ पे 4 टाइम्स था, यहाँ पे 8 टाइम कर दिया, 25 लाख और 8 times of remuneration whichever is less, minimum पच्चीस हजार, मैक्सिमम पच्चीस लाख या फिर 8 times of remuneration whichever is less. तो पच्चीस, विलफुल नॉन विलफुल डिफॉल्ट है, विलफुल नहीं था वो, पच्चीस हजार से पांच लाख, फोर टाइम और फोर लाख और फोर टाइम्स ऑफ रिम्यूनरेशन। अगर विलफुल था तो एक साल की जेल प्लस मिनिमम पच्चीस हजार, मैक्सिमम पच्चीस लाख और eight times of remuneration whichever is less, ठीक है। अगर कन्विक्ट हो गया, यहाँ पे एक साल के अंदर कन्विक्ट हो गया वो, तो उसको रिफंड भी करनी पड़ेगी रिम्यूनरेशन, और कोई भी डैमेज हुआ है कंपनी को, स्टैट्यूटरी बॉडी को, मेंबर क्रेडिटर को, तो वो डैमेज भी उसको पे करना पड़ेगा auditor को।
फर्दर अगर audit के अंदर ये हुआ है, मतलब ये सारा कि auditor की गलती थी, तो सिविल लाइबिलिटी और क्रिमिनल लाइबिलिटी के बीच में डिफरेंस तुमको पता होगा ना, ठीक है। चलो सिविल लाइबिलिटी एक तरह से मान लो कि ये फाइन पेनल्टी के रिलेटेड लाइबिलिटी है और ये मान लो जेल के रिलेटेड है, तो सिविल लाइबिलिटी तो होगी वो सारे पार्टनर की और फर्म की होगी, पर जेल कौन जाएगा, वो केवल कंसर्न पास जाएगा, जिसकी गलती थी केवल जेल तो हो ही जाएगा, ठीक है। हम्म, हम्म, तो cost record and cost audit ये क्या होता है sir? Cost record and cost audit ये सेक्शन 148 रूल 14 होता है। सेक्शन 148 याद रख लो, उतना ही काफी है। 138 इंटरनल audit का था, 138 इंटरनल audit का था, 139 अपॉइंटमेंट का था, 140 रिमूवल का था, 141 क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन का था, ठीक है। ये ये काम के सेक्शन थे। अब उसके बाद और एक 143 पावर एंड ड्यूटीज का था, 143 सबसेक्शन 1 प्रोप्राइटरी मैटर, 143 subsection 3 other than proprietary matter जो इंक्वायरी थी, और 143 सबसेक्शन 12 फ्रॉड रिपोर्टिंग का था, और 148 अब है cost record and cost audit का। Cost record and cost audit फटाफट उड़ाते हैं। इसके अंदर जो एमसीक्यू पॉइंट है मैं उस पर ध्यान दूंगा। अभी अभी मैं फटाफट उड़ा रहा हूँ, ये कुछ ज्यादा काम का नहीं, जो मैं जो मैंने हाईलाइट करेंगे वो, वो तुमको पढ़ने को मिला एमसीक्यू पर्पस के लिए। मैं बता दूंगा एमसीक्यू कहाँ कहाँ से आ सकते हैं, ठीक है। सीजी सेंट्रल गवर्नमेंट बोल सकता है कॉस्ट रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए, तो कॉस्ट audit है और एक कॉस्ट रिकॉर्ड। कॉस्ट रिकॉर्ड मतलब बुक्स ऑफ अकाउंट्स, कॉस्ट के related books of accounts. Central government कुछ प्रिस्क्राइब कर दे इन इन कंपनियों को, कंपनियां बता दी कि इन इन कंपनियों को अपना कॉस्ट का रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा कि कितनी मैन पावर थी, कितनी मैन पावर पे कॉस्ट लगी, कितनी रॉ मटेरियल पे कॉस्ट लगी, या कितनी अदर रिलेटेड कॉस्ट लगी। तो वो बता देगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट बोल देगा कि इसका कॉस्ट रिकॉर्ड, कॉस्ट की बुक्स आप अलग से मेंटेन करो, प्रिस्क्राइब कर देगा कुछ कुछ कंपनीज, प्रिस्क्राइब कर देगा कुछ कुछ कंपनीज, उन उनको मटेरियल लेबर अदर कॉस्ट को बुक्स ऑफ अकाउंट में अलग से दिखाना पड़ेगा। अब ये ठीक है, फालतू चीजें, फालतू चीजें, फालतू चीजें, मतलब बिना फालतू उलझो मत, बिना फालतू बड़े बड़ा हो जाएगा, फालतू चीजें देख लेना तुम एक बार वन टाइम रीड कर लेना। हाँ ये एक बार देख लो किन किन कंपनियों को cost record including foreign companies, foreign companies को भी कॉस्ट रिकॉर्ड करना है। अगर एमसीक्यू में बोले कि फॉरेन कंपनी इसलिए कॉस्ट रिकॉर्ड मेंटेन नहीं कर रही, तो अपन लिखेंगे नहीं भाई गलत है, फॉरेन कंपनीज को भी कॉस्ट रिकॉर्ड मेंटेन करना है, ठीक है। तो अब दो तरह की कंपनियां इन्होंने बाइफिकेट करी है इसके पर्पस, एक तो होता है रेगुलेटेड सेक्टर, एक तो non regulated sector. Regulated sector में कौन कौन सी कंपनीज आती है, इसके अंदर आएगा खाना गाड़ी, खाना गाड़ी, ठीक है, खाना गाड़ी मोबाइल, जो जीवन की नेसेसिटी है, जीवन की नेसेसिटी है, जीवन की नेसेसिटी क्या क्या है, खाना गाड़ी मोबाइल, क्या क्या है भाई जीवन की नेसेसिटी, मेरे लिए तो आजकल यही हो गई है, खाना गाड़ी मोबाइल, जीवन की नेसेसिटी क्या है, खाना गाड़ी मोबाइल। अब सबसे पहले लोग खाना, खाने में क्या चीजें, दो चीजें, शुगर और ड्रग्स और फार्मा। खाना, गाड़ी किस किस से चल सकती है, गाड़ी आजकल चल सकती है भाई इलेक्ट्रिसिटी से, पेट्रोल से, फर्टिलाइजर से, इलेक्ट्रिसिटी पेट्रोल फर्टिलाइजर, ये ये इस इस तरह की अगर इंडस्ट्री है, इस तरह की इंडस्ट्री को रेगुलेटेड सेक्टर कहते हैं कुल मिला के। खाना गाड़ी मोबाइल, खाना शुगर खाएंगे, ड्रग्स खाएंगे, ये गाड़ी किस किस से चल सकती है, इलेक्ट्रिसिटी पेट्रोल फर्टिलाइजर, ठीक है। खाना गाड़ी मोबाइल, मोबाइल मतलब टेलीकम्युनिकेशन, मोबाइल मतलब टेलीकम्युनिकेशन, खत्म। उसके अलावा बाकी के non regulated sector, non regulated sector बड़े बड़े सेक्टर और एक टी रबड़, बड़े बड़े सेक्टर और टी रबड़, बड़े सेक्टर मतलब आयरन स्टील रबड़ सीमेंट।
ठीक है। और टी भी इधर ही आता है, वैसे टी भी जोड़ देना यहाँ पे। Iron steel rubber cement tea, iron steel rubber cement tea, iron steel rubber cement tea, iron steel iron steel rubber cement, ये घर घर बनाने के काम नहीं आती ये चीजें, आयरन स्टील सीमेंट वैसी चीजें, रबर और एक टी, चाय पीना, ठीक है। जिन इन इनको रेगुलेटेड नॉन रेगुलेटेड का जिनका टर्नओवर 25 करोड़ से ज्यादा है, 35 करोड़ से ज्यादा, सॉरी 35 करोड़ से ज्यादा है, उन उनको कॉस्ट रिकॉर्ड रखने। रेगुलेटेड हो चाहे नॉन रेगुलेटेड हो, इनका टर्नओवर अगर 35 करोड़ से ज्यादा है तो उनको कॉस्ट रिकॉर्ड रखने हैं। अगर इनका टर्नओवर 35 करोड़ से ज्यादा है तो उनको कॉस्ट रिकॉर्ड रखने हैं 35 crore immediately preceding the financial year, immediately preceding the financial year. तो कॉस्ट रिकॉर्ड कब मेंटेन करने हैं? 35 करोड़ की लिमिट है, 35 करोड़ की लिमिट है। अब कॉस्ट audit कब करनी है? कॉस्ट रिकॉर्ड, यहाँ पे तो केवल कॉस्ट रिकॉर्ड मेंटेन करना है, अब उन कॉस्ट रिकॉर्ड की audit कब करानी है? 35 करोड़ की लिमिट उधर थी, इधर याद करो 25 35 50 100, 25 35 50 100, 25 35 50 100, कैसे याद करना है? 25 35 50 100, ऐसे ही फॉर्मेट याद कर लो, 25 35 50 100, 25 35 50 100, 25 35 50 100, 25 35 50 100। अगर टर्नओवर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का, पिछले फाइनेंशियल ईयर का turnover regulated sector non regulated sector दोनों सेक्टर के अलग अलग audit है ना, अगर रेगुलेटेड सेक्टर का टर्नओवर सारे प्रोडक्ट को मिला के 50 करोड़ है एंड दोनों कंडीशन पूरी होनी चाहिए, एंड इंडिविजुअल प्रोडक्ट का 25 करोड़ है। इंडिविजुअल प्रोडक्ट मतलब जैसे केवल टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर है, टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर टेलीकम्युनिकेशन के साथ साथ बाकी सेक्टर में भी डील करता है, तो टेलीकम्युनिकेशन का मतलब इंडिविजुअल प्रोडक्ट या सर्विसेज का 25 करोड़ हो गया, और टेलीकम्युनिकेशन प्लस जो अदर सर्विसेज में भी वो कंपनी डील करती है, टोटल टर्नओवर 50 करोड़ है। अगर दोनों की दोनों कंडीशन फुलफिल हो गई, इंडिविजुअल का टर्नओवर, इंडिविजुअल प्रोडक्ट का टर्नओवर भी एग्जीड हो गया और टोटल टर्नओवर भी एग्जीड हो गया, तो ही audit लगेगी, दोनों एंड लगा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो ऑल इंडिविजुअल का 25 करोड़ ज्यादा हो गया और ऑल का 50 करोड़ से ज्यादा हो गया, 25 35 50 100 लिमिट ऐसे याद रखनी है अपन को। तो रेगुलेटेड, अगर रेगुलेटेड पे audit लग जाएगी, और नॉन रेगुलेटेड पे audit कब लगेगी? जब 35 करोड़ से एग्जिट हो गया और 100 करोड़ पे एग्जिट हो गया। इंडिविजुअल का टर्नओवर 35 करोड़ से एग्जिट हो गया प्लस ऑल प्रोडक्ट का टर्नओवर 100 करोड़ से ऊपर हो गया, दोनों कंडीशन पूरी हो गई तो audit भी लग जाएगी। फिर आपको कॉस्ट रिकॉर्ड मेंटेन करने के साथ साथ audit भी लगानी है, ठीक है। और audit कब नहीं करानी, एग्जेम्पशन कब है भाई audit नहीं करानी, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है एमसीक्यू के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट। जब आपका रिवेन्यू एक्सपोर्ट से ग्रेटर देन 75% ऑफ इट्स रेवेन्यू आ रहा है फॉरेन एक्सचेंज में, एक्सपोर्ट कर रहे हो फॉरेन एक्सचेंज में, इंडिया का कैश रिसीव नहीं होना चाहिए, फॉरेन का कैश रिसीव होना चाहिए। फॉरेन एक्सचेंज में आप एक्सपोर्ट कर रहे हो एक्सीडिंग 75%, इक्वल टू नहीं भाई, exceeding 75% of total revenue, exceeding 75% of total revenue अगर आपका ऐसा हो रहा है तो आपको एग्जाम कर देंगे, आपको audit, कॉस्ट audit नहीं करानी, आपको कॉस्ट audit नहीं करानी। या फिर आप एसईजेड के अंदर डील कर रहे हो, एसईजेड का काम भी एक्सपोर्ट का ही होता है, पूरा का पूरा सेल एक्सपोर्ट की होती है, तो भी आपको audit नहीं करानी। या फिर आप जनरेट कर रहे हो इलेक्ट्रिसिटी फॉर कैप्टिव कंजम्पशन, मेरा काम है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन का, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन का काम है फॉर कैप्टिव कंजम्पशन। अब बहुत से लोगों को कैप्टिव कंजम्पशन का मतलब पता नहीं होता और वो कैप्टिव कंजम्पशन कैप्टिव कंजम्पशन करके रट्टे मार के चले जाते हैं। कैप्टिव कंजम्पशन का मतलब होता है एक यूनिट इलेक्ट्रिसिटी बना रही है, दूसरी यूनिट उसी कंपनी की दूसरी यूनिट इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम कर रही है, तो वो जो मैं इलेक्ट्रिसिटी बना रहा हूं वो मैंने दूसरी दूसरी यूनिट के लिए ही बना रहा हूँ, इंटरनल कंजम्पशन हो रहा है मेरा, तो उसको बोलते हैं कैप्टिव कंजम्पशन। एक्सपोर्ट 75% से ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज में एसईजेड में डील करता हूं, या फिर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहा हूं मैं कैप्टिव कंजम्पशन के लिए, इनमें से कोई भी केस पूरा हो गया मेरा तो कॉस्ट audit मुझ पर नहीं लगेगी। कॉस्ट auditor कौन बन सकता है भाई? कॉस्ट auditor company auditor नहीं बन सकता, कॉस्ट auditor company auditor नहीं बन सकता, जो 139 के अंदर company auditor था सीए, वो नहीं बन सकता, सीए नहीं बन सकता, ये कॉस्ट अकाउंटेंट बनेगा जो आईसीएमएआई का होता है, आईसीए वाला नहीं, आईसीएमएआई वाला जो कॉस्ट अकाउंटेंट होता है वो बन सकता है, ठीक है। कौन अपॉइंट करेगा? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेगा। रिम्यूनरेशन भी देख लो, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेगा, रेटिफाइड बाय सब्सिक्वेंट भी बाय शेयरहोल्डर, पढ़ लेना फालतू चीजें। अपॉइंटमेंट कब करना है? Shall be appointed within 180 days from commencement of, her financial year के 180 स्टार्ट होने के बाद, फाइनेंशियल स्टार्ट हो गया उसके 180 दिन के अंदर अंदर आपको अपॉइंट करना है कुल मिला के। और फिर जो रिपोर्ट होती है वो रिपोर्ट का मेन देखो, कॉस्ट auditor रिपोर्ट कब देगा? रिपोर्ट जो देगा ना वो 180 days from end of financial year, financial year खत्म हो गया उसके 180 दिन के बाद अंदर अंदर वो रिपोर्ट दे देगा, 180 दिन के अंदर अंदर रिपोर्ट दे देगा। जैसे ही वो रिपोर्ट अपने पास आ गई, 180 दिन के अंदर रिपोर्ट आ गई वो ईयर खत्म होने के बाद, तो 30 दिन के अंदर अंदर अपन को सीजी को, सेंट्रल गवर्नमेंट को भी वो रिपोर्ट सबमिट करानी है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को भी देनी है, मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को जैसी वो रिपोर्ट आ गई 180 दिन from close of financial year, तो 30 दिन के अंदर अंदर रिपोर्ट आती है, 30 दिन के अंदर अंदर अपन को वो कॉस्ट audit की रिपोर्ट भी सीजी को देनी है, सेंट्रल गवर्नमेंट को देनी है। आईएफसीएफआर बड़ा ही लेस इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पर एमसीक्यू के लिए कर लेना एक बार इसको। चलो मैं करा देता हूँ एक बार, फटाफट कराऊंगा पर इसको ये मैं याद करा देता हूँ। चलो आईएफसीएफआर क्या होता है? इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। सारी कंपनीज एक्सेप्ट फ्यू कंपनीज, मैं बता दूंगा कौन कौन सी कंपनी को नहीं, उनको फाइनेंशियल कंट्रोल जानते हो ना, इंटरनल कंट्रोल होता है कंपनी का कि पहले ये बंदा अप्रूव करेगा, फिर ये बंदा अप्रूव करेगा, फिर ये बंदा अप्रूव करेगा, या ऐसी हायरार्की, वरना कोई कंट्रोल ही नहीं है कंपनी के अंदर, कोई भी बंदा कैश उठा के ले जा रहा है, कोई भी बंदा चेक अप्रूव कर रहा है, तो ये वैसा वो होता है फाइनेंशियल कंट्रोल। पर एक होता है internal financial control over financial reporting. Financial reporting मतलब जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनने से आपकी बैलेंस शीट पी एंड एल बनने तक जितना भी आपको कंट्रोल लगाना है बुक्स की एंट्रीज पे, बुक्स की एंट्री कौन पास करेगा, कौन ऑथोराइज होगा, कौन इस एंट्री को अप्रूव करेगा, कौन फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएगा, और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग पे जितने भी फाइनेंशियल कंट्रोल लगते हैं उसके बारे में डील करता है, वो गाइडेंस नोट है। तो व्हाट इज आईएफसी? आईएफसी क्या? Internal financial control are policy and procedure, वो पॉलिसी एंड प्रोसीजर फॉर अपने बिजनेस को इफिशिएंटली कंडक्ट करने के लिए चाहिए होते हैं, असेट को सेफगार्ड करते हैं, फ्रॉड को बचाते हैं, accounting record accurate and complete रहते हैं इससे, और फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन रिलायबल रहती है अपनी। वो पॉलिसी एंड प्रोसीजर जिनसे ये सारे काम हो जाए उसको इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल कहते हैं। इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल कैसे याद करना है सर? याद करने की इसकी ट्रिक है, बिजनेस की असेट में कोई भी फ्रॉड ना हो, बिजनेस की असेट में, बिजनेस की असेट में कोई भी फ्रॉड ना हो, इसलिए हम अकाउंटिंग रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं जिससे हमको इंफॉर्मेशन मिले, इसलिए हम अकाउंटिंग रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं जिससे हमको इंफॉर्मेशन मिले। बिजनेस की असेट में कोई भी फ्रॉड ना हो, बिजनेस की असेट में कोई भी फ्रॉड ना हो, इसलिए हम अकाउंटिंग रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं रिलायबल इंफॉर्मेशन के लिए।
ये हो गया याद। अब ये हो गया आईएफसीएफआर। आईएफसीएफआर मतलब reliability of financial reporting for financial reporting जो कर रहे हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो बना रहे हैं वो प्रॉपर बनने चाहिए, रिलायबल होने चाहिए, उसके ऊपर जितने भी कंट्रोल रखते हैं, चाहे वो control related to maintenance of record हो, गैप को फॉलो करना है, अनऑथोराइज बंदा बुक्स में एंट्री एंट्री नहीं कर सकता, असेट वगैरह डिस्पोज ऑफ नहीं कर सकता, वो आईएफसीएफआर हो गया। आईएफसीएफआर कौन कौन बोलता है, किस कौन कौन से प्रोविजन आईएफसीएफआर के बारे में बोलते हैं, कि आईएफसीएफआर के बारे में थोड़ा सा भी जिक्र कौन कौन से करते हैं। सेक्शन 134, 143, 4 को इधर कर दो, 3 को इधर कर दो, ये 143 बन जाएगा। 133, 144, audit committee, 177, independent director, director. और अगर ऐसे भी याद नहीं हो रहा है तो तीन तो डायरेक्टर हो जाएंगे, एक, एक डायरेक्टर, दो डायरेक्टर, तीन डायरेक्टर और दो हो गए audit के रिलेटेड, तीन डायरेक्टर के रिलेटेड और दो audit के रिलेटेड। ये बोलते हैं आईएफसीएफआर के बारे में डील करते हैं। 134 बोलता है कि लिस्टेड कंपनी के केस में जो एक एनुअल रिपोर्ट बनती है उसके अंदर एक होता है director responsibility statement. Annual report के साथ साथ अटैच होता है वो डायरेक्टर रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेटमेंट, जिसमें डायरेक्टर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बताते हैं कि डायरेक्टर इस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल थे, उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी गई। वैसे ही 134 बोलता है कि डायरेक्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो डायरेक्टर रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेटमेंट में डाले कि आईएफसीएफआर हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी और हमने आईएफसीएफआर मेंटेन करा है ड्यूरिंग द ईयर. वैसे ही सेम auditor रिपोर्ट के अंदर बोलेगा, auditor, auditor बोलेगा कि हाँ भाई इन्होंने आईएफसीएफआर रखा था और operating effective during the year it was operating effectively, ठीक है, ऑपरेटिंग इफेक्टिवली ऑपरेट कर रहा था। सेम audit कमेटी auditor से कमेंट मांग सकती है आईएफसीएफआर पे, कोई भी audit कमेटी की इच्छा हुई बोल पूछ लेगी auditor से उठा के कि कभी भी कि आप आईएफसीएफआर सही चल रहा है नहीं चल रहा है या कुछ भी इशू। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को भी सेम इंश्योर करना है कि आईएफसीएफआर सही चल रहा है, डायरेक्टर रिपोर्ट में भी बताना है कि एडिक्वेट है आईएफसीएफआर, ये सब डील करता है। अब ये एप्लीकेबिलिटी किस पे होगी? एप्लीकेबल सब पे भाई, लिस्टेड एंड अनलिस्टेड कंपनी दोनों के ऊपर एप्लीकेबल है आईएफसीएफआर, दोनों के ऊपर एप्लीकेबल है, चाहे लिस्टेड कंपनी हो या अनलिस्टेड कंपनी हो, चाहे स्टैंड अलोन हो या सीएफएस हो, सब पे एप्लीकेबल हो, बट छोटी कंपनियों पे एप्लीकेबल नहीं है। छोटी कंपनियां मतलब वापस ओपीसी स्मॉल या फिर जिसका turnover as well as borrowing, turnover as well as borrowing, turnover 50 crore से कम हो, बोरिंग 25 करोड़ से कम हो। ये सेम लिमिट अपन ने आईएफसीएफआर के ऊपर भी पढ़ी थी जब अपन auditor की रिस्पॉन्सिबिलिटी देख रहे थे, आईएफसी आईएफसीएफआर पे उसको जब कमेंट करना था तो ये लिमिट अपन ने वापस पढ़ी थी कि ये लिमिट अगर है तो आईएफसीएफआर पे कमेंट उसको auditor को नहीं करना है, ठीक है। हम्म, अब not applicable to private companies which is OPC small private company जो ओपीसी हो स्मॉल हो या और जिसका turnover as well as borrowing, turnover भी कम है बोरिंग भी कम है, टर्नओवर 50 और बोरिंग 25, इससे कम है, ठीक है। अब पीरियड आईएफसीएफआर मतलब जो फाइनेंशियल कंट्रोल है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग का वो कब होना चाहिए, वो कंट्रोल जो हमने रख रखा है ड्यूरिंग द मेंटेन करके वो ड्यूरिंग द ईयर पूरे साल भर मेंटेन होना चाहिए भाई। ऐसा तो है ना कि केवल ईयर एंड पे मेंटेन हो। हाँ ठीक है, ईयर एंड पे हम हमारी चेकिंग बढ़ा देंगे, ईयर एंड पे हम चेकिंग बढ़ा देंगे, पर वो ऑपरेट तो ड्यूरिंग द ईयर होना चाहिए ना कि पूरे साल भर में पूरा का पूरा फाइनेंशियल कंट्रोल अपना अच्छा था, ठीक है। तो बैलेंस शीट डेट पे होना चाहिए, पर ensure testing during the financial year भी उसको चेक करना पड़ेगा अच्छे से। फर्दर कोई भी अगर ऐसी डेफिशिएंसी है जो ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर मिली अपन को, ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर कोई डेफिशिएंसी मिली इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल के अंदर, बट वो ईयर एंड तक आते आते मैनेजमेंट ने रेक्टिफाई कर दी कि अब वो गलती नहीं होगी, कंट्रोल उनके सुधार दिए, तो वो अपन को रिपोर्ट नहीं करनी, तो वो अपन को रिपोर्ट नहीं करनी क्योंकि वो गलती मैनेजमेंट सुधार चुकी है, क्योंकि वो गलती मैनेजमेंट सुधार चुकी है। ड्यूरिंग द ईयर कोई गलती मिली जो बैलेंस शीट डेट तक सही हो गई तो वो अपन को अनक्वालिफाइड ओपिनियन ही देना है, ठीक है।
नफरा, बस नफरा लास्ट टॉपिक है, उसके बाद क्वेश्चंस है, क्वेश्चन में देख लूंगा, अगर टाइम हुआ तो मैं करा दूंगा, वरना तुम कर लेना, सब कुछ हो जाएगा कॉन्सेप्ट होने के बाद, ऐसी भी कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट करे अपन। नफरा लास्ट टॉपिक है, इसको तो पूरा रटवाऊंगा मैं, क्योंकि शायद ये एग्जाम में तक एक ही बार नहीं है और मुझे लगता है कि ये साला आएगा कभी ना कभी एग्जाम में, तो मुझे आशा है पूरी आएगा। नफरा क्या है भाई? नफरा sir national financial reporting authority क्या है? ये है भाई आईसीआई का बाप, अब नॉट बाप, अपना बाप कोई नहीं है फिलहाल, अपनी बाप है आईसीआई वैसे तो, बट ऐसा हो रहा था ना कि आजकल फ्रॉड बहुत ज्यादा हो रहे थे, तो सेंट्रल गवर्नमेंट बोल रही थी भाई आईसीआई तुम सीए को संभाल नहीं पा रहे, सीए हर कहीं पे रिपोर्ट इशू कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो उन्होंने बोला कि भाई तुम, तुम तो सही से संभाल पा रहे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को, वो ना तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का कंप्लायंस हो रहा है ना ऑडिटिंग स्टैंडर्ड का कंप्लायंस हो रहा है। तो उन्होंने क्या करा, एक नफरा लिया है, नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी, उसके अंदर नफरा के अंदर बोल दिया उन्होंने, नफरा लिया है कि अब जितनी भी रेगुलेशन होगी सीए के रिलेटेड, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के रिलेटेड, पूरी नहीं, कुछ कुछ रेगुलेशन जो मैं आगे बताऊंगा, वो चीजें अब साथ में आईसीआई तो संभालेगा, पर ये चीजें साथ में नफरा भी डील करेगा इन चीजों से। अगर कोई भी गलती auditor ने करी है या कंपनी ने करी है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में करी है, ऑडिटिंग स्टैंडर्ड में करी है, क्वालिटी ऑफ audit में करी है, क्वालिटी ऑफ अकाउंटिंग में करी है, तो नफरा उसके पीछे पड़ जाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट की बॉडी है, वो उसको पनिशमेंट देगा, ठीक है। तो अब फंक्शन क्या क्या है, रीड ओनली, ज्यादा ध्यान मत देना, रीड ओनली में लगा रखा है। मतलब ये नफरा का काम क्या होगा, वो रिकमेंड करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट को अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग पॉलिसीज, जितनी भी एएस, एएस या फिर एसएस तुम बोल सकते हो, मतलब ये तो पॉलिसीज है फिलहाल, अब चलो ठीक है, policy and standard, AS and SAS, ये बताएगा कि इस एएस की जरूरत है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जरूरत है, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आप इंप्लीमेंट करो, या फिर बोलेगा ये स्टैंडर्ड ऑडिटिंग की जरूरत है, इस स्टैंडर्ड को चेंज करना है तो वो आप इंप्लीमेंट करो, तो ये उनको रिकमेंड करेगा, ठीक है। एक तो रिकमेंड करेगा, खुद क्या कर रहा है, रिकमेंड कर रहा है ना, रिकमेंड भी करेगा और वो जो मॉनिटर भी करेगा, ओवरसी भी करेगा। ये तो रिकमेंड करा उसने एएस और एसए, फिर उसको रिकमेंड करने के बाद जब इंप्लीमेंट हो गए तो वो मॉनिटर भी करेगा कि वो एएस और एसए कंप्लाई कर रही है कंपनीज और auditor, वो एएस और एसए कंप्लाई कर रही है, वो मॉनिटर भी करेगा नफरा ये चीज, और ओवरसी करेगा क्वालिटी ऑफ सर्विस जो प्रोफेशनल्स दे रहे हैं, जो सीए चार्टर्ड अकाउंटेंट्स है, वो जो सर्विसेज दे रहे हैं अपने क्लाइंट्स को, मतलब मेनली audit के रिलेटेड, वो ओवरसी करेगा कि चार्टर्ड अकाउंटेंट कोई गलतियां तो नहीं कर रहे ये सर्विसेज देते वक्त, ठीक है, ये भी करेगा। तो ये रीड ओनली पे वैसे। अब एप्लीकेबिलिटी, ये इंपॉर्टेंट है, एप्लीकेबिलिटी इंपॉर्टेंट है। हम्म, तो अब ये एप्लीकेबिलिटी अपनी, नफरा किस किस कंपनी पे लगेगा, मतलब नफरा ऐसा तो नहीं छोटी छोटी कंपनी के बारे में भी उंगलियां करने लग जाएगा, तो जहां जहां पे नफरा लगेगा वहां वहां पे क्वालिटी रिव्यू बोर्ड नहीं लगेगा वैसे तो, चलो वो सब चीजें बाद में देखेंगे। तो नफरा किस किस कंपनी पे लगेगा, नफरा लगेगा केवल बड़ी बड़ी कंपनियों पे, बड़ी बड़ी में लिस्टेड मैंने कहा था भाई काई भी हो, ये एग्जाम में आया इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, काई भी हो लिस्टेड कंपनी में बीच में फंसनी फंसनी है। नफरा लिस्टेड कंपनी को कंप्लायंस देखेगा, लिस्टेड कंपनी की भी देखेगा, लिस्टेड कंपनी के auditor की भी देखेगा, लिस्टेड कंपनी की भी देखेगा, लिस्टेड कंपनी के auditor की भी देखेगा। और फिर बाद में बड़ी बड़ी कंपनियां हो गई, बड़ी बड़ी कंपनी में उसके बाद आ गई unlisted public company, listed company public company, listed company के बाद अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी पांच सौ पांच सौ हजार, इसमें क्या करना है पांच सौ पांच सौ हजार, पांच सौ पांच सौ हजार, इसमें क्या करना है आपको पांच सौ पांच सौ हजार, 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 कैपिटल है, कैपिटल 500 से ज्यादा, 500 या 500 से ज्यादा, लोन 500 या 500 से ज्यादा, टर्नओवर 1000 या 1000 से ज्यादा, 500 500 हजार, मतलब बड़ी कंपनी होगी ना भाई, 500 करोड़ कैपिटल है, 500 करोड़ का लोन है, 1000 करोड़ का टर्नओवर है, इनमें से कोई भी कंडीशन एक भी फुलफिल हो गई तो बड़ी कंपनी हो गई। तो बड़ी company listed public company, listed public company 500 500 हजार, insurance banking, insurance banking electricity और other act, insurance banking electricity और other act, insurance banking electricity और स्पेशल एक्ट, जो भी चार्टर्ड अकाउंट कोई भी एक एक्ट बनाया हो पार्लियामेंट ने, कोई स्पेशल एक्ट, ठीक है। लिस्टेड कंपनी, अनलिस्टेड कंपनी 500 500 हजार वाली, और इलेक्ट्रिसिटी बैंकिंग और इंश्योरेंस और स्पेशल एक्ट वाली, ये तीन तो ये हो गई, ठीक है। चौथी, सेंट्रल गवर्नमेंट कोई भी बोले नफरा को कोई भी कंपनी के बारे में या कोई भी पर्सन भेज दे, कोई भी पर्सन सेंट्रल गवर्नमेंट भेज दे नफरा में कोई भी पर्सन कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट बोले कि भाई नफरा तुम इसको संभालो, ये वाला पर्सन मुझे सही नहीं लग रहा है पब्लिक इंटरेस्ट के लिए, पब्लिक इंटरेस्ट के लिए, ठीक है। तो फर्स्ट वापस देखो, फर्स्ट क्या हो गया, listed company, second public company 500 500 हजार वाली, थर्ड वाली कौन सी हो गई अपनी इंश्योरेंस बैंकिंग इलेक्ट्रिसिटी और स्पेशल एक्ट वाली, फोर्थ वाली सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोई बोला है कि ये इसको संभालो, फिफ्थ वाली, फिफ्थ वाली बॉडी कॉर्पोरेट जो आउटसाइड इंडिया रजिस्टर हो अबव वालों का, जो ए टू डी जितनी भी है ना, मतलब ए टू डी मतलब ये वाली जो कंपनी, इन चारों कंपनी का कोई भी subsidiary outside India, subsidiary associate outside India registered है, इन चारों कंपनी जो ऊपर ये चार पड़ी थी ना, उनकी कोई भी subsidiary associate outside India registered है, उनकी कोई भी सब्सिडरी एसोसिएट जो आउटसाइड इंडिया रजिस्टर्ड है, मतलब आउटसाइड इंडिया भी लग रहा है वो आउटसाइड इंडिया वाली कंपनी पे, उनकी कोई भी सब्सिडरी एसोसिएट जो आउटसाइड इंडिया एसोसिएट है ऊपर वाली कंपनीज की, और वो मटेरियल सब्सिडरी और एसोसिएट है, मटेरियल मतलब उनका आ, अप, उनका इनकम और नेटवर्थ, उनका इनकम या फिर नेटवर्थ, उनका इनकम या फिर नेटवर्थ एग्जीड करता है 20% of consolidated income and net worth, exceed करता है 20% of consolidated net worth and income, मतलब पूरे ग्रुप का कंसोलिडेटेड इनकम और नेटवर्थ निकाले तो ये जो सब्सिडरीज है उन सब्सिडरीज का नेटवर्थ और इनकम 20% से एग्जीड कर रहा है ग्रुप के कंपैरिजन में, ठीक है। ये हो गई अपना एप्लीकेबिलिटी। फर्दर एक और चीज ध्यान रखनी है कि अगर एक बार नफरा लगना शुरू हो गया तो चाहे आपकी नफरा की ऊपर वाली लिमिट्स आप पूरी नहीं कर रहे हो अगले साल से, अगले साल से आपको एक छोटी कंपनी बन चुकी हो, तो भी अगर आप पे एक बार नफरा लग गया तो लगातार उसके बाद तीन साल तक लगेगा, उसके बाद भी लगातार तीन साल तक आप पे नफरा लगेगा। 3 year after it ceases to fulfil the above condition, after it ceases to fulfil the above condition, above condition fulfil करना सीज हो गई तो भी नेक्स्ट तीन साल तक आप पे नफरा लगेगा। कोई भी body corporate other than companies, जिन जिन पे नफरा लग रहा है, कोई भी body corporate other than company जिन जिन पे नफरा कर रहा है लग रहा है, पंद्रह दिन के अंदर auditor अपॉइंट होने पे उनको बताना पड़ेगा। पंद्रह दिन के अंदर auditor अपॉइंट होने पे नफरा को बताना पड़ेगा। पंद्रह दिन के अंदर auditor अपॉइंट होने पे नफरा को बताना पड़ेगा। अब ये याद करो, अपन ने ऊपर भी पढ़ा था सेक्शन 139 के अंदर, उसके अंदर भी एडीटी 1 अपन फाइल करते थे। एडीटी 1 के अंदर भी पंद्रह दिन के अंदर अंदर फाइलिंग होती थी, आरओसी को बताना पड़ता था और auditor को बताना पड़ता था। सेम वो के वही पंद्रह दिन तुम यहाँ पे याद कर लो कि नफरा को भी बताना पड़ेगा अदर देन कंपनी, अगर जिस इसका बॉडी कॉर्पोरेट पे नफरा एप्लीकेबल हो रहा है।
ठीक है, नफरा यहाँ पे हो गई नफरा टू फॉर्म। नफरा टू फॉर्म बोलता है कि हर auditor को, जो ऊपर वाली कंपनीज के auditor है जिन जिनमें नफरा लग रहा है, हर auditor को रिटर्न फाइल करना पड़ेगा नफरा को। एक रिटर्न का फॉर्म प्रिस्क्राइब कर रखा है, वो auditor, सारे auditor जो ऊपर वाली कंपनीज के सारे auditor नफरा को रिटर्न फाइल करेंगे thirty November of every year, thirty November of every year. दोनों एमसीक्यू रिलेटेड पॉइंट है, बाकी तो ज्यादा ध्यान देना नहीं है। Thirty November of every year याद कर लो। अब ये मुझे पता नहीं आज तक दिल से अंदर से लगता है कि ये वाला टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्दर ये वाला टॉपिक जो नीचे वाला है ये भी मुझे पता नहीं बहुत इंपॉर्टेंट लगता है, पता नहीं अंदर से लगता है ये इंपॉर्टेंट है तो है, तुमको ये मैं रटवाऊंगा अच्छे से, ठीक है। तो अब कैसे याद करना है, monitor the compliance with auditing standard SS. नफरा है, मैंने बोला था वो auditor पे भी ध्यान देगा, auditor को भी बाल खींचेगा वो। तो अब ऐसा है कि भाई auditor को वो कैसे कंप्लाई करेगा, कि वो कैसे चेक करेगा, नफरा को चेक करना है कि auditor ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स फॉलो कर रहे नहीं कर रहे audit करते वक्त, एस एस फॉलो कर रहे नहीं कर रहे, तो कैसे चेक करेगा वो? सबसे पहले क्या करेगा, उनसे इंफॉर्मेशन लेगा, उन पे नजर रखेगा, फिर जो भी रिजल्ट आएगा उसको पब्लिश कर देगा। तीन स्टेप पे मैंने इनको बांट दिया है। उनसे सबसे पहले इंफॉर्मेशन लेगा, उन पे नजर रखेगा, इंफॉर्मेशन लेगा, नजर रखेगा, फिर जो भी फाइनल रिजल्ट आया उसको पब्लिश कर देगा। क्या करेगा वो? सबसे पहले उन पे इन्फो, सबसे पहले उनसे इंफॉर्मेशन लेगा। वापस देखो, सबसे पहले उन पे इंफॉर्मेशन लेगा, उन पे नजर रखेगा। सबसे पहले उन, मेरे साथ करो यार, सबसे पहले उन पे उनसे इंफॉर्मेशन लेगा, उन पे नजर रखेगा, सबसे पहले उन पे इंफॉर्मेशन लेगा, उन पर नजर रखेगा, उनसे इंफॉर्मेशन लेगा, उन पर नजर रखेगा, फिर जो भी रिजल्ट आएगा उसकी फाइंडिंग का वो पब्लिश कर देगा, ठीक है। तो वो क्या करेगा, इंफॉर्मेशन लेगा। आठ पॉइंट ना, मैंने पहले बहुत बार कहा आठ के आठ याद नहीं करने हैं, ज्यादातर पांच छह याद कर लो, क्वेश्चन एग्जाम में पांच छह पॉइंट का ही आता है, पर सारों आठों पॉइंट, आठों के आठों पॉइंट पढ़ने इसलिए क्योंकि एमसीक्यू किसी भी पॉइंट से आ सकता है। याद कितने करने हैं, पांच छह कर लो। तो मैं बताता हूँ कौन कौन से याद करने हैं, ये याद कर लो, ये याद कर लो, इसे भी हो तो देख लेना, वरना छोड़ दो, ठीक है। मैं बताता हूँ, मैं ही कराऊंगा याद। तो सबसे पहले इन्फॉर्मेशन लेगा। इन्फॉर्मेशन क्या लेगा, वो लेगा कि भाई आपने जो audit करी है उसके वर्किंग पेपर दो, वो उसके वर्किंग पेपर दो मुझे, वो उसके वर्किंग पेपर लेगा। फर्दर उस वर्किंग पेपर पर उनको एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए हो या फिर फिजिकल प्रेजेंस चाहिए auditor की तो वो भी लेगा, एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी लेगा, फिजिकल प्रेजेंस चाहिए auditor की तो वो भी लेगा। सबसे पहले उसको इन्फॉर्मेशन लेगा, वर्किंग पेपर ले ली, एडिशनल इन्फॉर्मेशन ले ली, फिजिकल प्रेजेंस ले ली, वो ले लिया उसने। और एक और ये याद हो तो कर लेना कि auditor का जो गवर्नेंस प्रैक्टिसेस है उसकी रिपोर्ट लेगा, auditor की फर्म की जो गवर्नेंस प्रैक्टिस है, इंटरनल प्रोसेस है, उसकी भी रिपोर्ट लेगा। याद हो ठीक है, वरना छोड़ो, इतनी कर लो अभी तो। वर्किंग पेपर लेगा, एडिशनल इन्फॉर्मेशन लेगा, उसकी फिजिकल इन्फॉर्मेशन लेगा, तो इन्फॉर्मेशन लेगा, उस पर नजर रखेगा, मॉनिटर करेगा उसको, उसको मॉनिटर करेगा ऑफिसर और एक्सपर्ट की मदद से, ऑफिसर और एक्सपर्ट की वजह से उसको मॉनिटर करेगा, उस पर नजर रखेगा, इन्फॉर्मेशन लेगा, उस पर नजर करेगा। फिर जो भी रिजल्ट आया, रिजल्ट आया तो उसको पब्लिश कर देगा नॉन कंप्लायंस को वेबसाइट पे, नॉन कंप्लायंस को वेबसाइट पे पब्लिश कर देगा, अनटिल एंड अनलेस वो कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन हो जो पब्लिश नहीं करनी चाहिए वेबसाइट पे, ठीक है। तो इसे तो पब्लिश कर देगा पर नहीं करेगा अगर कोई कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन है, कोई कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन है तो उसको सेपरेट रिपोर्ट में सेंट्रल गवर्नमेंट को देगा, सेंट्रल गवर्नमेंट को सेपरेट रिपोर्ट में देगा। उसके बाद जो फाइनल डिसीजन होगा वो फाइनल डिसीजन देखेंगे कि अब क्या करना है, इसको छोड़ देना है या कितनी सजा देनी है, क्या क्या एक्शन लेना है। That is violated by the auditor, further course of investigation, तो उस पर फर्दर इन्वेस्टिगेशन क्या क्या करना है। इंफॉर्मेशन लेगा, इंफॉर्मेशन क्या क्या लेगा, वर्किंग पेपर लेगा, इन्फॉर्म और एडिशनल इन्फॉर्मेशन लेगा, फिजिकल प्रेजेंस लेगा, उस पर नजर रखेगा, मतलब monitor the informant, monitor and enforcement through officer and auditor, officer and expert. फिर जो भी रिजल्ट आएगा उसको पब्लिश कर देगा वेबसाइट पे, कॉन्फिडेंशियल है तो पब्लिश नहीं करना, कॉन्फिडेंशियल है तो सीजी को बता दो अलग से। फिर जो भी फाइनल आउटकम रहेगा उस पर इन्वेस्टिगेशन करना है, क्या करना है वो चीज रहेगी, ठीक है। अपन ने ऊपर देखा कि स्टैंडर्ड ऑडिटिंग की कंप्लायंस होती है नहीं होती, वो चेक करने के लिए। अब देखा क्वालिटी ऑफ सर्विस, वो क्वालिटी ऑफ सर्विस चेक करने के लिए auditor की क्या क्या चेक करेगा। अगर उसको क्वालिटी ऑफ सर्विस करनी है, बहुत ईजी है, तो उसको पहले बोलेगा auditor को खुद को बताएगा ये ये फॉलो कर, फिर auditor बोलेगा ठीक है मैंने ये ये फॉलो कर लिया, ठीक है। auditor को पहले बताएगा ये ये कर, direct the measure to improve the for improvement. Auditor को बताएगा ये ये कर, इंप्रूवमेंट के लिए ये ये कर। डायरेक्ट एन auditor, डायरेक्ट करेगा auditor को take the measure for improvement, ये ये कर। फिर बोलेगा हाँ ठीक है मैंने ये ये कर लिया। Auditor make the require improvement, वो इंप्रूवमेंट करेगा, फिर उनको बोल देगा, रिपोर्ट कर देगा नफरा को, हाँ मैंने ये ये कर लिया। वो क्या पहले उसने करा कि डायरेक्ट करेगा auditor को to measure to take the improvement, improvement करने के लिए यही चीज कर, तो बोलेगा कि हाँ मैंने यही कर लिया। फिर वो auditor उसने बोल दिया ये ये कर लिया, मानेगा कैसे नफरा, मानेगा तो ना, वो नजर रखेगा उस पर, वो चेक करेगा कि इसने ये असली में ये ये करा नहीं करा। कैसे चेक करेगा, वो मॉनिटर करेगा खुद, या तो खुद मॉनिटर करेगा नफरा, खुद मॉनिटर करेगा, या फिर क्वालिटी रिव्यू बोर्ड को बोल देगा कि तुम मॉनिटर करो, या फिर एक्सपर्ट को बोल देगा कि तुम मॉनिटर करो। उसको बोला कि ये ये इंप्रूवमेंट कर तू, वो बोलेगा auditor कि हाँ मैंने ये ये इंप्रूवमेंट कर दिया। तो वो ये चेक करने के लिए नफरा क्या करेगा, खुद या तो उस पर नजर रखेगा, या फिर क्वालिटी रिव्यू बोर्ड को बोलेगा कि उस पर नजर कर, या फिर एक्सपर्ट को हायर करेगा कि तू उस पर नजर रख, ठीक है। ये हो गया quality of service. Penalty on professionals, penalty on professionals मतलब प्रोफेशनल्स पे क्या क्या पेनल्टी लगेगी अगर कुछ भी ऊपर मिसकंडक्ट करा, मतलब नफरा को लगा कि इस बंदे ने मिसकंडक्ट करा है, नफरा को लगा इस बंदे ने मिसकंडक्ट करा है इस auditor ने, तो उस पर क्या क्या पेनल्टी लगेगी। इंडिविजुअल है तो एक lakh maximum five time of fees, firm है तो five lakh maximum ten time of fees. Debar the auditor, उसको डिबार भी कर सकती है प्रैक्टिस के लिए कि तुम कोई भी auditor अब नहीं लोगे, कोई भी वैल्यूएशन का काम भी नहीं करोगे और auditor भी ऑडिटिंग भी नहीं करोगे, मिनिमम छह मंथ मैक्सिमम दस साल तक भी उसको डिबार कर सकती है भाई। बहुत बड़े कांड कर सकती है यहाँ पे, दस साल तक किसी बंदे की प्रैक्टिस छुड़ा दे भाई, उसकी रोजी रोटी चली जाएगी ना, दिक्कत हो जाएगा। ओके चलो, company audit होता है अपना खत्म। अब बचे रेसिडुअल सेक्शन। तो रेसिडुअल सेक्शन के लिए मैं तुमको बता देता हूँ ये वाली पीडीएफ। अब तुम मुझे बता देना रेसिडुअल सेक्शन में तुमको डालू नहीं डालू वीडियो, मुझे नहीं लगता वीडियो की जरूरत है, मैं तुमको पीडीएफ शेयर करूंगा। रेसिडुअल सेक्शन मतलब शेड्यूल थ्री वाला, एलएलपी audit वाला। रेसिडुअल सेक्शन मतलब इंपॉर्टेंट है वो, पर इजी है, तुम खुद भी कर सकते हो, ये नहीं कि इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम में आते हैं इनसे क्वेश्चन। तो इस रेसिडुअल रेसिडुअल क्वेश्चन है, LLP audit, books of accounts, dividend, financial statement, ये छोटे छोटे टॉपिक है, बस यहाँ पे खत्म हो गया, नीचे क्वेश्चन शुरू हो गए, बहुत छोटे छोटे से टॉपिक है ये डिविडेंड वगैरह वाले। ये तुम मुझे कमेंट में नीचे बता दो कि इसकी वीडियो में डालू या तुम खुद कर लोगे ये, ठीक है। तो ये तो मुझे याद है कि कमेंट में बता देना, वरना मेरी तरफ से company audit चैप्टर खत्म हो जाएगा। शेड्यूल थ्री भी उसी पीडीएफ के अंदर है, नोट्स तो मैं दोनों के दोनों शेयर कर दूंगा, पर वीडियो डालनी है क्या उसकी बता देना, मेरे हिसाब से खुद ही कर लेना हो जाएगा, वरना कमेंट में बताओ। अब मैं इसके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फटाफट क्वेश्चन करा देता हूँ तुमको, ठीक है।
अब question answer session, audit firm seeks your guidance for applicability of NFRA, पढ़ ली ऊपर applicability of NFRA. Managing director appoint the first auditor, भाई बताओ मैनेजिंग डायरेक्टर ने फर्स्ट auditor अपॉइंट करा, सही है क्या? सही है, चाटा दूंगा हाँ कर गए तो सालो। Board of director, board of director बोला था मैंने, मैनेजिंग डायरेक्टर नहीं बोला था, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, ठीक है, ये यहाँ पे ही गलती हो जाएगा वरना। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करते हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर नहीं। First auditor of a government company appointed by board of director, नहीं भाई गवर्नमेंट कंपनी है, सी एंड ए अपॉइंट करेगा, ठीक है। अब ये देखना, एक हिंट ध्यान से मैंने दे रखा है, आधी जगह मैंने हिंट दे रखा है, ये चीज ध्यान से देखना, आधी जगह तो मैंने क्या दे रखा है, हिंट दे रखा है, और आधी जगह मैंने आंसर लिख रखा है। तो जो हिंट दे रखा है ना, हिंट के अंदर मतलब तुमको रेफर अबाउट एप्लीकेबिलिटी, मतलब जो इतनी भी एप्लीकेबिलिटी है ना, वो एप्लीकेबिलिटी ऊपर जो टॉपिक में डिस्कस करके वो एप्लीकेबिलिटी इसका आंसर है। और हिंट में एक्सप्लेन करना है सेक्शन 139 सबसेक्शन 6 और साथ में ये कंक्लूजन देना है। तुम ये दोनों चीजें लिख दोगे तो हाँ फुल मार्क्स मिलेंगे तुमको, कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। और जहां पे मैंने आंसर लिखा है ना, वहां वहां पे आंसर में मैंने 100% आंसर जो आईसीआई का था वो डाल दिया। अब मैं बिना फालतू यहाँ पे बार बार 139 सबसेक्शन 6 ये देखो यहाँ पे भी रिपीट करता, यहाँ पे भी रिपीट करता, तो बड़ा मतलब लेंथी बनता और तुम ही परेशान होते कि कितनी बार सेम चीज पढ़नी है, ठीक है। तो इस वजह से मैंने हटा दिया। अब सर्विस दे रहा हूं मैं, एज एन auditor भी हूं मैं, सर्विस दे रहा हूं इंप्लीमेंटेशन ऑफ फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। भाई सेक्शन 144 मना करता है कि ये नहीं देनी, अगर आप फिर भी दे रहे हो तो सेक्शन 141 सबसेक्शन 3 सबसेक्शन आई के अंदर आप डिस्क्लोज कर चुके। आई, आई से था ना, आई से any other services, any other services, any other services के अंदर सेक्शन 141 सर्विसेज थी कि उसको नहीं देनी चाहिए, ठीक है। Then उसके बाद अपॉइंटमेंट ऑफ एन auditor और भरत सबसेक्वेंटली, हाँ अपॉइंट करा भरत लिमिटेड को, appointed as an auditor of Bharat limited. उसके बाद सबसीक्वेंटली फेब 2020 में ज्वाइन कर लिया Bajaj, another chartered accountant who is manager finance of Bharat limited as a partner. उसके पार्टनर ज्वाइन कर लिया मैनेजर फाइनेंस लिमिटेड, मतलब वो कॉन्फिडेंशियल इशू आ गया ना कि उसके पार्टनर ने, आ, मैं तो auditor हूं उसका और मेरे पार्टनर ने डायरेक्टर बन गया उस कंपनी का। भाई मना कर रखा है ना, मना है ना सेक्शन 141 सबसेक्शन, सेक्शन 141 सबसेक्शन 3 C connection with the employee, C connection with the employee वाला था जो वो, तो उसमें मना कर रखा है कि मैं नहीं बन सकता वहां पे, तो डिस्क्वालीफाई हो गया मैं, मुझे वेकेट करना पड़ेगा ऑफिस, ठीक है। Listed company appointed for a 11 year, भाई एक audit company chartered accountant firm है, फर्म को 11 साल के लिए अपॉइंट कर दिया, नहीं भाई मैक्सिमम 10 साल, और 10 साल भी एक साथ नहीं कर सकते, 5-5 साल करके, एक बार 5 साल अपॉइंट करो उसके बाद 5 साल अपॉइंट करो, गलत है। ये वाला क्वेश्चन एक बार तुम याद से कर लेना, ऐसा कुछ है नहीं, इंपॉर्टेंट है, बट इंपॉर्टेंट तो है ये वाला क्वेश्चन याद से, पर तुमको करना है। इसमें देखो ट्वेंटी ट्वेंटी कंपनी की लिमिट होती है, one forty one subsection 3 subsection G get 20 audit, 20 audit की लिमिट होती है, तो 20 audit के अंदर कुछ की लिमिट पे काउंट नहीं करते, जो मैंने तुमको एक एग्जांपल मैंने खुद ने करा दिया था उससे सॉल्व हो जाएगा ये। ओपीसी, स्मॉल, डॉर्मेंट और प्राइवेट कंपनी जिसका पेड अप शेयर कैपिटल 100 करोड़ की कम हो, तो वो लिमिट में इंक्लूड नहीं करते, तो वो उसी रिलेटेड क्वेश्चन है, तुम कर लेना, इजीली हो जाएगा, मैंने हाईलाइट कर रखा है वो वही पढ़ लेना, हो जाएगा।
Hmm offered as appointment of an auditor, relative of a CA Raja, मेरा रिलेटिव आठ हजार, फेस वैल्यू दस, मार्केट वैल्यू एक लाख साठ हजार, मेरा रिलेटिव, मैं auditor हूं, मेरा रिलेटिव एक लाख साठ हजार मार्केट वैल्यू के शेयर ऑफर लेके बैठा है, क्या करूं भाई, मैं डिस्क्वालीफाई हो जाऊंगा, एक लाख की लिमिट है। नहीं सालो, रिलेटिव ले सकता है, auditor अपॉइंट कर सकता है, रिलेटिव ले सकता है शेयर्स एक लाख फेस वैल्यू तक, एक लाख फेस वैल्यू तक। फेस वैल्यू कितनी हुई, एट थाउजेंड मल्टीप्लाई टेन, अस्सी हजार की तो फेस वैल्यू हुई है यहाँ पे। ये तो मार्केट वैल्यू, मार्केट वैल्यू इग्नोर करनी है, मैंने इतनी बार समझाया तुमको, वापस मत उलझना, मैं डिस्क्वालीफाई नहीं हूं, मैं क्वालिफाई हूं। From Hanuman associate appointed as statutory auditor of Krishna limited, mister मेरा पार्टनर है, मैं auditor हूं, मेरा पार्टनर होल्ड करता है इक्विटी शेयर सब्सिडरी कंपनी के। सो अब मान लो ये एक लाख तक के ही है, मान लो ये सौ शेयर एक लाख तक की फेस वैल्यू तक ही है, तो क्या होगा? तो भी डिसअपॉइंट होगा भाई, वो एक लाख की जो लिमिट है फेस वैल्यू की, केवल रिलेटिव के लिए, केवल रिलेटिव एक लाख तक के शेयर होल्ड कर सकता है फेस वैल्यू के, पार्टनर और मैं तो बिल्कुल नहीं कर सकता, तो मैं डिस्क्वालीफाई हूं। तो साथ में सेक्शन का रेफरेंस देके जाना, डी वाला, सबसे क्लोज वाला। मैंने, मैं चार्टेड अकाउंटेंट हूं, जिस कंपनी की audit कर रहा हूं फाइनेंस की, उस कंपनी ने मुझे फाइनेंस करके सात लाख, सबसेक्शन डी याद करो, मैक्सिमम पांच लाख तक की लिमिट ही है फाइनेंस की, पांच लाख से ज्यादा होते ही पहले मैं डिस्क्वालीफाई हूं। Audit firm with P and Q as a partner, अच्छा अच्छा क्वेश्चन, अच्छा question. Audit firm P and Q as a partner, मैं होटल की audit कर रहा हूं, मैं उस होटल की सर्विस भी लेता हूं, मैं होटल की audit तो कर रहा हूं, मैं साथ में होटल की सर्विस भी लेता हूं, मतलब मेरा उसके बाद बिजनेस कनेक्शन है। पर मैंने मना करा था ऑर्डिनरी कोर्स के अंदर बिजनेस कनेक्शन है, E clause number E, every business relation, ordinary course के अंदर बिजनेस रिलेशन है तो भी अलाउ है, अगर ऑर्डिनरी रिलेशन है ऑर्डिनरी बिजनेस में विद आर्म लेंथ प्राइस तो मैं डिस्क्वालीफाई नहीं हूं। फर्दर वो क्वार्टरली बिल रेस करता है मेरे पे, payment of such are settle in quarterly. ये जो होटल का बिल है ना, मैं जिस होटल की audit कर रहा हूं, मैं उस होटल की सर्विस भी लेता हूं, मैं उस होटल में रहता भी हूं बहुत बार, तो जो बिल रेस करता है उस पर क्वार्टरली रेस करता है, मतलब मैं इनडेप्टेड हूं, एक तरह से मैं इनडेप्टेड हूं उससे, ठीक है, इनडेट हूं मतलब मैंने डेट ले रखा है उससे, क्वार्टरली बिल रेस करता है। तो ये वाला पॉइंट तो चल जाएगा अगर मैं आर्म्स लेंथ प्राइस के ऊपर अगर क्वार्टरली बिल रेस कर रखा है तो मुझे देखना पड़ेगा कि बिल का अमाउंट है वो पांच लाख से ज्यादा तो नहीं होता, मैं पांच लाख से ज्यादा हूं तो डिस्क्वालीफाई हूं, पांच लाख तक है तो मैं क्वालिफाई हूँ, ठीक है। वन फोर्टी वन ये एक्सप्लेन कर देना, जो बाकी मैंने समझाया वही चीज है। एक मैं हाईलाइट करा, रिलेटिव का मतलब include father, include step step father also. Relative की डेफिनेशन के अंदर स्टेप फादर भी आता है कुल मिला के। अगर मैंने कोई डेट पांच लाख से ज्यादा ले रखा है, पर वो डेट मैंने लिक्विडेट कर दिया अपॉइंटमेंट के पहले ही, मैंने वो लिक्विडेट कर दिया डेट अपॉइंटमेंट के पहले ही, मतलब मैंने वो डेट रीपे कर दिया मेरे अपॉइंटमेंट के पहले ही, तो मैं डिस्क्वालीफाई नहीं हूं, मैं अपॉइंटमेंट अपॉइंट हो सकता हूं auditor. स्टैट्यूट वाले मैंने इनको एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंस से रिजाइन कर दिया उसने auditor से, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने अपॉइंट करा सीए को auditor till conclusion of a six month meeting.
कैजुअल वैकेंसी आ गई, कैजुअल वैकेंसी आ गई और मैंने रिजाइन, मतलब पुराने auditor ने रिजाइन कर दिया, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने अपॉइंट करा भाई, इधर किसने, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने अपॉइंट करा till conclusion of sixth annual meeting. भाई फर्स्ट गलती तो ये है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर नहीं भाई मेंबर अपॉइंट करते हैं एजीएम के अंदर, वो तीन महीने वाला अपॉइंट जब रिजाइन मारता है, ठीक है, एक तो वो हो गया। और till conclusion of sixth AGM, भाई मैंने समझाया था सिक्स्थ कंक्लूजन नहीं होता, वहां पे लिखा है till conclusion of next AGM तक ही वो हो सकता है बंदा, ठीक है, can hold office till conclusion of next AGM only, और तीन महीने के अंदर उसको अप्रूवल लेनी पड़ेगी मेंबर्स की। दोनों पॉइंट देख लेना। और कुछ बचा है? अच्छा, loan and advance were made without proper securities, याद करो सेक्शन 141 सबसेक्शन नहीं नहीं sorry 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 143 section 143 subsection 1 loan and advance वाला था पॉइंट नंबर ए, ए से एडवांस जो मैं तुमको याद करो वो वाला पॉइंट जो मैं तुमको पढ़ाया था, ए से एडवांस, राइटिंग बहुत गंदी है, मैं कुछ नहीं कर सकता, छोड़ो। तो अब मैंने जो कंपनी ने लोन एंड एडवांस दे रखा है बिना किसी प्रॉपर सिक्योरिटीज के, ठीक है, तो वो यहाँ पे रिपोर्ट करना है, सेक्शन 143 सबसेक्शन 1 यहाँ पे रिपोर्ट करना है। और एक trade receivable and trade payable और एडजस्टेड, तो ये जो बुक्स एंट्रीज है, बुक्स एंट्रीज वाला पॉइंट था बी वाला, books entries are prejudicial to the interest of company, ये बी वाला पॉइंट वो एडजस्ट करा। Personal expenses charge to revenue, expense मतलब ई वाला पॉइंट, ई वाला personal expense charge to revenue one one subsection E है, रिपोर्ट करना है। नॉर्मल चीजें आप देखते रहना। डायरेक्टर फॉरेन ट्रिप पे गया, उसने एडवांस ले रखा है without any supporting advances expense. Director foreign trip पे जाता है, कंपनी का पैसा बोलता है कि मैंने कंपनी के काम पे गया तो मुझे तो तुम रिम्बर्स करो पैसा, ठीक है भाई, और वो बोला मैं एविडेंस भी नहीं दूंगा तुमको, तो भाई ऐसा नहीं हो सकता, तुमको audit एविडेंस तो देनी पड़ेंगे वरना मतलब एविडेंस तो देना ही पड़ेगा वरना हम रिम्बर्स नहीं करेंगे पैसा। ई पर्सनल एक्सपेंस हो सकता है वो पर्सनल एक्सपेंस की शॉपिंग का एक्सपेंस हो, वो अपने कंपनी के ऊपर डाल रहा है, गया वहां पे कंपनी के काम से, पर साथ में बीवी के लिए साड़ी खरीदी वहां से, अब वहां से साड़ी तो नहीं मिलेगी, चलो फॉरेन वाले कपड़े खरीदे, अब देख लो तुम किस हिसाब से कपड़े, तो वो कपड़े खरीदे तो भाई तुमको बिल हो सकता है वो बिल भी कंपनी से रिम्बर्स करा रहा हो बिना सपोर्टिंग दिए, तो डायरेक्ट बोला कि इतने लाख का मेरा खर्चा हुआ, ऐसा नहीं भाई, बिल दे तभी हम तेरे को करेंगे, वरना पर्सनल एक्सपेंस को रिवेन्यू में चार्ज अपन नहीं करने देंगे। डन। अरे यार एक और रह गया क्या, चलो एक और रह गया अच्छा वाला क्वेश्चन, बाकी क्वेश्चन भी तुमको करने हैं, मैंने तो मैं मैं इंपॉर्टेंट जो मुझे ज्यादा लगता है वो करा रहा हूँ। प्रोपराइटी मैटर में इंक्वायरी कर रहे थे अपन, तो अब इसके अंदर भाई हुआ, अब कुछ क्वेश्चन है जो auditor पूछ रहा है या जो भी पूछ रहा है देख लेना। What document to be seen on a loan given by a company in lieu of hypothecation. Company ने किसी को लोन दिया है हाइपोथेटिकेशन के बदले, हाइपोथेटिकेशन मतलब स्टॉक का हाइपोथेटिकेशन वगैरह, स्टॉक को लिया, स्टॉक को अपने कब्जे में रखा और फिर लोन दिया, इस टाइप का हाइपोथेटिकेशन। तो मेरे को क्या क्या डॉक्यूमेंट देख, देखने हैं एज एन auditor, मैं देखूंगा डीड ऑफ हाइपोथेटिकेशन और एक statement of stock. Hypothecation deed देखूंगा ना, मतलब एग्रीमेंट, एग्रीमेंट होता है ना हाइपोथेटिकेशन का, डीड बनती है पूरी की पूरी, तो हाइपोथेटिकेशन की मैं डीड देखूंगा और स्टॉक का स्टेटमेंट देखूंगा कि मैंने पांच लाख का लोन दिया, पता चला स्टॉक तो दो लाख का ही है, तो मुझे स्टॉक का स्टेटमेंट देखना पड़ेगा कि स्टॉक पांच लाख का लोन दिया तो उसके लिए सफिशिएंट है, ठीक है।
डिबेंचर की कॉस्ट क्या होगी एंड बोनस शेयर की कॉस्ट क्या होगी for which cost is not ascertainable. Debenture जिसकी कॉस्ट असर्टेनेबल नहीं है तो क्या कॉस्ट होगी? कॉस्ट ऑफ डिबेंचर अगर असर्टेनेबल नहीं है तो बुक की कॉस्ट ही मान लो, जो बुक के अंदर जो कॉस्ट दे रखी है वो बुक वैल्यू ही डिबेंचर की कॉस्ट मान लो। और बोनस शेयर के अंदर, बोनस शेयर तुमको पता है कि बोनस शेयर जैसे ही इशू होते तो नंबर ऑफ शेयर बढ़ जाते हैं, पर कॉस्ट थोड़ी ना बढ़ती है। नंबर ऑफ शेयर बढ़ जाते हैं, पांच के मेरे को दस हो गए share, total number of share दस हो गए, पर कॉस्ट तो जितनी पुरानी चल रही थी पांच लाख उतनी होगी। पहले पांच लाख डिवाइड पांच लाख होता था तो एक रुपए था, पांच लाख डिवाइड बाय दस शेयर होंगे, दस लाख होगा तो पॉइंट फाइव शेयर हो जाएगी, तो एवरेज कॉस्ट हो जाएगी। वो वही बोल रहा है come down proportionately, average cost हो जाएगी। बोनस शेयर की कॉस्ट क्या मानेंगे अपन, एवरेज कॉस्ट। एक एक शेयर अलॉट करे against the loan taken from NBFC. मैंने एनबीएफसी से लोन लिया था, उसके बदले में मुझे शेयर मिले बाद में, तो क्या वो शेयर कैश के बदले में माना जाएगा कि share are deemed to be have been allotted for the cash. एक एफ वाला पॉइंट था ना अपना कि whether the share have been allotted for the cash, अपने को लोन के बदले शेयर मिले तो हाँ भाई चलेगा, लोन के बदले अपने शेयर इशू करें, मतलब लोन लिया था रीपे नहीं कर पाए या कुछ भी इशू है, अपन ने लोन लिया था तो कैश तो उस वक्त मिल गया था, अब अपन ने उसके बदले उसको शेयर इशू कर दिया, हम पैसे तो वापस नहीं दे रहे, ये शेयर ले लो हमारे, तो हाँ भाई उसको मानेंगे कि वो deem to have been issue for cash, cash के बदले में इशू हुआ है वो सबसेक्शन एफ के अंदर रिपोर्टिंग वही होगी। डन, मेरे हिसाब से सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खत्म हो गए। अब वापस सेम चीज मैं रिपीट कर रहा हूं तुमको, ये वाले जो चीज है, ये वाली पीडीएफ जो अदर सेक्शन है company audit के रेसिडुअल सेक्शन इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं इंपॉर्टेंट नहीं है, पर इजीली है, तुम खुद कर सकते हो अपने हिसाब से, इसलिए मैं नहीं करा रहा हूँ। पर अगर तुमको कराने हो नीचे कमेंट कर देना तुम मुझे, अगर ज्यादा कमेंट आ गए तो मैं ये भी करा दूंगा, अदरवाइज नोट्स तो मैं शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। चलो okay, bye bye, tata, see you. ये वाला मैं नेक्स्ट मैं प्रोफेशनल एथिक्स की वीडियो लाने वाला हूँ, वैसे तो मैंने बोला ही था पूरा audit का कोर्स फ्री में डालने वाला हूँ मैं यूट्यूब पे, जो भी हो सकता है सब फ्री में डालेंगे, कोई इशू नहीं है। पर हाँ ठीक है, चलो चैनल सब्सक्राइब कर लो, मैं ये वाले नोट्स telegram channel पर मिल जाएंगे। Okay bye bye, tata, see you.